पुर्बागे शुर्धाम की, पुल्सन्यासी बाबा की महराजी प्रणाम करता हूँ आपके चरणों में आज ये बाणी पुत्र जो हमारे बीच में उपस्तित हैं ये आपका सानित दिपाने के लिए सभी यहां उपस्तित हुए हैं जिन बाणी पुत्रों को आपके आदेश से आमंत्रत किया गया मेरा दावा है और इस दावे को आपके चरणों में समर्पित करता हूँ जिस किसी ने वागेश और धाम के लिए कुछ आपस्ब्द कहे होंगे वो ना तो शाम है ना मानव है यह पुंदेल खंड की धर्ती है मनोज जी इस धर्ती पर अगर पुलसी ने जल्म लेकर राम चरत मानस लिखा मैं एक निवेदन करना चाहता हूँ सभी भगतों से महराज जी के सभी शिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष तोचना की है ये बुंदेल खंड की धरती है अगर राम चलत मानिस लिखने का हमें सोभाग भी मिला है तो धरती बुंदेल खंड को मिला है अगर बावन युद्ध किसी ने जीते हैं तो महाराजा च्छत्र साल ने इसी बुंदेल खंड की धरती से जीते हैं लोग बागे सु भाम की चत्रा करते हैं कहता हम से कहा करते हैं कभी उनकी उम्र क्या है हमने कहा हमने का बालक हनुमान ने सूरी को निगल लिया था याद है तुमको तो जब बालक हनुमान सूरी को निगल सकते हैं तो उनके करपापात्र इन दुराचारियों तो निगलने की हिम्मत रखते हैं और मनोजी वो मा उस मा ने वो मा पैदा नहीं हुई और उस मा ने उस बेटे को जनम नहीं दिया जो मुंदेल खंडी की आवाज को दबा सके बे आएं सामने वो नागपुर का बेवकूफ जसके लिए मैंने कहा कि उस्याम भी नहीं है मानो भी नहीं है बे आएं सामने करें बात इतनी तो उनमें धम नहीं हैं बे आएं सामने करें बात इतनी तो उनमें धम नहीं हैं जो बागे स्वर को धाम जगत भर के धामन से कम नहीं है महरा जी जो ये रचनाकार आज आपकी आग्या से पढ़ारे हैं ये रचनाकार अगर किसी मंजबर हो तो इन सारे रचनाकारों की भुकतान रासी छे लाग साथ लाग भी कम है लेकिन ये आपका आशीरवाद लेने के लिए आए हैं यहाँ ने आपसे कुछ चाहिए नहीं धनराशी तो हम कहीं से में लेंगे लेकिन वाशे बागे स्वर धाम की कृपा उनका आशीरवाद सब जगे नहीं मिल सकता बस इसकार कर्म को हम रारमु करना चाहते हैं क्योंकि मनुस्तिवारी जी हमारे देखो ये बिहार है बिहार नहीं है बंडेल खंड है ये दिल्ली नहीं है यहां के आप सामसद हैं ये बागे सवर धाम का दर्वार है महराज के चरणों में प्रणाम करने आया था लिए लड़ने के लिए आप से आया हूँ याद रखना है इस वाद को चलिए प्रारम हो करना चाहता हूँ हम मालों में गौरों के रहा है बहुत प्यारे इंसाने इसने गौरमि महराजी एक बागेशूर्द हम पर कविता लिक्षी, दस लाख लोगों ने दस लाख लोगों ने शेयर कि, दस लाख लोगों ने सुना आज वही कविता प्रस्तरोग standards करने के लिए यह यह यहां आया है अरे तो आप महाराज का आर्शीरवाद तो यहां से प्रडाम करोगे तो मिलेगा वहां जाके करोगे तो भी मिलेगा अब बैसे मैं कभीयों से भी एक बिनम्र निवेदन करना चाहता हूं हमारे महाराज बागिस और धाम सरकार हम इनके चरण इस पर सदूर से करते हैं मतलब यह नहीं है कि हम उनके चरण छूर नहीं सकते हम उनके चरणों की धूल है हम उनके चरणों में ही हैं यह भावना होनी चाहिए लेकिन यहाँ एक थोड़ा सा अंतर है वो वागे सुरधाम सरकार हैं हम समा सरस्वती के पुत्र हैं अगर सरस्वती ने अगर सरस्वती ने देउताउं की साहता नहीं की होती तो राम बन नहीं जाते तो रामifieल का बिनास नहीं होता आज शरस्वती साहिता करेगी और भागेश्वर धाम सरकार राक्षासों का बिनास करेंगे महाराजी ये बागेश्वर धाम दर्वार की तरफ से इन कभियों के लिए एक पट्टिका और एक एक इसमर्ती चिन सभी बाणी पुत्रों से अन्रोध है मैंने महाराजी से निवेदन किया उनकी कृपा बुझबर अद्भुत है पता नहीं क्यों इतना इस नहीं करते हैं इतना सब कुछ करते हैं मैं ये तीसरा कभी समेलन कर रहा हूं इस मंचु पर महाराजी एक निवेदन करना चाहता हूं इस कारिक्रम का जब तै हो गया की करना है मेरे पास एक नहीं कम से कम सो पचास फोन आए कि मुझे बागे सब धम बुला लो मैंने उनसे एक निवेदन किया कि आज ये कारिक्रम होने जो इन कभीयों के द्वारा तीन जुलाई को गुरु पूरिमा को जब हम कभी सा मिलन करेंगे तो हम तुम्हें फिर बुला लेंगे एक मैंने आपके कानों में बात डाल दिये माने वो कारिक्रम करना है चलिए मैं सबसे पहले गजेंदर सोलंकी जो हमारे बीच में दिल्ली से आए हैं एक बहुत बड़ा नाम उनसे लोग करता हूँ महराजी को प्रनाम करें महराजी उनको इस्मर्ति चन्नपरदाय करें महराजी एक ऐसा घीटकार आपने कुमार विश्वास को सुना होगा आपने बहुत सारे घीटकारों को सुना हैं आप इस नदने करते हैं कि इस मंच के लायक कौन हैं लेकिन एक घीटकार मैंन पुरी की धरती से हमारे बीच में बलड़ाम स्री वास्तो उपस्थित हुआ है मैं बलड़ाम से नदन करता हूं कि महराजी को प्रड़ाम करें और इसमर्ती चिंदे लें भाई अशोक चारण सुस्रुत अशोक चारण जैपुर की धरती से हमारे बीच में ये राष्टबादी विचार धारा का एक ऐसा होजश्वी कवी के सारा भारत सारे भारत के मंच जिसका लोह मांते हैं ये अशोक चारण हमारे बीच में जैपुर से उपस्तिक हुआ है महाराजी फिर मैं अन्रोज करना चाहता हूँ गीतों का एक ऐसा राजकुमार गीतों का एक ऐसा कवी जिसने मर्यादा परसुत्तम राम पर अखल ब्रमंड नायक राम पर एक ऐसे गीत लिखे हैं जिन गीतों को सुनकर के हमारा सर अपने याब मर्यादा परसुत्तम राम के चरणों म मैं भाई अमन अच्छर से रोज करता हूँ कि वो महराज जी को प्रडाम करें और उनके हाथों ये स्मर्दी चिनने लें लोग कहते हैं कि जब कमल खिलता है तब हमारे मनुष टिबारी जी को बड़ा सुख मिलता है लेकिन जब कमल आगने हो जाता है तो बड़े बड़े लोगों को धराशाई भी कर सकता है कमल आगने जी घाजियावाद की धरती से हमारे बीच में अफ़स्तित हुआ है मैं चाहता हूँ कि वो भी महराज जी का आशिरवाद लें और इस्मर्दी चनने लें चलिए गोरब चोहन का मैंने नام लिया नेता जी लपेटे का जो कारक्रम आता है हर कारक्रम में वो शामिld रहता है यद्क आज वो यहां लपेटने के लिए आया है धुरआचारीयों को और उन राक्षसों को उन रावनों को जो सनातन धर्मबप रहार कर रहे हैं मैं गौरव चौहन से अनोध करता हूँ कि वो भी महराज जी के पास जाएं मुझे याद है जब ये कारिक्रम क्या हो रहा था तो महराज जी ने आदेश दिया था कि खास्यका कभी भी होना चाहिए पार्ष नभीन जो राजस्तान की धरती से प्रताब गड़ से हमारे बीच में आया है मैं उससे अनोध करता हूँ कि वो भी महराज जी का अर्शिरवाद ले और महराज जितना हस आज महराज भी हसाएंगे मुझे को राएंगे लोग कहते हैं कि महराज जी हमेशा ऐसी बातें करते हैं लोगों को भड़काने की बात करते हैं लोगों महराज जी तो कभी-कभी विनोज की बातें भी करते हैं हसने हसाने के भी बातें करते हैं लोगों ने टिहास लिखा कि अकबर दा ग्रेट अकबर महान कैसे हो गया महान था था जो पहलडी घरिट जहां अकबर ने जो उसके अंदर आहंकार था उस अहंकार को दूर किया राणा प्रतापा वो बनसज्ग नुगलों की सल्दिनंग को हिला के लग दिया था वो हच्छस से हमारी धरती के बीच में राणा मुनी प्रताब सिंग आपके चरणों में पराम करने के लिए आया है ये इसकर सौवाग्य महराजी तीसरी बार आपके सामने उपस्तित हुआ है लोग जहासी की राणी को याद करते हैं जहासी की राणी को लोग याद करते हैं हमारे बीच में आगरा की धरती से शिखा सिंग इस कवित्री को सुनकर आपको ये लगेगा कि ये दूसरी जहासी की राणी पैदा हो गई है मैं चाहता हूं को वो भी महराजी के पास जाएं आश्रीरवाद ले और ये अभी तक जो इस मरतिचर ने दूसरों को दिला रहा था महराजी जब उससे मिलते तो कहते हैं सुस्त्र संगिता लिखी गई थी वो सुस्त्र त्रपाधि भी खड़ा है आपके सामने आपने हमेशा उसको आसीरवाद दिया है थोड़ा सा आसीरवाद मिल जा तो और सुधर जाएगा मरत एक बागे सुर्धान की तरफ से यह आशार शर्मा जी यह नाम पहले मैंने वेदन कर रहा था पहले से यह नाम तेज नहीं था लेकिन आशार शर्माजी ये पश्चिम बंगाल से हमारे बीच में हैं ये ये भी कवित्री हैं अब यहां वश्चित हैं तो निश्चित रुप से हमारी आपने भी अपना आश्चित बाद दें सादू जी सादू जी जै बागे सुर्ध हम सरकार की सन्यासी बाबा की मैं अब इस कारिकरम के संयोजक हमारे पूझ सरकार के क्रपा पात्र अति इसने ही सिस मेरे जीजा जी भी कह दूं हैं यह क्योंकि गुर्देव स्री प्रकास पटेरिया जी का मैं चाहता हूँ कि महराज जी इसमर्ती चन्ने दे करके स्वागत करें और मैं निवेदन करता हूँ अधर्णिये गुर्देव प्रकास पटेरिया जी से और एक बार यहां जितना जन्माना से एक बार जोड़दार तालियों के साथ जिन्होंने इस कवी सम्मिलन को सजाया है जिन्होंने माराज जी के आदेश पर इस कवी सम्मिलन के लिए काब जगत के वो मोती चुने जो इस मंच के लिए उप्युक्त हैं मैं चाहेता हूँ एक बार जोड़दार तालियों से हम सभी इस हिंदुत की अलग जगाने वाले हमारे गुरुदेब राश्ट्रिय कवी महा कवी स्रीपिकाश पटेरिया हिर्देश जी का स्वागत करें और महाराज जी से निवन्द करता हूँ कि उनका इस मिर्थी चिन्न देकार उनको अनुगेरहत करें बहुत बहुत आभार महाराज जी इसकारकर्म को प्रारम्भ करता हूँ आपका आदेश आपके अड़मती चाहिए क्योंकि हमारे और आपके बीच में अब ये दरार नहीं होने चाहिए कि कोई कहने लगे कि अब ये दरारें भी आपकी चुमतकार से भर जानी चाहिए मैं उनके चरणों में प्रणाम करता हूँ वो जिस पत पर बैठे हैं हैं मेरे आरा वो भी पूच्जे हैं वो मेरी मौन की बात नहीं कर रहा था चलिए मैं ये मन्च सौंपता हूँ राणा मौनी परताब सिंगो ये मन्च का संचालन करेंगे और आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि लोग लाखों रुपे खर्च करके यतने बड़े रचनाकारों को इस मन्च पर नहीं बुला सकते जितने बड़े रचनाकारों को आपकी किरपा ने आपके आशिरवाद न बुला दिया है चलिए मैं मन्च सौंपता हूं राणा मुने परताप सिंग को बिटे मन्च सुर। बागेश और धाम सरकार की अभी पीछे तक आवाज नहीं आई है बागेश और धाम सरकार की सरप्रथम संस्कrenti और संसकारों की जर्म दाती ज्यान परदाती देवी माता सरशती के सिरी चड़ों में परणाम करता हूं नमन करता हूं भवबयता और प्रबदता से ओत्पुरत पावन मंच हैं मंच को प्रणाम करता हूँ, पुज़ परम पुज महराजी के चिरन वेद्धिमान हैं, आपके पुज़ चिरनो में, कोट कोट दि प्रणाम निवेद्धित करते हूँ अपनी बात प्रारम करना चाहता हूँ मंच का सबसे छोटा कवी हूँ इतने बड़े-बड़े दिगज कवी है मंच पर और ये सवभाग मुझे प्राप्त हुआ है निश्चित रूप से मैं बहुत-बहुत आवारी हूँ और ये मेरा सवभाग है कोई भी मंच हो चाहे साहितिक मंच हो चाहे राजनेतिक मंच हो जब तक उस मंच पर माता सरोसुति की आराधना नहीं की जाती जब तक माता सरोसुति के स्रीचेड़ों में शब्द शुमन अर्पित नहीं किये जाते तब तक वो कारिक्रम ना तो विदवत रूप से प्रारम क किया जा सकता है इसलिए आज के सिकारिक्यम को प्रारण करने के लिए मता सरुसुती की आराधना करने के लिए मैं कैसे अधुत गीतकार को अमंत्रित करना चाहता हूं जो मता अहल्यावाई की नगरी से हमारे बीचमट चलकर उपस्थित हुए हैं पश्यम बंगाल से हमारे बीच में मात्र शक्ति का प्रत्म निद्धत करने वाली कवित्री हमारे बीच में आसा सर्मा जी के रूप में उपस्तित है मैं चाहता हूँ वानी वंदना के लिए मैं उनको इन बंच पर आमंतित कर रहा हूँ आप सभी लोगों से निवेदन करता चाहता हूँ एक बाद जोड़ दार तालियां बजाकर उनको मंच तक आमंतर दें जिससे माता सरुचिति की आराधना करके आज के इस कारिकम को हम लोग प्रारंब कर सके सरपर्थम माशारदा को नमन करते हुए और बागिश्वरधाम की जैजाकारा लगाते हुए मैं अपने वानी को आरम करूंगी बोलिये बागश्वरधाम में की सन्यासी बाबा की सनातन धर्म की गुरुपगवान में की बहुत बहुत धन्यवाद सरपर्थर मैं सरश्टी माश जी के चरणों में दो पंक्ति अर्पित करती हुँ और प्रम आदनी गुरुदेव जी को मैं चरणों में नमन करती हुँ आज वो गुरुदेव जी हैं लेकिन आज मैंने अपने गुरुदेव जी को भाई माना है और बाला जी के किर्प्या और गुरुदेव जी की आशिरबाद आज जीवन मेरे जीवन में हो और मेरे इसके पहले कोई गुरू नहीं थे लेकिन आज हमने अपने गुरू जी को गुरू माना है और भाई माना है मैं उनके चर्णों में हमेशा और बाला जी के चर्णों में हमेशा समर्पत रहना चाहती हूँ की वरे दे मावी नावाद नी वर्दे माहन सवाही नी वरे दे मावी नवाद नी वरे दे माहं से वाह नी वरे दे मावी नवाद नी वरे दे माहं से वाह ब्यास रिश स्रिंग बरदाज देवल रिसियों के तू तार नी ब्यास रिशी सिंग्र बरद्वाजी देवल रिशियों की तू तारनी वरे दे माविनवाद नी वरे दे माहन से वाहिनी वरे दे माविनवाद नी वरे दे माहन से वाहिनी माता सरुसुत्य की आराधना की गई एक वाज जोड़ दार तालियां आपके होनी चाहिए माता सरुसुत्य की आराधना के बिना निश्चित रूप से कोई भी कारिकरम प्रारम नहीं किया जा सकता लेकिन अब ये किरम राष्ट्र की वंदना करने का है राष्ट्र की आराधना करने का समय है तो राष्ट्र की आराधना के लिए मैं एक ऐसे स्वर को यहां आमंतित करना चाहता हूँ जो देश की राज़धानी से चलकर हमारे बीच में उपस्थित हुए है एक वाज जोड़दार तालियों के बीच आमंतित करें अपनी बात निर्विक्ता से कहने वाले आदनिये दादा गजेंदर सोलं कीजी राश्टर वंदना के लिए यहां आमंतित पूज्य महराश्री के चरणों में वंदन करता हूं नमन करता हूं और यहां अपार जन समुह भक्तों की जो यहां पर उपस्थिती है आप सबकी गरिमा में उपस्थिती को उपनाम करता हूं मुझे आदेश हुआ है मंच का कि मैं राश्ट की वंदना करूं ये अपने आप में एक इतिहास लिखा जा रहा है सनातन धर्म के जो अनंद प्रवाह है जो कालखंड हम जी रहे हैं उसमें हम साक्षी बन रहे हैं ऐसे समय के जब पुझे महराश्री का आशिरवाद हमको मिल रहा है हमको ही नहीं मिल रहा है पुरे सनातन धर्म और पुरे देश को ये आशिरवाद हमको मिल लहा है मैं चाहता हूँ पूरा सदन एक बार हाथ उठा के करतल ध्वनी से अभिननन करे अभी मेरी बहन ने माशारदे की वंदना की है हमारे पूरवज इतने महान रहे हैं हम सभी जानते हैं उन्होंने कहा अयम निजह परवेती गनना रगू चेट साम उदार चरिता नाम तु वस्धेव कुटुमकम जिन्होंने पुरे विश्व को अपना घर परिवार माना लेकिन कालांतर में कुछ सो वर्षों में या कुछ सदियों में भारत की जो दुर्दशा की गई उसका कहीं हम अनुभव करते हैं और संभवते ये ऐसा परिवर्तन का समय है माशारदे की वंदना करता हूँ और क्या चाहता हूँ माशारदे से कि मा तु हन्सवाहिनी प्रदीप्त ग्यान दाए नीमा प्यारे भारत देश को तु ऐसा वर्दान दे फिर पूरे भारत देश को ही क्यों पूरे विश्व के लिए मांगता हूँ कि मा तु हन्सवाहिनी प्रदीप्त ग्यान दाए नीमा सारी वसुधा को ही तू ऐसा वर्दान दे हर घर आंगन में खुशियों के दीप जलने विशु गुरु भारत की खोई आन बान दे तो देवी विपदाओं से मा करना सुरक्षा सदा भष्ट दुष्ट पापियों को भी तू सद ग्यान दे अब कवियों की कविता हो लोक कल्यान कारी भारत की माठी को असीम स्वाभि मान दे तू भारत की मान दे एकता अखंडता का सोर चहु और उठे जन गन मन की वीना को एसितान दे के एकता अखंडता का सोर चहू और उठे जनगन मन की वीना को ऐसी तान दे सारी ये वसुंधरा ही बन जाए तीर्थधाम शक्ति और भक्ति का अमर दिवेदान दे तो सागर सधेरे और चिंतन विशाल मा तु लक्ष के संधान है तु साधना संग्यान दे और भाती भाती के सुमन महकाए दे भूमी राम और कृष्ण जैसे व्यक्त तु महान दे तु राम और और सिदे सिदे मा भारती की वंदना करता हूँ मेरे गीत का जो पात्र है वो भारत आप में हर कोई है जो जिसने इस देश की धरती में जनम लिया पला बढ़ा जिसके आचल में खेला है माभारती के उसकी जागरती का आहवान इस समय करना इसलिए आवश्च है क्योंकि एक बड़े उद्देश बड़े लक्ष के लिए महारासी ने संकल्प लिया है आप सभी की या जो भी इस देश में हैं उनकी जागरिती आवश्च है मैं गीत पढ़ता हूँ मारासी कि अमर रहे मैं भव तेरा भारत वर्ष महान अमर रहे मैं भव तेरा माभारती महान करेंगे हर एक सास पर तेरा ही अश्गान उठ जाग भारत जाग रे उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे पुर्शार्थ का बीड़ा उठा जागेगा तेरा भाग रे उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे तुकडों में जो तू बट रहा उत्साह तेरा घट रहा संघर्ष की बेला है ये तू एक ता कब गुल बजा अब एक ता कब गुल बजा उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे आपके हाथ उठने चाहिए हवा में उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे रिशियों की है संतान तू और शहीदों का अर्मान तू रिशियों की है संतान तू और शहीदों का अर्मान तू गौरव है राम और कृष्ण का है भविष का भगवान तू है भविष का भगवान तू उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे जन जन कितन मन प्रान में अज्ञानियों के ध्यान में एक बात दोना हाथ उठा कर तायों की गरगणाहट से बताएं भारत मता की भारत मता की कि जन जन कितन मन जो संकल्प है हम देख रहें टीवी चैनलों पर चारों तरफ पुरे देश ही नहीं पुरी दुन्या में एक संदेश जा चुका है तब कहना चाहता हूं कि जन जन कितन मन प्रान में अग्यानियों के ध्यान में जन जन कितन मन प्रान में अग्यानियों के ध्यान में नव युग का तु संदेश भर इस व्यत्त हिंदोस्थान में इस व्यत्त हिंदोस्तान में उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे अब छोड़ राग ये जात का पंजाब का गुजरात का तू हिंद की संतान है कर अंत काली रात का कर अंत काली रात का उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे और कहना चाहता हूँ गीत लंबा है लेकिन एक बंद और कहना चाहता हूँ किसी भी संकल्प को पूरा करने के लिए शक्ति की आवश्चक्ता होती है दुनिया में शक्ति का सिधान भी काम करता है और शक्ति शारिरिक मांसिक आत्विक शक्ति हो बौदिक शक्ति हो सामरिक शक्ति हो आर्थिक शक्ति हो कोई भी शक्ति हो शक्ति का संधान होना चाहिए जो जहां है अपनी शक्ति का संधान करे तब कहना चाहता हूँ कि माँ भारती का ध्यान कर तो शक्ति का अहवान कर अब राश्र के कल्यान हित निजस्वार्थ का बलिदान कर उठ जाग भारत जाग रे आलस निद्रा त्याग रे फुर शार्थ का बीडा उठा जागेंगा तेरा भाग रे उठ जाग भारत जाग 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 की इतनी कम तालिया नहीं दौनों हाथ उठाकर घंगोर तालिया होनी चाहिए आज निश्चित रूप से इस मंच को मैं अपनी और से आस्वस्त कर देना चाहता हूँ यहाँ जितना तापमान है कुछ छणों बाद यहाँ का तापमान आपको बढ़ा हुआ दिखाई देगा मैं आज इस मंच से आस्वस्त कर देना चाहता हूँ आप सभी लोगों को होती चाहें वो देश हो या बिदेश हो देश भर में कोई भी ऐसा मंच नहीं होता जहां दादा की कविताई नहीं पहुंचती हैं जहां दादा नहीं होते हैं दादा की कविताई पहुँचने का काम करती हैं, वो हमारे बीच में हैं, मैं चाहता हूँ एक वाज जोड़दार तालियों से उनका सागत करें, जिन्नों ने इस खुबसूरत सी टीम को सजाने का काम किया है। होना सवभाग, तो ये सवभाग हम कवियों को मिला है, वहीं इसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए, दादा ने भी अपने शब्दों की आहूती देते हुए लिखा था, आदने दादा ने लिखा था, कि गुरु नानक संत कबीर, जाइसी के आंगन में बड़ी हुई, गु उनी प्रेम में मड़ी हुई, और जो जगनाथ रतनाकर से गंगा अवतरन कराती है, रिसी बाल मिक की वही पावन बेटी कविता कहलाती है, वो कविता है, जिसने पूजा भारत की चंदन माटी को, मैं क्या बताँगा कविता क्या है, महाराजी स्वयन कविता को जीने वाले सब्सक्राइख करान बताटी हैं, वो कविता है जिसने पूजा भारत की चंदन माटी को, वो कविता जिसने जीवित रखा इस धर्ती की परपार्टी को, वो कविता है जो बेद रिचा बनकर के धर्म जगाती है वो कविता जो काना के अधरों पर गीता बन जाती है वो कविता है जो रामचरित मानस बन धर्म जगाती है वो कविता है जो धर्म सनातन का मारक दिखिलाती है वो कविता है जो साथ चाथ चलती है संत कवीरा के वो कविता वो कविता है जो पदवनकर के भाव जगाती मीरा के वो कविता है जो धेस्द्रोहियों को ललकारा करती है वो कविता है जो मेग गर्जना सी हुंकारा करती है वो कविता है जो मेग गर्जनासी हुंकारा करती है मैंने भी अपने शब्दों की आहूति देते हुए लिखाता मंच का विसेश ध्यान चाहता हूँ माता हंस वाहिनीके होते नहीं लाड़ ले तो मुनि बस धापे ग्यान जोत प्रक्ट आता कौन माता हंस वाहिनीके होते नहीं लाड़ ले तो मुनि बस धापे ग्यान जोत प्रक्ट आता कौन भटक रहे हैं जोन लक्ष हीन साधकों को साधनाओं की सुगम राह दिखलाता कौन वेमनस ताके जो लगा रहे हैं ब्रक्ष हुने मानवियता के महाग्रंथ को पढ़ाता कौन और कवियों ने अपना निभाया नहीं होता धर्म तो हिरदय में देश भक्ति भावना जगाता कौन हिरदय में देश भक्ति भावना जगाता कौन आईए इस कारिक्रम को आप लोग प्रारम कर देना जो बरतमान परवेस है जो बरतमान माहल बना हुआ है इस देश में एक महिला पत्रकार ने जगत गुरु परम पुझ राम भद्राचार जी से प्रश्न किया महराजी आपकी दृष्टी में चमतकार क्या है महराजी ने जो ऐस detecting बावजूद भी मैंने 80 से जादा ग्रंत लिख दिये हैं मैं जन्म से क्या हुआ हूँ उसके बावजूद भी मुझे सभी बेद कंठस्त हैं मैं जन्म से क्या हुआ हूँ कैंड़ बह्तार कक़ंस पंटस्त हैं बेटी मेरे नेत्रों में दृष्टी भलए ही नहो लेकिन मेरी द्रश्टी में इससे बड़ा कोई चमतकार नहीं हो सकता आईए अब इस कारिक्रम को हम प्रारम करते हूं और एक ऐसे ओजस्वी धारा के तेजस्वी तेवर्ग से इस कारिक्रम को मैं प्रारम करवाना चाहता हूं जो आपी के आंगन का पौदा हुआ करता है बुंदेल खंड छतरपड से हमारे बीच में है ओजस्वी धारा का भात अधवत नया स्वर है निश्चित रूप से वो राजनीती जब कठाक्च करता है तो नेताओं की खटिया खड़ी हो जाती है ऐसे ऐसे कठाक्च करता है निश्चित रूप से देश द्रोहियों को ललकार ने की जो छमता रखता है वो कभी भाई सुसुर्टरपाटी मयंक हुआ करता है मैं चाहता हूँ आप सभी वानी पत्रों को अपनी तालियों की प्रतिकरिया से उड़जा देते रहें क्योंकि ये कभी लोग इनके पास कोई भी किसी भी प्रकार का कोई साजवाज यंत्र नहीं है हम किसी हार्मोनियम के आधार पर नहीं चलते हम केवल औ केवल आपकी तालियों की प्रतिकरिया के आधार पर चला करते है हमारे बीच में सुसुर्टरपाटी मयंक की उपस्तिती होती है निवेदन आप से इसलिए भी करना चाहता हूँ मंचो पर कहा भी जाता है बार चादर से बाहर पाउं पहेलाई नहीं जाते और इन दो पं notch से भाई सुसुर्टरपाटी मयंक को आमजद करना कि घर आये हैं नहीं जाते यही सब सोच करके तुमें हैं दिल में जगए देना कि घर आये हुए महमाounds लोटाई नहीं जाते यह बाद दोनों हाथ उठाका तालियों की गड़गडा से आमस्दित करें भाई सुस्रो त्रपाथी मयांक छतरपुर बलिये बागे सर्धाम सरकारे की पूझ गुर्देव भगवाने की साधू जी साधू जी महरा जी मैं तो छतरपुर का यह हूँ ज्यादा समय नहीं लूँगा बहुत ही कम समय और बहुत ही सोट में बिना किसी टिपड़ी के बिना किसी भूमका के अपनी बात को खतम करूँगा अभी कुछ समय पहले देश में जो माहौल बना और बहुत सारे लोग जो चैलेंज देने लगे बस नाम किसी का नहीं लूँगा भी गुरूदेव ने पूरा कर दिया के ना तो वो स्याम है ना मानाऊ है लेकिन बस उनके जैसे भी बहुत सारे लोग है जो चैलेंज देने का काम करते हैं अब चैलेंज तो कोई भी कहीं से कोई भी कुछ भी बोल सकता है क्योंकि सबके हाथ में कैमरा है इंटरनेट फ्री है आप कुछ भी बोलिए फॉलोवर्स फ्री हैं फॉलोवर्स बढ़ जाते हैं कोई बड़ी बात नहीं है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ इस धाम की ओर से करें जो चोट दिल पर हम वोगाली बन नहीं सकते करे जो चोट दिल पर कि तुम्हारे मात्र कहने भर से न महमान निकलेगा तुम्हारे मात्र कहने भर से न महमान निकलेगा पला दिल में जो अर्मान हिंदू राष्ट का अर्मान पला दिल में जो अर्मान ना वो अर्मान निकलेगा और भले ही कोससें हजारों कर लो मुझे रोकने की तुम सुभा होगी हमेशा की तरहा दिन मान निकलेगा सुभा होगी हमेशा की तरहा दिन मान निकलेगा अभी इसी मंज़ पर हमारे देश की बरिष्ट पत्रकार रूबी का लियाका जी मारा जी से पूछ रही थी कि आपने भाला की बात कर दी भाला की बात क्यों करते हो आप हाथ्यारों की बात क्यों करते हो तब मारा जी मैंने कहा कि सस्त्र और सास्त्र दोनों का रहा यहां विधान सस्त्र और सास्त्र दोनों का यहां रहा विधान भारतिये दोनों ही विधानों को निभाते हैं और राम की विनए सीलता को जब ठुकडाता सिंदू तब ही हमारे रामधनुस चढ़ाते हैं कहीं रामधारी सिंग दिनकर जी लिखते हैं कि तीन दिबस तक पंत मांगते रखुपती सिंदु किनारे बैटे पढ़ते रहे चंद अनुने के प्यारे प्यारे उत्तर में जब एक नाद भी उठा नहीं सागर से उठी अधीर धदक पौरस की आग राम के सर से सच पूछो तो सर में ही वस्ती है दिप्ती बिनैगी और संदी वचन संपूझ उसी का जिसमें सक्ती बिजाएगी बिनैना मानत जलती जड़ गए दिवस्तिन बीत बोले राम सको उकता भैविन होई न प्रीत तो सफ्त्र और सास्त्र दोनों का यहा रहा विधान भारति यह दवनें ही विधानों को निभाते हैं और राम की बिनैस सेलता को जब जटो गराता सिंदू तब ही हमारे राम धनों से चड़ाते हैं, और सिसू पाल, सिसू पाल जैसो का बिनास करने को, एक पल में ही स्याम चक्र अपना उठाते हैं, और आधी काल से ही परंपरा रही मयंक, असुरों को सास्त्र नहीं, सास्त्र समझाते हैं. असरों को एक कभी तब इसे निवेदित करके अपना इस्थान लेता हूँ सागत भई की हमने सबको अपना समझा अपयस अपनाया नहीं कभी इस देश में तमाम ऐसे लोग जिन्होंने ना कभी किसी के धर्म की इजत्की ना कभी किसी की आस्था की इजद की ना कभी किसी की भावनाओं की इजद की ना उसका कोई सम्मान किया आज वो खड़े हो करके कहते कि सनातन तो आतंग बात फेलाने का काम करता है ये भगवा बस तो आतंग बात का काम करता है तम मैंने उनसे कहा कि हमने सब को अपना समझा इस देश में कितने ही आक्रमणकारी आए कितने ही धर्म आए और सब को इस देश में सरण मिली लेकिन पाखंड बात का बात सिर्फ हमारी उपर कही जाती है तब मैं कहता हूँ कि हमने सब को अपना समझा मारा जी हमने सबको अपना समझा इस धाम में भी कई सो मुसलमान परिवार इस धाम से जड़े हुए है कई सिक परिवार इस धाम से जड़े हुए है कई हिसायों ने धर्म परिवर्तन किया अपने घर बापसी की लेकिन उसके बाद भी पाकंड की बाद सिर्फ हमारे उपर लगाई जाती है तब कहता हूं कि हमने सबको अपना समझा अपियस अपनाया नहीं कभी अन्यायों का दुस्मन को भी मार्ग दिखलाया नहीं कभी नफरत नफरत का कीचड लगा मिला तो हमने उसको साफ किया दुस्मनी भुला कर कई बार हमने दुस्मन को माफ किया ए सारा विश्व ए सारा विश्व जानता है इतिहास हमारे भारत का प्रतिवी का कड़कड मान रहा विश्वास हमारे भारत का दनो जो ने और दनो ने हर दम उत्पात मचाया है अनिगिनत बार इस धर्ती पर आआ कर रक्त बहाया है हमने सम्मान किया हर दम गिर्जा घर का गुरुद्वारों का दीपक कभी बुझने न दिया हमने मस्जित की मीनारों का दीपक माराजी इस देश में NCRT का सिलेवस्ते किया गया इस भावी पीडी को इतियास पढ़ाने के लिए सिलेवस्ते किया गया उसमें माराजी ये तो पढ़ाया गया कि कि तो मीनार किसने बनवाई उसमें माराजी तो पढ़ाये गया कि हैदराबाद में चार मीनार किसने बनवाई लेकर कहीं किसी अध्याय पर कहीं किसी अच्छर में हमको यह नहीं बताया गया कि अयोध्या किसने उजाड़ दी हमें किसी नहीं नहीं बताया कि काजी नहीं कभी, नफरत का कीचर लगा मिला, तो हमने उसको साब किया, दुस्मनी भुला कर कई बार हमने दुस्मन को माफ किया, लेकिन कुछ ऐसी जाते हैं सुस्तुरत, हर समय तबाही देती है, जो तोरी गई मूर्तिया, बेइतिहास गवाही देती है, जिन लोगों ने बिधव सभु उन्हें हम दो बारा बनुआेंगे जो चला गया था 47 में वो हिस्सा बापस लाएंगे जो चला गया था 47 में बो हिस्सा बापिस लाएंगे और दो बंग्तिया महराजी ठेड़ बुंदे लेगी कहके अपने कापट की बंकत ठेड़ बुंदे लेगी कि सरद्धा से आहो धाम अगर सरद्धा से आहो धाम अगर सो सनातन को तुम्हे सार देवी स्रद्धा से आहो धाम अगर सो सनातन को तुम्हे सार देवी और बे मतलब को करो बिरोध सो जान लो ठटरी सी बार देवी जिन्दावाद महराज जी का असिरवाद मिल गया है तुम्हे सुसरत जिन्दावाद जीओ प्यारे एक बार दोनों हाथ उठाकत तालियों की गरगराहर से आसिरवाद दीजिए बहुत अद्वत पुजवसी तेवर से भाई ने आप सभी को लाभान्वित किया फेस्वुक की ट्विटर की बात की आए इस किरम को आगे बढ़ाते हैं यह कोला हल आपका जाईजे वाई सब इस किरम को आगे बढ़ाते हैं एक बार मेरे साथ आप सभी लोग जैकार लगाएंगे बागेस और धाम सरकार की अब इस किरम में निश्चित रूप से देश के एक ऐसे लाडले कभी है जिनको यह पूरा देश गौरब चोहान जी के नाम से जानता है चाहे कोई भी घटना घटित हो जाए सोसल मीडिया पर सबसे पहले जिसकी कविताईं प्रेसित हो जाया करती है सबसे पहले जिनकी कविताईं पोश्ट हो जाया करती है वो नाम गौरब चोहान हुआ करता है सोचल मीडिया के सबसे वाइरल कभी है ये कविता पढ़ देते हैं तो वाइरल हो जाते हैं जब मैं कविता पढ़ देता हूं मारा जी तो मुझे वाइरल हो जाता है इतना अंतर है अम्मे और गौरब भाई में नेता जी लपेटे में आप उनको रोजाना देखते होंगे, बहुत अद्बूत देश के ओजस्वी धारा के तेजस्वी कभी हैं, ऐसा कोई टीवी का न्यू चैनल नहीं बना अभी तक, बचा जिन पर दादा की कमिता ही न पहुंची हो, या जिन पर दादा नहीं पहुंचे हो, कई बार तो ऐसा हुआ है, यह उन चैनलों पर भी पहुंच गए हैं, जो अभी तक बने भी नहीं है, ऐसे ओजस्वी धारा के तेजस्वी तेवर हैं, बड़े भाई गौरब चौहान जी, भकीरी देखने अक्सर कलंदर मिलने आते हैं, कि जैसे सेख साखों से सिकंदर म हमारी हैसियत, बेसक तवे पर बूद जितनी है, खुदा का सुक्र है, हमसे समंदर मिलने आते हैं, एक बात दोना हाथ उठाकर, तालिय की गड़गड़ा हच्चाहाम अधित करें, बड़े भाई गौरब चौहान जी मैन पुरी मन से तू मन को लगा ले, मन से तू मन को लगा ले, रघुनंदन राम में, बज रंगी दिख जाएंगे बागेश्वर धाम ने बजरंगी दिख जाएंगे वागेश्वरधा मैं अभी भी उथ हूँ जब मैं महाराजी के चरणों में मैंने सिर जुकाया महाराजी ने मेरे सर पर हाथ रखा मेरे हिरदय की धड़कन की रफतार 500 परती सेकंड थी और मुझे जीवन में इतने टीवी चैनल इतना प्यार 15 वर्षों से पूरे देश की यात्रा लेकिन आज ये मेरे जीवन का सबसे महत्पूर पल है मैं इसे अपनी आखरी सांस तक कभी नहीं भूल पाऊंगा मैं थोड़ा डरा हुआ हूँ वैसे में वीरस का बहुत बड़ा कभी हूँ मेरा जन में इटावा मैं हुआ है सेंफ़ई में सेंफ़ई सुनाए आप लोगोने मैं सेंफ़ई का हूँ मैं मैं अंगरे जी बोल के ये साबित करना चाहता हूँ कि सेंफ़ई के लोग भी पड़े लिखे होते हैं मेरा डर खतम कर दे न स्वरों में शोरिके लेकर यहां उदगार आया हूँ जिस चोहान वंश में जनम लिया और आज इस बागेश और ध्रम के इस पावन मंच पर एक बात हिम्मत के साथ कहना चाहता हूँ कि मेरे सनातन ने मुझे तो केवल एक बात सिखाई है धर्म ही देश होता है देश ही धर्म होता है अब दर खतम करना स्वरों में शौर्य के लेकर यहां उदगार आया हूँ यहां तक में कई नदियों को करके पार आया हूँ चौथी पंक्ती पर बता देना कि डर कैसे दूर किया जाता है तुम अपनी तालियों के शौर से आशीश दे देना एडवांस पेमेंट नहीं वाई साब रुकी तुम अपनी चौथी पंक्ती पर तुम अपनी तालियों के शौर से आशीश दे देना मैं बागेश्वर की धर्ती पर तो पहली बार आया तुम तुम भारत भाता की जै बोल रहे हो मेरी गर्दन पर शुरी रख दोत फिर भी में भारत माता की जै नहीं बो लूँगा कुछ मुंबाइ के फ्रिमिंश्टार कहने लगते हैं अमें भारत में डर लगने लगाए हमने का तुम्हें डर लगने लगा है तो हनमान चा लीशा पड़ो बजरंगी सब की सुनते है चार पंक्तिया कुछ समय पहले महराज जी हमसे कहा जाता था मैं थोड़ा बदनाम कभी हूँ अरे गौरफ चौहान तुम उस मंच पर जा रहे हो वो मत बोला महराज जी जब से आपको देखा आपको सुना गौरफ चौहान ने कह दिया कि आप तो हम खुद डिसाइड करेंगे कि हमें कब कहां क्या बोलना है अंगुर भाई साब जी सदानन जी आपको प्रणाम करता हूँ आपने मेरी कविता बागेश और धाम तक पहुचाई मेरी वो कविता में चलते चलते सुनाओंगा वो कविता नहीं थी वो स्वैम महराज जी का आशीरवाद था क्योंकि मैंने मन से उन्हें याद किया था क्योंकि जब सनातन परंगली उठी महराज पर उगली उठी तो जो क्रोध आया और जो क्रोध के बाद कभी ता प्रिकट हुई वो इस बागे शर्द्भाम का प्रताब था मैं सुनाओंगा लेकिन पहले जवाब दे दूँ हम डिसाइड करेंगे कि हमें कब कहा क्या बोलना है ये लाखों लोग सामने है लेकिन आपकी तालियों का शंखनात उन तक पहुँचे जो सनातन की जुवान को चुप कराना चाहते है वाह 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 सुनो हमारे धर्म ने हमारे सनातन ने किसी से नफरत करना मारना काटना नहीं सिखाया अमन और एक ताके गीत सुबह शाम बोलेंगे ये सिखाया है मनुस्ति मैरी जे अमन और एक ताके गीत सुबह शाम बोलेंगे किसी मजहब को हरगिज हम नहीं बदनाम बोलेंगे किसी मजहब को चाथी पंती किसी मजहब को हरगिज हम नहीं बदनाम बोलेंगे मगर जब भी कोई रावण अधर मी सर उठाएगा घड़े बाकेश्वर में होंगे तो जाए श्री राम बोले एक बार दोनों हाथ उठाकर जाए श्री राम कुछ लोग चिला रहे थे भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशा अला इंशा अला मैंने का वाह तुम भारत के टुकड़े करोगे आज भी बहुत से लोग चाती बीटते हैं संतुष्ट कोई नहीं है इस दुनिया में किसी से हाई राम पंद्रा लाक नहीं आ अब तक ए दिल्ली वाले मनुस्तिवारी जी थोड़ा इग्नोर करना हमको अरे मेरे पंद्रा लाक लाओ मेरे पंद्रा लाक लाओ मैंने कहा लाल्चियो मुझे मेरे पंद्रा लाक तो उसी दिन मिल गए थे जिस दिन मुगल सराइ स्टेशन का नाम बदल कर पंडित दीन दयाल उपाद्या रग दिया था बहुत बढ़िया दादा मुझे मेरे 15 लाग की अगली किस्त उस दिन मिल गई थी जिस दिन कश्मीर से धारा 370 को हटा दिया गया था और ताजी ताजी 15 लाग की किस्त तो भी साथ दिन पहले आई जब महराच जी ने भारत को हिंदू राष्ट घोषट करने की मिल गए हम करोणपती हो गए तुम चाती पीखते रहो 15 लाग 15 लाग वह सुनने इस देश के दाइत्व का गुरुत्व रहेगा यह मुझे लगता यह भक्त ही नहीं समय तुलसिदास जी के आत्मा समा गई है कभिता समझ रहे हैं आप लोग फिर से शंखना सुले वो विधर्मी वो सनातन विरोधी एक सनातनी क्या कह रहा है महराच जी के चरणों में खड़े होकर आप लोग बैठ जाएए आप लोग बिल्कुल सही समय पर आए हम लोग जल्दी शुरू हो गए थे इसके लिए हम चमा चाते हैं बहुत बहुत जी इधर भी देखिए महराच जी की किरपा से हम भी बहुत खूबसूरत लग रहे हैं हमारी तरफ भी देखिए सुनिए कमजोर मत होने देने आवास को पाजी सरदार जी सस्रीकाल अरे दुश्मनों का हर इरादा लाचार रहेगा जब तक बागेश और धाम में एक भी सरदार रहेगा जैओ भाजी आपकी बगड़ी देखे बड़ी खुश हो रही है तो सुन लो इस देश के दाइत्व का गुरुत्व रहेगा हर नागरिक से प्रेम वे बंदुत्व रहेगा और जितने भी विधर्मी है मेरी बात ये सुन ले हिंदुत्व था हिंदुत्व है हिंदुत्व रहेगा हम तो कहते हैं लोग कहते हैं एक था की बात करो हिंदु मुसलिम से किसा आई आपस में सब भाई भाई मैं कहता हूँ जी हाँ सुनो तो आप कमाल हो गया जंदा वाज अरे सुनना महराजी मुझे छमा करना मैं इस से अच्छी पंक्ति भागेश और धाम के मंच बनी पढ़ सकता हूँ और कोई मुझे पर संप्रदाइक होने का रोप भी नहीं लगा सकता हूँ आगे जा मनस्वर जी हिंदु मुसलिम सिख इसाई सब की हालत चंगी हो धर्म किसी का कोई भी हो भारत का सत्संगी हो आखरी शब्द बता दे ना बाकेश और धाम से संदेश जारा पुरे देश में हं किसी का कोई भी हो भारत का सत्संगी हो आँखों में अशिफाक बसे हो हो किलाम अर्मानोंTMे अा हर दिल चारान कितना अच्छा सुनाएंगा मैं अक्षब तुम राम पर कितना अच्छा लिख सकते हो और पार्थ रवीन कितना अच्छा हाज सक्वी बलराम स्री वस्तक गीतों की राजकमार स्वेम प्रिकाश पटेरिया कभियों के देवता गजन्त सुरंकी जी मैं इसलिए महान हूँ क्योंकि मैं इटावा से आता हूँ जहां एक तरफ चंबल है एक तरफ सेंभई है चंबल में डाकु रहते हैं सेंभई में नेता रहते हैं वाms में इंसान नहेते हैं मित्रो जिन्हों ने का भारत तेरे टुकडे होंगे मैंने पूरब देश में चार पंक्तिया पड़े मैं लपेटे में नेता जी में आता हूं कितने लोग देखते हैं देखो लो मेरे टियारपी बड़ा कभी हूं मैं चार पंक्तिया हिम्मत के साथ पड़ता हूं तुम भारत के टुकडे करोगे स्वागा दादा सनातनी जाग गया है ये जजबा ये जजबा अरे चौती पंक्ति पे तुमको पूरा पूरा महौल दूगा मैं खोप नारे लगाना ये जजबा जंग लड़ने का कभी भी चुक नहीं सकता कभी ये काफिला कुर्बानियों का रुक नहीं सकता और कनहिया हो या खालिद हो लगा ले जोर कितना भी अरे बदन में जान है तब तक तिरंगा चुक नहीं सकता जिन्दा बाद वा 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 आईए तोड़ी माइक वाले का है माइक वाले थोड़ी आवाज बढ़ा दो 2017 से पहले मेरी दबाई गई थी बहुत थोड़ा बढ़ा दो सुनिये गा सुनिये गा महराजी आप तक वो कविता पहुंची हो ना पहुंची हो लेकिन आज इसे सुनेंगे केशब भाई ने बहुत वाइरल किया उसको सुनिएगा ये जवाब गौरव चोहन का नहीं राम के हरुस भक्त का है बजरंग के हरुस भक्त का है जो आज चिक चिक के कहता है विधर्मियों तुमारी हिम्मत कैसे हो गई अब कविता सुनना सागत भया मची खलबली मचा बबंडर धर्महीन शैतानों में महराजी मची खलबली मचा बबंडर धर्महीन शैतानों में बागेश्वर सरकार हमारे गूँज रहे हैं कानों में अरे बागेश्वर सरकार हमारे गुज रहे हैं कानों में अरे हुआ बंतिया सुना अरे हुआ सनातन शंकनाद लगाए रो कैमरा हुआ सनातन शंकनाद तुम उलिझे रहो पहली में रामचरित अबधी में था अब गरजा है बंदेली में वाह जिन्नावाद वाह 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 अधवत बंदियां वाह अधवाद वाह कमाल करते हैं वाह हुआ सनातन शंकनाद तुम उलजे रहो पहली में रामचरित अबधी में था अब गर्जा है बुंदेली में ना तो धर से अर्जित है ना तो धन से अर्जित है ना मिथ्या कोई प्रसिद्धी है ना तो धन से तो करने कटाई जाते हैं आपे ना तो धन से अर्जित है ना मिथ्या कोई प्रसिद्धी है अरे खुले आम जो सिद्ध हुई वो बाला जी की सिद्धी है वाह, वाह. जुन्ङावाद. वाह, अच्छे, वाह. सुली जे. बुल बागे सर्जाम की. ये आवाज अभी किशकंदा से आई थी. एप फोटू ले लो भाई कोई? ना तो धन से अर्जित है ना मित्या कोई प्रिसिद्धी है खुले आम जो सिद्धो ही वो बाला जी की सिद्धी है यह सिद्धी जब निकल पड़ी हिंदू पहचान जगाने को यह सिद्धी जब निकल पड़ी हिंदू पहचान जगाने को असरों के दल निकल पड़े इन पर आरोप लगाने को यह सिद्धी जब निकल पड़ी हिंदू पहचान जगाने को असरों के दल निकल पड़े इन पर आरोप लगाने को जब सोय थे हम सारे तब खूब करी मनमानी जी फिल्मों में भगवान जी को बातरूम में घुसेड दिया दुरगा जी के हाथ में सिगरिट दे दी अरे जाहिलो एक-एक का हिसाब लिया जाएगा जब सोए थे हम सारे तब खूब करी मनमानी जी अब हम जागे तो माथे से टपक रहा है पानी जी विज्ञानी कुतर्क लेकर विश्वास हमारा तौलेंगे विश्धारी है और हमारे अमरत पर ये बोलेंगे विश्धारी है और हमारे अमरत पर ये बोलेंगे सभी अधर्मी अमर आस्था घायल करने आये थे याद करना उस द्रश्च को रायपुर का वो मंच सभी अधर्मी अमर आस्था घायल करने आये थे परमपरा का खूब मीडिया ट्राइल करने आये थे अरे मीडिया हमसे ही कुछ लेकर खर्चा कर लेते अगली लाइन ताली बजाना जब कपता समझ में आये अरे मीडिया हमसे ही कुछ लेकर खर्चा कर लेते हुलेलूलिया कहते चर्चों पर भी चर्चा कर लेते वह कभी नहीं दिखाया अरे मीडिया हमसे ही कुछ लेकर खर्चा कर लेते हुले लूलीया करते चर्चों पर भी चर्चा कर लेते मौलाना को फूख मारते दूर कराते कष्टों को दिखला देते डूबकी देते जादु गर बुधिस्टों को अगली लाइन लेकिन निपट विधर्मी सारे ठीके एक ही बिंदु पर इनका ज्ञान उमरता केवल सत्थ सनातन हिंदु पर अब यह पंतिया मुझे एसास करा देना एक मिनट तक इनका ज्ञान उमरता केवल सत्थ सनातन हिंदु पर माराजी धन्य है तर्क नर्क में भेज दिये अरे तर्क नर्क में भेज दिये हनु मंता के अभिलाशी ने दिखला दी वाकात उन्हें बागेश्वर के सन्यासी ने अब ये जोती आस्था वाली कभी नहीं बुझने वाली अब ये जोत आस्था वाली कभी नहीं बुझने वाली और ध्वजा ये केसरिया अब कभी नहीं जुकने वाली घर वापस आने वाले भगवा प्रबंद करवाने हैं पूरे भारत में अब धर्मांतरण बंद करवाने हैं घर वापस आने वाले भगवा प्रबंद करवाने हैं पूरे भारत में अब धर्मांतरण बंद करवाने हैं करवानी हैं बंद दुकाने बाम पंद के गुर्गों की देवों का मजाक उड़ाती बाली वुड के मुर्गों की दो पंधियां फिर से यह मंग से निकली हैं कलम से नहीं निकली हैं आपकी तालिया भी हर्दैस निकलें वाह जाओ हिंदू तनमन, हिंदू जीवन, हिंदू तनमन, हिंदू जीवन, जागा है जस्बातों में, डोर क्रांत की सौपी है धीरेंद कृष्णि के हाथों में, जाजे श्री रो हिंदू तनमन, माराजी आप उधर देख लिएक पंग्ति मिस हो गई, अब कोई भी भक्त माराजी को आवाज नहीं देगा, हिंदू तनमन, हिंदू जीवन, जागा है जजबातों में, डोर क्रांत की सौपी है धीरेंद कृष्णि के हाथों, डोर क्रांत की सौपी है, अब ह कि थे दालीय नहीं तमाचा है तमाचा मारना कभी गोरब बोले दुस्तों की गठनी बांदी जाएगी सबी सनातन विरोधियों की थठरी बाती जाएगी दिननावाद वह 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 वगय दोस्तों इतनी तालिया तो मैं तीवी बज़वा लेता हूँ आनन्द नहीं आया ये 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 पैसे ये हनवान जी की मूर्ती के बगल मैं जीवन पर किली चिपका दूँगा हमें उनको आशीर वार आशीर वार एक बार और एक बार और ना कभी गौरब बोले दुस्तों की कठरी बांदी जाएगी सभी सनातन विरोधियों की ठटरी और एक विश्वास दे के जाता हूँ एक विश्वास ले के जाता हूँ आप लोगा सभी सनातन विरोधियों की मुझे विदा करना और बताना गौरब चोहन आपको कैसा लगा महराजी का अशीर वाद मुझे मिल गया है अब मेरा कोई भी बालमा का कुछ नहीं कर सकता कभी गौरब बोले दुष्टों की कठरी बांदी जाएगी सभी सनातन विरोधरियों की ठटरी बांदी जाएगी साथ नहीं छोड़ेगा हिंदू अंति दो पंक्तियां मुझे विदा करना साथ नहीं छोड़ेगा हिंदू राघम के सतसंगी का गूजेगा जैकारा जग में बागेश्वर बजरंगी का आप चिंता ना करो वाई सब वह इस से जादा मज़ा आने वाला है आप सब को एक बात जोरदार तानिया बजाकर आप लोग आस्वस्त करें कि गौरव भाई ने बहुत स्रेश्ट कावेपाट किया महराजी आज का ये जो मंच है जो सुन्दर सुन्दर मड़ियों से सजजित है निश्चित रूप से आज इस मंच पर एहंकार लोग और लालच महराजी केवल पांच मिनट के लिए यहां से जा रहा है पांच मड़वाद वो पुनाए यहां पर बिराजमान होंगे आई अब इस करम को हम आगे बढ़ाते हैं एक बार मेरे साथ आप सभी लोग जोड़दार जैकारा लगाएंगे बागेश्वार धाम सरकार की यह आगे वालों की अवाज है पीछे वालों की तो अभी आई नहीं बागेश्वार धाम सरकार की पुलिस वाले वाई साथ यहां पर कविता सुनना है बहुत बड़ी बात है निश्चुत रूप से जो पुलिस किसी की नहीं सुनती वो कविता सुन रही है आज परणाम करता हूँ आप यहां की सुरच्छा वेवस्ता में है एक बाद जोरदार तारियां इन पुलिस वालों के लिए सम्मान में होनी चाहिए आपकी जिन्होंने रात दिन एक करके यहां की वेवस्ता को समालने का काम किया है आई अब इस किरम को आगे बढ़ाते हुए मैं ये कैसे कवी को आमंतित करने जा रहा हूँ हमारे बीच में प्रतापगड की धरती से बहुत अद्वुत तेवर के कवी जो पेरोडी एक कविता की विधा है उसको बेवा की साथ जीने वाले उन्हें देश भर में यात्रा करने वाले बड़े भाई आदनिये पार्थ नवीन जी हुआ करते हैं मैं आप सभी की जोड़दार तालियों के बीच नहें आमंतित करना चाहता हूँ आदनि भाईया पार्थ नवीन प्रतापगड मा सरस्वती को प्रणाम करता हूँ आप सभी को प्रणाम करता हूँ बागेश्वर धाम के चर्णों में वंदन करता हूँ प्रणाम करता हूँ महराश्री पांच मेट में वापिस आ जाएंगे मैं भी आपके बीच में थोड़ी देर के लिए हूँ मेरी भूमिका मैं आपको बताया गया मैं हसने हसाने के लिए आपके बीच में बुलाया गया हूँ क्योंकि रुलाने के लिए तो आपके रिष्टेदार ही बहुत है आनंद के साथ में सुनिएगा मैं भी थोड़ा हसाने का प्रयास करूँगा मन्च बहुत अद्बुत है सारे कवी अद्बुत है सारे वीरस के कवियों में मैं अकेला हासिरस का कवी हूँ मतलब ये समझ लीजिए कि जो माराज जी के साथ हुआ था वो मीडिया वाले सब सामने तिरू अकेले थे तो मेरी हालत भी ऐसी ही है लेकिन मैं कोशिश करूँगा आनंद देने की जादा देर आपको परिशान करने की हमद भी नहीं होती है लेकिन मैं चार पंक्टे से काविपार्ट की शुरुआत करता हूँ आधरनी प्रकाश पेटेरिया जी के आमन तरबन उन्तने ने कहा यह मेरा सौबाग है कि मैं आज यहाँ पर हूँ और अरजी कैसे लगती है इसका साथशात प्रमाण मैं हूँ मैं 21 अक्टूबर को भागेश्वर धाम सरकार आया था दर्शन किये थे और मैंने अरजी लगाई थी कि प्रभू आपके दरबार में कविता पढ़ना चाहता हूँ और मैं आज 16 फरवरी को दरबार में हूँ और आपको कविता सुनाने के लिए आया हूँ अरजी ऐसे लगती है मैं शुरुवात करता हूँ आनंद ली जिएगा कविसम मेलन अब शुरु हो गया है मित्र क्या सुनाएंगे कवी जरा विचार की जिए कविसम मेलन अब शुरु हो गया है मित्र क्या सुनाएंगे कवी जरा विचार की जिए और सूखा सूखा तनमन और ये बाता बरण इस पर तालियों वाली फुहार की जिए तो व्यस्त जिन्दगी को छोड़ करके हो जाओ मस्त साथ चल पचजण को बहार की जिए और आब के नेताओं को जो इतना दिया है प्यार ऐसे में मेरा प्रणाम भी स्विकार की जिए जब तक तालियी बजाओगे तब तक तो ये यह गाओंगा वह मनोस जी की उपस्तिती है मनोस तिवारी जी मैं आपको प्रणाम करता हूँ बाजपा बहुत अच्छा काम कर रही है मैं अभी पिछले दिनों दिल्ली आया था दिल्ली में में काम तो हो रहा है देखो पहले दिल्ली के अंदर लूटने के लिए लोग चाकू लेकर गुमते थे आज कल जड़ू लेकर गुम रहे हैं चल्दा बाद और आपको बधाई देता हूँ मैं आपने गुजरात में 152-156 जीटे जीटी वो लोगों को तो 56 से ही तकलिप थी आपने 156 कर दिया मैं गुजरात चुनाओं के बारे में कुछ नहीं कहता लेकिन इस देश में जो सबसे ज़्यादा चर्चा में चुनाओं के परिणाम रहे वो उत्तर परदेश चुनाओं परिणाम थे मैं दो परिणाम आपके बीच में गाने की कोशिश करता हूँ कि भाई जीताने को बहना चली थी भाई जीताने को बहना चली थी भाई तो भोला और बहना भली थी योगी योगी है योगी योगी है उत्तर प्रादेश में है योगी योगी है उत्तर प्रादेश में पिछले चुनाव में दो सीटे थी आई अब के तो भाई अमेठी गवाई योगी है योगी योगी है उत्तर प्रादेश में है और पत्रकारों ने पूछायोGS जा कर के पत्रकारों ने पूछा क्या दूसरी बार मुख्य मंत्री बन रहा हैं कैसा लग रहा है तब योगी जीने गाना ना लेकिन मुझे वही है गाना मैं आपको सुनाता हूं क्या तर परेषष ते चुनाओ परिडाम पर योगी जिसे पोछा गया क्या दूसरी बार मुक्य अन्तरी बन रहे हैं और उनका ज़वाब सुनिया आपको कैसा लग रहा है कि EVM का बटन दबा के ये जनता मुझे बोली योगी हमने भर दी तेरी जोली मेरे सर आंकों पे जनता के जना देश की रोली देखे गट बंधन वालों की टोली मा बेटे है खफा और बस पाबी सफा मा बेटे है खफा और बस पाबी सफा पंजाब में सिद्धू उदास है बागी सब फस केलास है बागी सब फस केलास है तो एक बेतु के गाने को दो लाईनों मैं आपके बीच में गाना चाता हूँ और आपकी भक्ति देखना चाहता हूं सागत भई तु जै जै श्री राम बोलो जै जै श्री राम जै जै श्री राम जै जै श्री राम जै जै श्री राम मेरे संग सारे बोलो जै जै श्री राम जै जै श्री राम बोलो जै जै श्री राम बुल्डो जर वाले बाबा तुमें प्राणाव देखिए आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं आपने मनोजी के भजन बहुत सुने हैं लेकिन आपने उनका एक फेमस गाना भी बहुत सुना होगा कि फाल तो की बात पे जवान लगते रहे हैं काम वाली बात पे बुढ़ापा लगे नेता जी फाल तु की बात पे जवान लगते रहें काम वाली बात पे बुढ़ आपा लगे नेता जी करने लगे डिबेट न्यूचेनल पे जब करने लगे डिबेट न्यूचेनल पे तब मुझे शुद मुर्खी आपा लगे नेता जी वोट पाने के लिए रोने लगे जो मंच पर तब जीता जाकता सी आपा लगेनेता जी और वादायाद दिलाया तो ही ही कर हस दिये तब मुझे रिंकिया के पापा लगेनेता जी अच्छा हो गया वाँ देखिए मैं कुछ समाधान भी लाया हूँ कुछ यहां पर आये होंगे जो कुवारे हैं उनके लिए एक समाधान लाया हूँ और ये पंग्तियां जो है ये मैंने कुछ सिद्ध करिये ये काम मैं कर चुका हूँ इसलिए जो कुवारें यहाँ पर आए हैं कभी भी दिल तूटे ब्रेक अप हो यह चार पंक्तिया गाना समाधान की पंक्तिया है समाधान की चार पंक्तिया आपको दे रहा हूँ करना कुछ नहीं है मैं बताता हूं गाली सागत बैया कि सारे ही मामले को अंचुआ बना दिया मैंने क्या किया है वह आपको क्या करना है कि सारे ही मामले को अंचुआ बना दिया खाई बना के पास में कुवा बना दिया इससे पहल की वो मुझे मामा जी बना थी मैंने उसे महले की बुवा बना दिया मैंने उसे महले की भुआ बना अच कमाल कर दिया वा और बुजर्गों को भी बिल्कुल नाराज होने की जो बुजर्ग अगर निराश हो रहे हैं बिल्कुल नहीं हो 60 पार हो गए हैं एक नाम आपको बताना चाहता हूं उस अगर 60 पार हो गए हैं तो जीवन जीओ बुजर्ग अगर जीनी हैं तो फिर उस सक्ष की तरे जीओ मैं आप पहुचाना पंतिया मैं समर्पित करता हूं तो बुजर्ग हो गए 60 के उपर उनको जीवन कैसा जीना है किस महापुरुष की तरे ही उड़ते रहो हवाओं में कपूर की तरहं बजते रहो फिजाओं में संतूर की तरहं मुर्जाए हुए फूल पे आएंगी तितलियां Enjoy कीजिये शशी थरूर की तरहं इना बात वा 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 चिंटा ता चिंटा मैं देखो पहली बार बागेश्वर धाम आया हूँ कवीता पढ़ने के लिए लेकिन दादा ने मुझे पहले ही बता दिया था प्रकाश पेटेरिया जी ने मुझे उसी दिन के दिया था अक्टूबर में कि बेटा तुम बागेश्व धाम आओ तो कदम भूग भूग के रखना यह बहुत चमतकारी धरती है अब कदम भूग के रखने का तरीका क्या होता है वो मैं आपको बताता हूं मेरे और गोविंद राठी जी के कॉमन फेंड है बनवारी लालडी बनवारी लालडी ने दो ट्रेन के टिकिट लिये जहासी से भूपाल के बनवारी लालडी दूसरा कौन बहले कोई नहीं मैंने का टिकेट दो क्यों बले ये गुम हो गया तो ये काम आएगा और ये गुम हो गया तो ये काम आएगा मैंने कहा बनवारी लाल जी अगर दोनों गुम हो गए तो बले अपने पास में ये पास रखा हुआ है ना ताली गलत जगे बजा रहे हुआ अब पनवारी लाल जी के कदम भूख कर रखने का तरीका आप तक पहुंच जाए तो मुझे ताली बजा करके बताना कि इस माइक पे मुझे और कित्ती देर खड़ा रहे ना है मैंने कहा पनवारी लाल जी अगर पास भी गुम हो गया तो भुलिचाग पुन रहा है मैं महराश्री का इंतिदार कर रहा हूं तब तक मैं आप कहो तो मैं गजल सुना देना चाहता हूं बहुत आप कमाल सुन रहे हैं आप अच्छा पढ़ते हैं, लेकिन हम भी अच्छा पढ़ते हैं, आपका समर्चन मिले, तो फिर मैं एक पेरोडी सुना देता हूँ, एक पेरोडी में आपको सुना देता हूँ, मुझे बहुत दूर कल जालोर में कवेपाट करना है, मेरी 900 किलम्टर की यात्रा है, मैं आशिरवाद लेकर कर जाना चाहता हूँ, एक पेरोडी आज ही लिखी है, आपका समर्थन मिले, स्वामी जी होते हैं, गुरु जी होते हैं, तो मैं बिल्कुल, मैं तो कहना चाहता हूँ, गु आज पहुच रही हो, तो फिर मैं एक पेरोडी शुरू करता हूँ, आपका तालियों का साथ मिले, गुले, पूरी दुनिया ने माना गजब हो गया, पूरी दुनिया ने माना गजब हो गया, इक तो मैं फिल तुम्हारी कभी कम न थी, इसमें हनुमत का आना गजब हो गया, इसमें हनुमत का आना गजब हो गया, बंद पढ़ रहा हूँ, माइंड री डर है कहते कुछ नादाईने, उनकी ठटरी बंदा ना गजब हो गया, एक बंदे इसका समर्पित करता हूँ, राम पर एक आरोप है शाम का, क्योंकि सच है वो मानव है बसना, क्योंकि सच है वो मानव है बसना, एक आरोप लगाया था उसने, नागपुर वाले ने, भागने का आरोप लगाया था मैं पढ़ता हूँ, समर्सन करो तो आपकी तालियों से विदा करना, स्वागत भाई, राम पर एक आरोप है शाम का, क्योंकि सच है वो मानव है बसनाम का, भागने का जो आरोप मड़ता रहा, भागने का जो आरोप मड़ता रहा, उसका खुद भाग जाना गजब हो गया, उसका क्योंकि जो आरोप मैं अभी तक कनफ्यूज हूँ, भाई साब यह तीसरी आवाज कहां से आती है, यह टेंसन में डाल देती है, कहीं कोई प्रेत बाधा तो नहीं बोल रही, आई अविस्क्रम को आगे बढ़ाते हैं, बहुत शांदार का विपाथ आदेनी दादा पार्त नवीन जी ने किया, एक बाद जोड़दार तालियां आप उनके सम्मान में बजाईए, मैं इस्क्रम को आगे बढ़ाता हूँ, तमाम तरह के प्रश्णिचिन उठाई जाते हैं इस देश में, रामचरित मानस की बात की गई, रामचरित मानस पर प्रश्णिचिन उठाई गई इस देश में, आदेनी दादा मनोज तिवारी जी की उपस्चति है, हमें कुछ कहने की आवश्यक्ता नहीं है, हमारे पुर्खे लिख करके गई थे, पिंदु महराज जी ने लिखा आए मन्च का विसेश ध्यान चाहता हूँ, द्रोही दीन करंदन के साद सुर ब्रंदन के रूप छल चंदन के रूपक प्रलाप के, सुब कर्म ना सक्त अधर्म के प्रकासक अधीन तंतरासक पथिक पथ्प पाप के बिंदु दुख दायक उपद्रव सहायक अनीत के विदायक नैक दापताप के और जोक के ना जापके तिलग ना चापके ना और के ना आपके ना माई के ना बापके ऐसे लोग सगे भी होंगे तो किन के होंगे आए मैं इस किरम को आगे बढ़ाता हूं और इस माहोल को थोड़ा और उर्जावन बनाता हूं यहां का थोड़ा तापमान और बढ़ाने का प्रयास करता हूं हमारे बीच में गाजियाबाद की धरती से एक ऐसा नाम जो अपनी कविताओं के माध्धम से अपनी ओज़ा सीवाणी के माध्धम से अगनी को प्रजलित करने का काम करता है उसका नाम आदडी मेरे बड़े भाई कमलागने हुआ करते हैं आज मैंने सूर से बस जरासा यों कहा आज मैंने सूर से बस जरासा यों कहा आपके सामराज में इतना अधेला क्यों रहा तम तमाकर वो धाला मैं अकेला क्या करूँ तुम निकम्मों के लिए मैं ही भला कब तक मरूँ आस्मा की आराधना के चक्करों में मत पड़ो संग्राम यह घंगोर है कुछ मैं लड़ू कुछ तुम लड़ो एक बार जोड़दार तालियों की गरगरहट से आमन्दित करें बढ़ भाई कमल आगने गाजियाबाद किसके अंदर आ गया अभी महराज जी नहीं है दो मिर बार ठीक हो जाओगे पीछे वाले भूतों कोई बजा रहा है एक बार बताओ जगो पहली बात तो हम गाजियाबाद से नहीं है हम है लखनव से जो अब होने वाला लक्षमन पुरी और दूसरी बात गाजियाबाद भी वहाँ ज़्यादा नितक गाजियाबाद नहीं रहेगा अगर समझ में आ रहा हो देखो हमको देख लो ठीक से बाल थोड़े कम है ये भी देख सकते हो और लखनव से आया हूँ योगी जी लग रहे हैं आप जब पीछे तक जड़ा एक बार दोनों हाथ हवाँ में उठा करके जड़ा बढ़िया सी तालियां बजा करके मुझे उरदा जीजे ताकि मैं दीरे दीरे कुछ कुछ शुरू कर सकूँ पहली चार पंक्तियां मैं कहां से शुरू करता अच्छा आज मैं आज आपको एक चमतकार भी दिखाऊंगा अब यहां आया हूँ और चमतकार ना दिखाऊंगा हमारे महराज जी बाला जी से प्राप्ट सन्यासी बाबा से प्राप्त सिधी को पूरे विश्व में बाटते हुए सनातन की अलग जगा रहे हैं मैं हिंदी कविता का एक छोटा सा विद्यारती हूँ हो सकता है अगर महराज जी आ जाएंगे तो मैं एक छोटा सा मैं भी कुछ दिखा दूँगा और मैं उनके सामने ही दिखाऊंगा लेकिन उसने पहले मैं अपना काम शुरू कर रहा हूँ स्वागत भी या वो राना मुनी पताब बैठा है इसको मैंने पांसो रुपए दिये एक बार मैंने का इसके चेंज लाओ तो भाई साम ये मुझे एक सो तीस रुपए वापस किये मनुसदर इसने एक सो तीस रुपए वापस किये मैं नगउख हाँ बाकी कहा वला तीनसो सत्तर तो खत्म कुछ कार्णों से चंद जै चंद जाफरों की भारत में होनी पहिचान बंद हो गई कुछ कारणों से चंद जहे चंद जाफरों की भारत में होनी पहचान बंद हो गई उनको लगा कि शौर स्वाबिमान हे तु बलिदान की परंपरा महान बंद हो गई किन तु देखो काली जादू गर्नी की आज कैद काली जादू गर्नी का नाम नहीं बता रहा हूँ वरना आप जान जाएंगे कि मैं महभूबा मुफ्ती की बात कर रहा हूँ मनो सर मुझे कुछ लोगों ने पूछा कि महभूबा मुफ्ती कौन है मैंने का भाजपा की एक्स पंदरा दिन का समय है जब सवन में आ जाए तालिया बजा लेना कुछ कारणों से चंद जय चंद जाफरों की भारत में होनी पहचान बंद हो गई उनको लगा कि शोर स्वाभिमान हेत बलिदान की परंपरा महान बंद हो गई किन तुदे को काली जादू गर्नी की आज कैद राष्टवादी पिंजडे में जान बंद हो गई और केसर के फूल मा के पहरों में चढ़ा दिये तो जूटी महभूबा की दुकान बंद हो गई एक बयान कश्मीर से आता है महराजी लोग कहते हैं प्रकाश जादा सामने बैठे हुए एक बयान आता है लोगों कहते हैं कि देश में तिरंगे को कंधे देने वाले लोग नहीं बचेंगे अगर तीन सो सतर से छेरचार की गई तो कितने लोगों ने बयान सुना है जरा हाथ उठा करके बता दे बागेश्वर धाम से जवाब जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए सामने तिरंगा खड़ा हुआ है और जरा मुझे बताना की तिरंगे को कंधे देने वाले उठाने वाले यहां कितने लोग हैं अलगाओ के अलाओ से लगाओ का प्रभाओ और दीरे दीरे चौती पंद पर एक मिनट तक तालियों की गलगलहाद के साथ में इस उत्सों को रास्ट वात के महुत्सों में बदलना मैं कोशिश कर रहा हूँ पहली कि अलगाओ के अलाओ से लगाओ का प्रभाओ धीरे धीरे मन से बुझाने वाले धूनिये तूट कर ढूबा महभूबा का जहाज आज इसको किनारे पे लगाने वाले धूनिये इतना भी हो न सके तो हमारी बात सुन मातम की धुन को बजाने वाले धूनिये और देश के तिरंगे को उठाने वाले हैं करोडो अब आप खुद को उठाने वाले ढूलिए बहुत बहुत आभार आपका आधी राक में सनातनी निकाले गए जहां अब वहीं होश को सभाल कर रहेंगे कश्यप रिशी के वन्शजों की पुन्य भूमि पर नीच नहीं कीच को उठाल कर रहेंगे रामा भक्त राम भक्त हनुमंत को करेंगे क्रोध वंत वक्त पड़ा रक्त को उबाल कर रहेंगे और यमुना से कालिया निकालने वाले कि भग्त जेलम का कालिया निकाल कर रहेंगे बहुत बहुत आभार आपका माईक वाले भाईया से कह रहा हूँ थोड़ा सा अगर आवाज बढ़ जाए तो बढ़ा दीजे क्योंकि मेरी भी गौरो भीया की तरह से बहुत पहले से दवाई गई है उनकी धीरे धीरे चैनल पर आके खुली है मेरी यहां पर खुल रही है अच्छा वो क्या है कि कई बार माइक जो है न वो मुल्ला जी कहां से लाए जाते है एक बार माइक देखा तो बहुत बूंज रहा था मैंने बोलता था कमल तो तीन बार आवा जाती थी तो मैंने पूछा यह कहां से लाए हो बोला मुल्ला जी कहां से मैंने क्या हुआ उन्होंने बेच दिया क्यों बेचा इसलिए क्योंकि गल्ती से इसमें तलाक निकल गया तीन बार हो गया गर में तो इसको इतना माइक बहुत अच्छा कर दी जा अच्छा कुछ लोग कह रहे तो राम तो कभी हुए ही नहीं राम अगर हुए तो किस इंजिनरिंग कॉलेज में पढ़े तो मैंने कहने की कोशिश की जो लोग यहां पर पढ़े लिखे हो दो पंक्तिया उनके लिए पढ़ रहा हूं राम कहा है और जिन लोगों ने समविधान नहीं पढ़ा किताबे नहीं पढ़ी उनको बताता हूं कि राम कहा है विश्व में पवित्र है चरित्र श्री राम का समविधान में छपा है चित्र श्री राम का और जिन लोगों ने समविधान नहीं देखा है उन्होंने राम को कहां देखा है विश्व में पवित्र है चरित्र श्री राम का सम्विधान में छपा है चित्र श्री राम का और विदिने जो लिखा है विधान राम का ही है गिलहरी की पीठ पे निशान राम का ही है केश जो महेश के विशेश खुलते नयदी कोई वहां लिख राए संसद में जहां पर हमारी देश की रागधानी वहाँ दिल्ली के विश्वजाले में कोई लिकराए कि भगवा जलेगा तो बागेश्वर धाम के मंच से कहना जाता हूँ कि भगवा कभी जलता नहीं है जब कुछ जलता है तो भगवा बनता जरूर है केश जो महेज के विशेश खुलते नयदी भगी रती भाग वेख शेश नहीं होता जी जानवी का जल जंग लो को जन्म देता ना तो संगटित वसुदा का भेश नहीं होता जी होता ना विराज शहर राट का ललाट फिर और यह अंतिम प्रयास कर रहा हूँ इस बार देखना चाहता हूँ कि किस प्रकार से राम का सम्मान इस देश के अंदर है और जरा मुझे बता देना कि मुझे क्या सुनाना है केश जो महेश के विशेश खुलते नयदी भगी रती भाग वेख शेश नहीं होता जी जानवी का जल जंग लो को जन्म देता ना तो संगतित वसुदा का भेश नहीं होता जी होता ना विराज शेर राज का ललाज फिर धरती ना होती तो नगेश नहीं होता जी भारत की आत्मा के प्रारत तश्री राम राम जी नहोते तो ये देश नहीं होता जी वाह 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 उत्तर प्रदेश के चुनाओं में आदल्निय मनोस्तिवारी सर गवा हैं जिन लोगों ने कभी राम के अस्तितू पर प्रस्ण लगाए थे वो लोग इस बार उत्तर प्रदेश के चुनाओं पर लाइन लगा करके दर्शन कर रहे थे और जब यह ऐसे दर्शन करने वाले लोग आदल्निया प्रियंका दीदी हनुमान गड़ी में ढाकर के खड़ी हुई तो चार पंक्तियां कमल आगने ने यहां को ध्यान में रखके लिखी हैं क्या हुआ है ताश के समान फेटना पड़ा है पूरा दल बाला जी महराज न्याय कैसे करते हैं जरा मेरे साथ हो करके बताईएगा ताश के समान फेटना पड़ा है पूरा दल दौर दौर जाके जनता से भेटना पड़ा भगवे में देखते थे उगरवाद का विवाद वही भगवा शरीर से लपेटना पड़ा मेटना पड़ा क्रिया कलाप अपने ही आप चूर चूर दंब चुनके समेटना पड़ा चूर चूर दंब चुनके समेटना पड़ा राम जी को कालपनिक मानते थे जो भी उन्हें हनुमान जी के चरडों में लेटना पड़ा बहुत बहुत आभार अगर अब आपका मन मन गया हो तो वो कविता सुना दूँ जिसके लिए मैं यहां पर आया हूँ स्ागत भाया एक बार ज्या बढ़िया सी तालिया वजा कर के बता दिजひ मैं जिस कविता को यहां सुनाने के लिए आया हूँ मैं वहां की बात शुरू कर रहा हूँ कि विश्व गुरू भारत ही क्यों था ये दुनिया को दिखा दिया विश्व गुरू भारत ही क्यों था ये दुनिया को सिखा दिया जो भारत से जलते थे उन सब को जलवा दिखा दिया एक साथ आवाज लगाई विप्र भील वन्वासी ने एक साथ आवाज लगाई विप्र भील वन्वासी ने राम लला का काम कर दिया एक युवा सन्यासी ने बहुत बहुत आभार राम लला का काम कर दिया एक युवा सन्यासी ने इससे पहले विधर्मियों ने केवल मूर्ख बनाया था इससे पहले विधर्मियों ने केवल मूर्क मनाया था मिश्णरियों ने चालाकी से अपना जाल बिशाया था हमें पता था पर अधर्म का सिंग हासन हिल जाएगा और इस बार जड़ा बाग्योशर के भक्त मुझे बताएंगे कि सही कह रहा हूं जड़ा तालियां अपनी तयार रखना इस बार हमें पता था हमें पता था कि अब अधर्म का सिंग हासन हिल जाएगा हमें पता था अब अधर्म का सिंग हासन हिल जाएगा जब इनसे लरने वाला कोई सवासेर मिल जाएगा जब इनसे कोई लड़ने वाला सवा सेर मिल जाएगा और ये बाबा जी दुश्मन के सारे शर्यंत जानते हैं तो जड़ा अगली पंक्त पर खुलना हमारे यहां एक नेवला पाया गया उत्तर प्रदेश में समझ में आ रहा है अगली पंक्ती जड़ा समझ जाएं तो जड़ा अपने हाथ उठाना कि ये बाबाजी दुश्मन के सारे सडियंत जानते हैं साप और बिच्चू क्या ये नेवले का भी मंतर जानते हैं चादर फादर से जज़़ा बाबा का आदर होता है और क्यों होता है जड़ा इस बार हात उठाना चादर फादर से ज़्यादा बाबा का आदर होता है इनको पता नहीं बाबा फादर का फादर होता है बाबा फादर का फादर होता है अगर विधरमी बाबा जी को माराज जियां बैठे नहीं है लेकिन उनकी ताप की तालिया वहां तक पहुँचेंगे अगर समर्तन करना तो जड़ा धंक से करना तो कि कमजोर बात नहीं करना है उसलिए आपका समर्तन कमजोर नहीं होना चाहिए ये सुनिएगा कि अगर विधर्मी बाबा जी को लरने से ललका रेंगे तो उनको बजरंग बली ही पटक पटक कर मारेंगे अब की इतों का जवाब लोग कहते हैं कि इत का जवाब महराजी मनोज भीया लोग कहते हैं इत का जवाब पत्थर से देना चाहिए लेकिन जब पत्थर फेका जाए तो क्या जवाब में देना चाहिए जराब मोहर लगाना मेरी पंक्ति पर अब इतों का भी जवाब हम पत्थर से दे देंगे गर पत्थर फेका तो उत्तर बुल्डोजर से दे देंगे धर्म सनातन का जंडावे स्वयम गाल कर मानेंगे बागेश्वर के बाबा सब के भूत जाल कर मानेंगे जो भटक गए हैं धर्म हीन उन सब को वापस लाएंगे जो भटक गए हैं धर्म हीन उन सब को वापस लाएंगे बागेश्वर के बाला जी, दुनिया को रहा दिखाएंगे, मेरे पास थोड़ा और समय था, लेकिन जब गुरू जी आएंगे, तो मुझे छोटा सहे काम उनके सामने करना है, मैं निश्चित रूप से दुबारा आऊंगा, और राम चरित मानस पर एक नई कविता आप लोग अने जी दुबारा किया गया, एक वार जोड़दार तालियां आपकी उनके सम्मान में होनी चाहिए, इन कवियों ने सुरू आती दौर में आप से इतनी तालियां पिटवाली है, ऐसा लग रहा है, आपकी उर्जा समापत हो गई है, लेकिन ऐसा नहीं कीजिए आप, आपक ताज में आगरा को प्रेम की नगरी कहा जाता है, लेकिन मैं बड़े ही छमा के साथ मंच से ये निवेदन करना चाहता हूँ, ताज महल को प्रेम की निशानी कहा गया, वो ताज महल कभी भी प्रेम की निशानी नहीं हो सकता, जिसको बनवाने वाले मजदूरों के हाथ उजयन में कोरिडोर का निर्माड हुआ है प्रेम देखना है तो देखिए ये हमारी क्या परमपरा है ताज महल को बनवाने वाले मजदूरों के हाथ काट दे गए और हमने हमारी क्या परमपरा है कासी कोरिडोर का जब निर्माड किया गया तो हमने उन मजदूरों के ऊपर हे क्षा था हम गले लगाते हैं अपने घर आई हुए महमानों को मंदर जिन से पनवाते हैं हम उनको गले लगाते हैं हम कभी किसी भी सिल्पकार के हात नहीं कटवाते हैं उसी आगरा से जो प्रेम की नगरी कही जाती है उसी आगरा की नगरी से जब झासी की रानी का तेवर ले करके कोई कविता पाठ करती है तो वो सिखा सिंग का रूप ले लेती हैं मेरी बहन सिखा सिंग जो आगरा से चल कर हमारे बीचों पस्चित हुई है या तो बदचलन पाउं का रुख मोड़ देंगे हम या खुद को वानी पुत्र कहना छोड़ देंगे हम और जिस दिन भी जिस दिन भी हिचके चाहेंगे लिखने में हकीगत कागज को फार देंगे कलम को तोड़ देंगे हम एक बार जोड़ दायों की करता दनिया से आमन्तित करें मेरी सिखासिंग जी करती हूं पावन पुनीत मंच को प्रडाम करती हूं बागेश्वर धाम के चरणों में शष्षत नमन करती हूं आधर्णिये पटेरिया दादा जी का बहुत और बहुत धन्यवाद करती हूं मेरे जीवन के सबसे अध्भूत सबसे अब इस मर्णिये मंच पर मुझे यहां पर अपनी उपस्थिती दर्ज करवाने का जो सोभाग्य प्राप्त हुआ है पूरा जो श्रे है वो पटेरिया दादा को जाता है ये उपकार दादा मैं आपका कभी नहीं भूलूंगी जीवन में की बागेश्वर धाम महराज जिस धर्ती पर आने के लिए लोगों के चरण त स्वागत दीवत हनुमान जी की धर्ती पर खड़ी हूं और कहते हैं कि जब हनुमान जी का ध्यान करें तो उसके पहले उनके इष्ट भगवान प्रभुश्री राम का ध्यान अवश्य करना चाहिए तो चार पंक्तियां मैं राम लला के नाम के रखती हूं राजा राम शम्शी मिनाई जी उन्होंने कहा था कि मैं राम पर लिखूं मेरी हिम्मत नहीं है कुछ तो सीन वाल मीकी ने छोड़ा नहीं है कुछ फिर ऐसा कोई खास कलमवर नहीं हुमें लेकिन वतन की खाक से बाहर नहीं हुमें तम मैं चार पंक्तियां राम लला के नाम के पढ़ती लगे तेज और सम्मिता के अध्भुत मेल से वो सूर्य चंद्र मा को अभी राम चलने लगे और मैया संग देख उन्हें चरवा अचर सभी पग धूली मात निशिकाम मलने लगे और ग्रहवान शत्र चल दिये सब ही जी धर गोदी से उतर मेरे राम चलने लगे चार पंक्तियां बजरंग बली महराज बागेश्वर धाम सरकार की मैं पढ़ना चाहती हूं उन बजरंग बली महराज की जिनके बारे में लिखते हुए आचारे केश्वदास ने अपनी पुस्तक राम चंद्रिका में लिखा था कि सिंधू तरे उनको बनरा तुम पे और बांधोई बांधा तो सोना बंद्यो उन बारिदी बांधी के बांट करी अजहूर अधुनाथ प्रताप की बात तुम्हें दसकंध न जानी परी तेलनी तूलनी पूछ जरी न जरी गढ़लन के जराये जरी ऐसे बजरंग बली महराज के नाम की चार पंक्तियां पढ़ की जाए बोलिये त्रिलोक जीतर रावन कि स्वर्ण से बनाई हुई जिन हाथो लंका जली की जाए बोलिये जिन हाथो लंका जली की जाए बोलिये और जोड़कर हाथ धरमाथ वत्सतात सब एक बार बजरंग बली की जाए बोली बोल बजरंग बली महराज की जैजाए श्रीरा बहुत इजाम लगे हमारे महराज जी पर कहा गया ऐसा बोल दिया वैसा बोल दिया ठटरी बांदी गलत शब्दों का प्रयोग किया दुनिया भर की बाते एक 26 वर्ष ये नव यूवत हमारे महराज जी के एक शब्द ने इतना हाल खराब कर दिया है लोगों का तो चार पंक्तियों में हम सब सनातनियों की तरफ से हम सब महराज जी के अनुयाईयों की तरफ से प्रश्न करना चाहती हूं अंतिम पंक्ति में प्रश्न पर आप सभी का समर्थन मिले कि हर एक सनातन रक्षक है अब काल तुम्हारा क्या होगा और तूटी निद्रा जो थी सालो साल तुम्हारा क्या होगा और अभी तो केवल एक निठठरी बांदी है तो रोते हो और नागा साधू निकल पड़े तो हाल तुम्हारा क्या होगा एक नव्यूवक की ठटरी बानने से इतनी समस्या हो गई हजारों नागा साधू अभी भी गुफाओं में बैठे हुए हैं और जब वो निकलेंगे तो रास्ते अपने आप सत्य सनातन धर्मे के लिए खाली हो जाएंगे ऐसा मेरा पूरा विश्वास है आईए मैं अगली कवता के समक्ष रखती हूँ एक दोहा सबनी सोना होगा कि गुरु गोविन दोव खड़े काके लागू पाए और बलिहारी गुरु आपने गोविन दियो बताए इस दोहे को मेरा यहाँ पर कहने का आशय यह है कि मेरे लिए मेरा इश्ट मेरा इश्वर मेरा गोविन्द मेरा भारत वर्ष है मेरा देश है परंतो इस देश की आराधना करना मुझे जिसने सिखाया है वो है मेरा सनातन धर्म मेरा हिंदू धर्म तो एक सनातनी होने के नाते बिना किसी व्यक्ति विशेश, जाती विशेश, धर्म विशेश अरे थोड़ी देर और बैठ जाईए महराज जी आएंगे तो अपने भक्तों को नदारत पार करके दुखी हो जाएंगे जैजाए श्री राम एक बार अपना अपना इस्थान आप ग्रहन कर ले थोड़ा सा कोला हल शांत हो जाएंगे आज किसी व्यक्ति विशेश, धर्म विशेश, जाती विशेश, संप्रदाई विशेश, पार्टी विशेश का नाम लिए मैं सनातनी हूँ, इस अधिकार से अपने सनातन धर्म की विसंगतियों पर उंगली उठाना चाहती हूँ और कुछ पंतियां प्रेशित करती हूँ, आप सबके समक्षा, सबका साथ मिले सागतियां प्रेशित करती हूँ किस रष्टी के अप्रारंब से है, ये धर्म उसी का हिस्सा है, चिरकाल से प्रचलित होने वाला ये वो गर्वित किस्सा है, माथे परते जो मेरे है आखों में चमक भी उसकी है, और मुखमंडल पर बिखरे सविश्वास की आभाज इसकी है, अपने प्राड आज उस धर्म की रक्षा के नाम करती हूँ, हाँ मैं हिंदू हूँ और हिंदूत पर अभिमान करती हूँ, मंत्र रिचाओ का उचारा गुंजित करता था जीवन, आस्था इश्वर में रखने से तन्मन बनता था पावन, सिया राम राधे राधे आरंब दिवस हो जाता था, मानव मात्र परंकित उन्यस्मृतियों का सम्मान करती हूँ, हाँ मैं हिंदू हूँ और हिंदूत परभिमान करती हूँ, लुप्त हुई एकता हिंदू से, अब कुछ पहले जैसा न रहा, सब बने ब्राम्मठ, शत्रिया, वैशशूद्र, अब कोई भी हिंदू न रहा, हिंदू की हो और हिंदू ही अपड़ादी है क्योंकि जो पूरी शक्ति थी हम में वो आज हो गई आधी है हर हिंदू का फिर से हिंदू बनाने का काम करती हूँ हां मैं हिंदू हूँ और हिंदू तो परभिमान करती हूँ वाँ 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 हुई ब्राम्हण मोल तोल है वैश समेरा शूत्र सरीखी सेवा अरपण अंकित वर्ण चार मिश्रित संतोज भरा एक बिंदू हूँ और हर जाती से उपर उठकर हां मैं केवल हिंदू हूँ जगाए शीरा हर वर्ण के कर्मों का हर वर्ण के कर्मों का मैं रदय से मान करती हूँ हां मैं हिंदू हूँ और हिंदू तपर अभिमान करती हूँ बहुत बन चुके सेकुलर हम अरे बहुत बन चुके सेकुलर हम क्यों ढोंगी अब तुम करते हो असुरो की सनहारक मा को तुम सेक्सी दुरगा कहते हो फिल्म बंदी है सेक्सी दुरगा लक्ष्मी बॉम अभी अगर हम अपने पर आ जाएं तो कैसी कैसी मूवीज बनेंगी कैसे कैसे गाने लिखे जाएंगे ना यह हम में से बहतर हमसे बहतर और कोई जानता नहीं यह तम मैं कहना चाहती हूं कि बहुत बन चुके सेकुलर हम क्यों धोंगी अब तुम करते हो असुरों की सनहारतमा को तुम सेक्सी दुरगा कहते हो राम हमारे हुए कालपनिक और क्रेश्न चिशोरे कहलाए और अब भी चुपहे हिंदू फिर भी हमको हमको कट्टर कहते हो तो आज सच में हर हिंदू से कट्टरता का आवा हम करती हूं हां में हिंदू हूं और हिंदो तुप पर अभिमान करती है बहुत हुई दूर्दशा बहुत समय तक हमें पढ़ाया गया है अहिंसा पर्मो धर्मा हमारे सादूसंद बैठे हैं यहाँ पर इनको बताने की आवशक्ता नहीं है फिर भी मैं एक बार कहना चाहती हूं बहुत पढ़ाया गया अहिंसा पर्मो धर्मा पूरश लोक कभी नहीं पढ़ाया गया मैं बताती हूं महाभारत के अनुशासन पर्मे लिखा है अहिंसा पर्मो धर्मा धर्म हिंसा तत है बचा अर्थात अहिंसा परम धर्म है पर अंतो धर्म की रक्षा के लिए हिंसा करना उससे भी बड़ा धर्म है तम मैं कहना चाहती हूँ कि बहुत हुई गुर्दशा अरे अब आखे खोलो जग जाओ और त्याग जातियों का चोला अब फिर से हिंदू कहलाओ संस्क्रती सहे जो लो देखो कहीं बहुत देर ना हो जाए कहीं पूरा देश बंगाल केरला और कश्मीर न हो जाए इस धर्म युद्व में हर के भैसे न कहीं विश्राम करती हूँ हाँ मैं हिंदू हुँ और हिंदूत पर अभिमान करती हूँ धर्म सनातन गाई और गंगा अब हमें बचाना होगा और जो फैलाए जातिबाद उसे सबक सिखाना होगा और अगली दो पंक्तियों में कहीं बागेश्वर धाम के भक्ति हिंदुत आपके हिरदा में हिलोरे लेले तो मुझे बताईएगा कि बहुत हुई दुर्दशा गाई गंगा और धर्म सनातन अब हमें बचाना होगा और जो फैलाए जातिबाद उसे सबक सिखाना होगा और सोने से उनमादी का उनमाद नहीं कम होता है और नाम बदलने से सिंग का सिंगनाद नहीं कम होता है हर वर्ण के सिंकों हर वर्ण के सिंकों मैं शच्छत्रणाम करती हूँ हाँ मैं हिंदू हूँ और हिंदू तो परभिमान करती हूँ जाए जाए श्री राम छोटी बच्ची बोलिए जाए श्री राम आप सभी का जैकारा मिले जाए श्री राम आव मिलकर धर्म शत्रों से ये गहवी देते हैं कि हम देते हैं प्राड धर्म पर और प्राड ले लेते हैं मेरे लला पड़े थे तंबू में अरे हमने रखुंकार किया मेरे लला पड़े थे तंबू में अरे हमने रखुंकार किया अब राज दिलक की है तैयारी मंदिर हमने साकार किया अब आप सब के कदवों से कदब मिलाकर जन्म भूमी को प्रस्थान करती हूँ और गर्व सैसार उठाकर कहती हूँ कि मैं थाक और शिखारा ठोड सेंगर वाध अभी तक राम मंदिर हमने पुनन्य कर्म किये होँगे कि राम मंदिर का फैसला और राम मंदिर का निर्मान दोनों हम इस जन्म में देख पा रहे हैं परंतो लड़ाई अभी यहां पर खट्म नहीं हुई है यह आरंब हुई है और महराज जी पर जिस तरीके से बयानवाजी हुई है यह मिर्ची कहां से लगनी शुरू हुई है चार पंक्तियों में बस वो मिर्च और उस मिर्च के बाद हमारी क्या प्रतिक्रिया हो री सभी ने फ्रेंशिप बैंड कभी ना कभी तो अवश्य बांधा होगा कितने लोगों ने बांधा अच्छा यह बता दें रक्षा बंदन पर राखी कितने लोगों ने बांधी है ठीक है मेरे हाथ में कलावा है बस आप इसको समझ लीजेगा कि भगवान की तरफ से मेरा फ् फ्रेंशिप बैंड यह कलावा बांधा है एक शब्द इसमें आएगा मिस्ट मिस्ट का मतलब होता है फ्रेग्रेंस खुश्वू सुगंध चार पंक्तियां रखती हूं प्रशन रखती हूं कि बंधाने फ्रेंशिप का बैंड अपनी रिस्ट दे दे क्या तुम्हें गंग है निपटे दो बची संख्या अभी 35,000 है लगे हाथों कहो तो शेश वाली लिस्ट दे दे क्या एक उंकार भरना जाती हूं अंतिम पंक्तियों में और अपना स्थान लेती हूं सागत कि सक्त सनातन अब भगवा सबकी रगरग में खोलेगा धर्म रक्षकों के का शोड़ित फिर खॉलेगा और है कांधे मजबूत हमारे बजरंगी बनकर के अब बच्चा बच्चा शाक्र और शेस्त्रों का भोजह ढोलेगा और उत्तर से दक्षिण और पूरव से पश्चिम ले डाला प्रण धर्म युद्ध में कृष्ण सार्थी पार्थ संग अब हो लेगा और जाग सनातन देश और प्राणों की रक्षा की खातिर जीवी तो बचा रहा तो फिर भी चैन की निद्रा सोलेगा और पांच जन्ने हुंकार उठा है कुरुक शेत्र में देखो अब महादेव का डमरू भी डम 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 डोलेगा मुरली धर की मुर्ली के सवर मधूर सुने हैं हम सबने अब चक्र सुदर्शन सयन की सब सीमाओं को तोलेगा और हुई अधर राम माए अब है प्रतीक्षा उस दिन की जब मधुराराद है कृष्णा काशी हार हार महाद बोलेगा बाल बाके बिहारी लाल की हार हार महाद जाहिन वन्डे मातम अगर ये जहासी की रानी का तेवर आपने सुना हो और आप लाभन बित हुए हो ते एक बाद जोड़ दार तालिया होनी चाहिए मुझे ऐसा लग रहा पीछे वालों की खर्राटों की आवाज आ रही है भाई जाब ऐसा लग रहा पीछे वाले सो गए है बागेश्वर धाम सरकार की पीछे से नहीं आई अभी आवाज इस कारक्रम को पुना जीवित कर देना बागेश्वर धाम सरकार की आईए अब इस किरम को थोड़ा आगे बढ़ा रहा हूँ और एक सूचना जो मुझे प्राप्त होई है हमारे पूज्य महराज जी वो आचुके हैं कुछी छड़ों में मंच पर उपस्तित होंगे आईए तब तक मैं इस किरम को आगे बढ़ाता हूँ हमारे बीच में गुलावी नगरी जैपुर से एक ऐसा अधुद नाम गुलावी नगरी जैपुर जो वीर भूमी राजिस्थान कही जाती है वहां से जब कोई प्रतापी तेवर निकल करके आता है तो इस तेवर का नाम दादा सोक चारण हुआ करता है एक अधुद ओजस्थी धारा के तेजस्थी तेवर है जब बीच में कभी संबेलन चलते हैं अस्तव्यस्थ हो याते हैं उस कभी संबेलन की अस्तव्यस्थता को एक व्यवेस्थित रूप से परवर्तन करने का नाम दादा सोक चारण जी हुआ करता है वो हमारे बीच में हैं मैं केवल चार पंक्तों से उनको आमंतित करना चाहता हूं सम्मान करूं में क्या उनका जो गीत ओज के गाते हैं सम्मान करूं में क्या उनका जो गीत ओज के गाते हैं जब देश दिख भ्रमित होता है तब मार्ग वहीं दिखलाते हैं और जिनकी ओजस्वी बाणी में हैं देश भक्ति का इस्पन्दन ऐसे परम पूझ कविवर को मेरा हर्दिक अभिनन्दन एक बाद दोनों हाथ उटाका तालियां की गरगर हाथ से आमन्दित करें बढ़े भाईया सोक चारण गुलाबी नगरी जैपुर मार्शर स्वती को आपको और इसमंच को परणाम करता हूँ कुछ लोग सो चुके हैं आसपास के लोगों से निवेदन हैं कि वो देखें कि वो सो रहे हैं या चिर निद्रा में सो गए हैं जगा जगा कर देखते रहे हैं ताकि अगला कभी सम्मिलन हम उनकी स्मृती में कर सकें बहुत सारे लोग सामने हैं इतने सारे संतों का सानिध्य है लोग बार बार कह रहे हैं कि ये रात, ये रात, ये रात मैं तो इसे रात मान ही नहीं रहा हूँ क्योंकि जब सनातन के इतने सारे सूर्य मेरे सामने हो तो फिर मैं इसे रात कैसे कहा है जिन्दा वाद जो जिन्दा लोग है उनकी तालियां अपने आप आ जाएंगी ऐसी मैं स्पूर्व सूचना आपको दे रहा है अपने आसपास जो ताली नहीं बजा रहा है आप समझ लीजिये कि वो होते हुए भी नहीं है बहुत अच्छे माताएं बहने यहां पर लगातार बैठी हैं और इतनी ज़्यादा मात्रा में होकर भी चूपचाप बैठी है हिंदुस्तान की महिलाएं बहुत कमाल होती है महराश्री बिना विशय के दो घंटे बातचीत कर लेती है और आज ये प्रणम्में इसलिए भी हैं क्योंकि आज ये नाटक छोड़ करके आई है हिंदुस्तान की महिलाएं रोज शाम को नाटक देखती है नहीं देखने दो तो फिर करती है ये वही लोग तालियां बजा रहे हैं जिनके हाथों से रोज शाम को रिमोट छीन लिया जाता है मैं तमाम दुखियों को प्रणाम करता हूँ बहुत विशिष्ट लोग हमारे बीच में आ चुके हैं मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आप बैठें कभी सम्मेलन चल रहा है मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ विराजित हो एक फिल्म आई अभी पठान अगर यहाँ पर तबीयत से आप लोग बैठेंगे और जिन्दा होकर जरा बैठेंगे तो मैं जिन्दा कर जाऊंगा यह दावा यहाँ पर खड़े होकर मैं कर रहा हूँ मैं सबसे पहली बात इस मंच पर खड़े होकर यह कह देना चाहता हूँ अपने डॉलर की शक्ती पर चलता होगा अमरीका मेरी बात पहुंच जाए और हिंदुस्तानी होने पर गर्व हो तो मैं बागेश्वर धाम सरकार की इस कविसम्मिलन में खड़े होकर शद्धे महाकवी प्रकाश पटेरिया जी की उपस्तिती में संतवरंदों की उपस्तिती में मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ मुझे बताईएगा कि मैं आप तक पहुंच रहा हूँ इस टिपणी के बाद अपने डॉलर की शक्ती पर चलता होगा अमेरीका अपने अविश्कारों की शक्ती पर चलते होंगे जापान और जर्मनी अपनी बंदुकों की नालों की शक्ती के आधार पर चलते होंगे एरान एराक और सीरिया अपने घटिया उत्पादों की शक्ती के आधार पर चलता होगा चाइना अपने आतनकवाद की शक्ती पर चलता होगा पाकिस्तान पर दुनिया में अकेला मुलक है आपका और मेरा भारत जो आज भी अपने संस्कृती और संस्कार की शक्ती पर चलता है लगा है कि बागेश्वर धाम में खड़ा हूँ लगा है कि जंदा लोगों के बीच खड़ा हूँ और खड़ा इसलिए भी हूँ मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि अच्छे अच्छों का गुरूर ठंडा पड़ जाता है अच्छे अच्छों का गुरूर ठंडा पड़ जाता है और ये गड़ा का जंडा है जो हिंदुस्तान में गड़ जाता है हम तो ये बात कहना चाहते हैं आपके बीच और हम सिर्फ यहाँ पर गुरुदेव यहाँ पर उपस्तित है मैं आपके उपस्तिती को प्रणाम करता हूँ शास्त्री जी भी आने वाले हैं ये केवल हमारे गुरु नहीं है आप हमारे गुरु नहीं है आप हमारे गुरु होने के साथ साथ हमारे राष्ट का गुरूर भी है जो वहाँ पर भी बैठे हैं बड़ी बात दाना वाँ बड़ी बात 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 बातन करना चाहता हूँ आपके बीच आई थी एक मूवी अभी पठान मुझे पठान से कोई लेना देना नहीं कि उस लड़की ने क्या पैन रखा है क्या नहीं पैन रखा है हमें इस बात से लेना देना नहीं है कि उसने भगवा रंग ये भगवा रंग पहने हुए रिशी मुनी मेरे समक्ष बैठे हैं कुछ वहाँ पर बैठे हैं वो वहाँ पर बैठे हैं तो लगता है कि विंध्याचल की चोटी पर बैठ कर तपस्वी तपस्या कर रहे हो मैं आपकी उपस्थिती को प्रणाम करता हूँ मैं निवेदन सिर्फ ये करना चाहता हूँ मेरी चोटी पंक्ती पर केबल वे लोग तालियां बजाएं जो इस राष्ट में मेरे साथ में खड़े हैं और इस विचार धारा के साथ खड़े हैं बिकनी पहनती है केसरिया रंग की भगवा रंग की उसने क्या कहा उसने क्या पहना है इससे कोई तकलीफ नहीं लेकिन उसने जब भगवा को बेशर्म रंग कहा तो इस फिल्म इंडस्ट्री को चार पंक्तियां शोक चारन इस मंच पर खड़े होकर इसलिए कह देना चाहता है कि ये वो मंच है जिसकी आवास पूरी दुनिया में जाती है पूरे देश में जाती है और मैं कसम देता हूँ आपको अगर आपके रंगटे खड़े नहों इस हिंदुत्व पर आपको यदी अभिमान नहों तो फिर एक ताली नहीं या फिर दौनों हात उपर उठा कर इन बॉली वुड के नचनियों को और दलालों को बताना कि बागिश पर धाम में जो पागल बैठे हैं उनके पागलपन से बड़ा पागलपन तुम्हारे में नहीं है जिन्नावाद असा प्यावाद निवेदन चार पंक्तियां सुना रहा हूँ रोक के रखे मेरी माता बहने या आर्केस्ट्रा वाली नहीं हमको कविता वाली तालियां देना चोथ ही लाइन सुनने के बाद सुनिये गाने वेदन करना चाहता हूँ कि रिगवेद सामवेद यही तो यह जूरवेद यही अर्थवान सा धर्व वाला रंग है तो सूरज हो संत या अनंत शुन्य ब्रह्म पंथ सर्व तत्व में समाया सर्व वाला रंग है सर्व तत्व में समाया सर्व वाला रंग है तो राम कृष्ण का जन होली हो दिवालिया की राम कृष्ण का जनम होली हो दिवालिया की गेश्राम खृस्म का जनम में शकति की आराधना कि पर्वेवाला रंग है और बॉलीवूड के दलालों को जाकर केह देना शर्म वाला नहीं यह गर्वेवाला रंग है खलाइग मुज्जान लग नहीं रहे हैं भी मुझे जन्डवाद डाना वाहно बाला नहीं यहिए गर्ब बाला रंग है शर्म बाला नहीं यह है गर्ब बाला रंग है शर्म बाला नहीं और बुंदेल खंड में खड़ा हूँ यहाँ पर लड़का बंसवर के महराश्ची निकलता है तो उसकी उपमा दी जाती है कि सलमान खान लग रहा है बले लड़का शादी शुदा हो उनकी हो नहीं रही है कैटरीना कैफ लग रही हो लड़कियों को कहा जाता है दो सूरते नजर आती है देश के युवा में और युवतियों में और उन सूरतों के प्रती आदर्श हो प्रेम हो उर्जा हो तो उस उरजा को इस मैदान में और पांडाल में लहराते हुए देखना चाहता मुझे क्या नजार आता इस देश की युवाओं में कि प्रणशाली प्रष्ट पर लिखी है प्रथाएं सारी कोशिकाएं क्रांती की कहानी बोलती रही जो थी पंक्ती में अगर उस पात्र के प्रति शद्धा हो तो यह आसमान गूच जाए उसके शद्धा से कि प्रणशाली प्रष्ट पर लिखी है प्रथाएं सारी कोशिकाएं क्रांती की कहानी बोलती रही कभी राना बोले यहां कभी शिवा बोले यहां कभी हाडी रानी की निशानी बोलती रही तो सारे सत्ते बादी जब हो गए निलाम यहां सत्ता के विरोध में जवानी बोलती रही और बेटों में भगत सिंग गूस्ता रहा है और बेटियों में जासी वाली जानी बोल दी रही आस्मान में हाथ उठा कर तालियों के गड़गडा हट हमारी इन संचेतनाओं के लिए हो मारश्री एक प्रकाश भाई साहब एक यूनिवरसिटी है दिल्ली में वहाँ पर स्वामी विवेका नंद की मूरती बनी उस मूरती को तोड़ दिया कुछ सिर्फिरों ने ये दर्बार है जहां पर खड़े होकर ये बात कहना चाहता हूं बड़े गर्व से बड़ी खुद्दारी से बड़ी हिम्मत से और बड़े घुरूर से ये बात कहना चाहता हूं विवेका नंद की मूरती को जब उन बत्तमीजों ने तोड़ा तब आपका कलमकार यहां पर खड़ी होकर सिर्फ एक बात कहता है कि मुझे गर्व है यह कहने में कि मेरा हीरो वो नहीं है जो किरन को बोलते वक्त तीन बार हकलाता है मेरा हीरो वो भी नहीं है जो किसी समंदर के तटबंद पर खड़ा होकर किसी अदनंगी लड़की के साथ ठुमके लगाता हुआ नजर आता है औरे मेरा हीरो तो आज भी वो विवे का नंद है जो शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में खड़े होकर जब ये बात कहता है कि प्रिये अमेरीका वासी भाईयों और बहनों तो अमेरीका वालों के कान खड़े हो जाते है स्वामी विवे का नंद अपना भाषन देकर उस भवन से बाहर निकल रहे थे शिकागो से एक खुबसूरत अंग्रे जीवती आती है ये रिशी परंपरा क्या है शायद सारे हाथ इन रिशियों के लिए उठ जाएं उस विवे कानंद के लिए उठ जाएं जब विवे कानंद निकल रहे थे तो ये खुबसूरत अंग्रे जीवती आती है और आकर ये कहती है कि आप जैसा तेजस्वी पुत्र प्राप्त करना चाती हूं उससे विवाह कर लीजिये तो स्वामी जी ने अपने हाथ जोड़े और कहा कि मा तु मुझे ही अपना बेटा क्यों नहीं मान ले उस विवे कानंद की मूर्ती को तोड़ा चार पंक्तियां आपका कलमकार खड़े होकर बात करना चाता है कि प्रत्म संबोधन प्रणाम विश्व भावना को प्रग्या की प्रताओं में विवे कानंद जिन्दा है एक जहरी लज्जों का कर क्या लेगा हमारा राष्ट की हवाओं में विवे कानंद जिन्दा है तो काफिला का पुतो का करेगा क्रूर कर्म पर माओं की दुआओं में विवे का नंद जिन्दा है और दस बीस गुंडों का ये दल क्या करेगा जब करोडो युवाओं में विवे का नंद जिन्दा है करोडो युवाओं में आभार कुछ कहने की जरूरत नहीं पड़ रहे अच्छा समझाया चार पंक्तियां बहुत क्रोध से कहता हूँ और पहुंच जाओं तो फिर संभालियेगा मेरी इस क्रोध को मैं बाला जी के दर्बार में खड़ा हूँ कि वी बादों की धारा में आवारा बन बहते हो धारा को संभाल ले वो कूल भी नहीं हो तुम आदनियां बैठिये बैंजी विराजित हो कि वी बादों की धारा में आवारा बन बहते हो धारा को संभाल ले वो कूल भी नहीं हो तुम तो खुद को त्रिशूल बस खुद मानते ही रहो सच यह तूटा हूँ अशूल भी नहीं हो तुम तो जाने कि समध वाली गंद में भरे हुए हो भारती की बगिया के फूल भी नहीं हो तुम तो मूरती को तोड़ कर इतराने वालों सुनो स्वामी जी की जूतियों की धूल भी नहीं हो तुम तालियों की ज्यादा की उम्मीद पाल बैठा हूँ बागेश्वर धाम के जवाब दिया वागेश्वर के भगतों सनातन के रक्षकों अगर अनुमती हो और आप आदेश दें तो मैं आज उस शद्धा पर एक कविता करना चाहता हूँ जो महाराष्ट से निकलती है आफताब नाम की एक लड़के के साथ और दिल्ली के जंगलों में 35 टुकडों में कटी हुई मिलती है अगर इस विशे पर कविता होनी चाहिए तो फिर छोटी मोटी नहीं तालियों का एक ऐसा अंबार यहां पर लग जाए एक ऐसी अनुमती मुझे मिल जाए कि फिर मैं कविता कर सकूँ कविता मैं नहीं शुरू करूंगा इन छे पंक्तियों में बागेश्वर प्रारम उताए मैं सुना रहा हूँ मेरा संकेत पहुँच जाए तो फिर मुझे शुरू कर दीजेगा मैं कविता की छे पंक्तियां रिशियों के चरणों में समर्पित करता हूँ मैंने अपनी कविताएं कभी हर किसी के चरणों में समर्पित नहीं की है लेकि चरणों में पूरा हिंदुस्तान जुक जाता हो उन चरणों से बड़ी मेरी कविता नहीं हो सकती मैं आपके चरणों मैं अपने कविता चड़ा रहा हूं सुनाता हूं सुनियगा आपके उच्छा को प्रणाम है आप थोड़ा ऊपर की तरफ है रिश्वर के आप थोड़ा नस्दीक है अपना ख्याल रखियेगा वरना थोड़ी देर में उससे साक्षादकार भी हो सकता है आ आप ख्याल रखियेगा आपना मैं प्रारम्ब कर रहा हूं सुनाता हूं सुनियगा प्रारम्ब करता हूं कि नई फसल के नए जोश के इंकलाब पर बोलूंगा छटवी पंक्ति में आप शुरू करेंगे कविता मुझे हिम्मत की जरूरत तो नहीं है लेकिन मैं आप लोग हर सवाल के हर जवाब पर बोलूंगा मैं आयाशी करने वाले हर नवाब पर बोलूंगा मैं आयाशी करने वाले हर नवाब पर बोलूंगा तुम अच्छे को अच्छा बोलो मैं खराब पर बोलूंगा मुझको कांटों से लड़ना है क्या गुलाब पर बोलूंगा मैं ही श मैं ही शद्धा के हत्यारे आफ़ता पर बोलूँगा समझ जाएं तो फिर मुझे आशिरवात दीजिएगा खंजर से 35 टुकड़े उस बेटी के किये गये तब निवेदन करना चाहता हूँ कि खासत तोर पर गाता हूँ इस तोर बनाया है किसने खासत तोर पर गाता हूँ इस तStill बनाया है किसने भारत का कानून कहो कंजोर बनाया है किसने तहरीले नागों का फन हिंदोस्तान की चाती पर सरे आम खंजर चलता है सम्विधान की चाती पर शुक्रिया बागेश्वर्धाम आभार आपका सरे आम खंजर चलता है सम्विधान की चाती पर सरे आम खंजर चलता है समविधान की इच्छाती पर घर से निकलते वक्त शद्धा ने ट्वीट किया अपने माता पिता को उसके पिता ने कहा बेटी विधर्मी के साथ क्यों जा रही हो तो मैरी शादी हम कर देंगे किसी अच्छी जगा कर देंगे तो उसने कहा कि मैं बालिग हो चुकी हूँ मैं अठारे साल की हो चुकी हूँ मैं अपना जीवन साथ ही चुन सकती हूँ मेरे सामने बैठी हुए यूआ पीडी को एक बात कहना चाहता हूँ मेरे सामने बैठी हुए यूआ पीडी को एक बात कहना चाहता हूँ बात संभालना, जोश के साथ, होश में मेरे बात, मेरे दोस्ते न संभाल लेना, ये जो बत्तमीज प्यूरी है, कई लांचन लगे इस पर, बेशक तुम्हें अपनी, उसने कहा कि मुझे अपनी जिन्दगी के फैस्ले लेने का हक है, बात करना चाहता हूँ बेश्क तुम्हें अपनी जन्दगी के फैसले लेने का ह estar लेकिन तुमारी जन्दगी के सबसे बहतरी इन फैसला वो ले सकते हैं जिन्होंने तुमको पैदा किया है और बढ़ा किया है आदमोदादा वा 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 जिंदा बात चुंदा वाच्या संदेश जयावा चली गई 35 चुकडों में कटी हुई मिलती है कविता में आज मैं कोई कविता करने नहीं आया हूँ बागेश्वरधाम में मैं जब रास्ते में सोचता हुआ आ रहा था कि क्या चड़ाऊं बाबा के चरणों में तो ये पंग्तियां है ये छे पंग्तियां जो मैं स्पीड ही को चड़ाना चाता हूँ यन युवाओं को दे कर जाना चाता हूँ ताकि मेरी एक भी बहन अगर इन केसर या राहों से उनहरी पगडंडियों की तरफ जा रही हो तो वो लाट करके आ जाएं और शोवचारण ये बात कहना चाता है या खड़े होकर और हिम्मत के साथ संभालना मुझे डरे हुए लोगों की जरूरत नहीं है मुझे उन लोगों की जरूरत है जो जान हथिली में लेकर चला करते हैं ऐसे लोगों को कविता सुनाने के लिए आया सुना रहा हूँ कि स्वर्ग छोड़ती परियों को फिर वैसी जगे नहीं मिलती दूसरी पंक्ती में आप समझ जाएंगे अशो क्या कह रहा है कि स्वर्ग छोड़ती परियों को फिर वैसी जगे नहीं मिलती घर छोड़ा उसने आफताब के लिए जिन्दगी में अंधेरा हो गया स्वर्ग छोड़ती परियों को फिर वैसी जगे नहीं मिलती स्वर्ग छोड़ती परियों को फिर वैसी जगे नहीं मिलती जो घर को छोड़े उनको घर जैसी जगे नहीं मिलती जो घर आभार बागे श्वर आप समझते हैं कविता मुझे धन्य कर दिया आपने कविता सुन कर स्वर्ग छोड़ती परियों को फिर वैसी जगे नहीं मिलती जो घर को छोड़े उनको घर जैसी जगे नहीं मिलती मरियादा की रेखासे जब पारचरण हो जाता है अंतिम पंक्ती में या तो एक हाथ ना हो एक ताली ना हो इस मैदान में या फिर जगे हुए हर व्यक्ति का हर हाथ आसमान में होगा मैं चार पंक्तियों में कांदूलन यहां पर खड़ा करके जाना चाता हूँ किस वर्ग छोड़ती परियों को फिर वैसी जगे नहीं मिलती जो घर को छोड़ें उनको घर जैसी जगे नहीं मिलती मरियादा की रेखा से जब पार चरन हो जाता है पंचवटी से तब सीता का मान हरन हो जाता है पंचवटी से तब सीता का मान हरन हो जाता है नीड छोड़ कर पंची के बच्चे यूँ ही अकुलाते है या तो एक ताली नई आ रहाथ आसमान में होगा ये दो पंक्तियां कहना चाहता हूँ पंक्तियां निवेदन करना चाहता हूँ पंचवटी से तब सीता का मान हरन हो जाता है नीड छोड़ कर पंची के बच्चे यूँ ही अकुलाते है पेड छोडने वाले फल्चाकू से काटे जाते है या कविता हो रही है इक वार कविता के लिए तालिया होनी चाहिए आपकी अच्छा लगा हो तो जड़ा दौनों हाथ आसमयान में उठा कर तालियों के गरगरा हट करके बताएं के अशोक ने पड़ा मेरी माताएं बहने खड़ी हो गई मुझे अच्छा लगा इस बात पर अभी मैं राजस्थान में कहीं कविता सुना रहा था तो हजारों का जन्समूं खड़ा हो गया था लेकिन जिस बाला जी के चर्णों में हम विराजित हैं यहाँ पर अगर माताएं बहनों ने खड़े होकर आशिरवात दे दिया है तो मैं सोचता हूँ कि इन केसर या राहों से कोई भी बेटी हरी पकड़ंडियों के तरफ में बिचाए निवेदित कर रहा हूँ आपको शुक्रिया बहना विराजित हो आप आभार आपका अच्छा लगा अच्छा लगा बैठ जाएं आप बैठ जाएं बैठ कर आशिरवात दे मुझे ये दोनों बेटियां जो जा रहे हूँ तुरंत पकड़ कर बिठा लो क्योंकि ये जो दो छंद सुनाने मुझे इन दोनों को सुनाने किस वर्ग छोड़ती परियों को साहब बहुत होसले के साथ कहराऊ महराश्री आपके चरणों मैं जो पंक्तियां चड़ाने के लिए लाया हूँ मैं चड़ा देता हूँ हम भी ये चाहेंगे की सदभाव हमारा बना रहे हिंदु मुसल्मान कभी किया नहीं मैंने जरूरत भी नहीं है इस देश में हिंदु मुसल्मान करने की लेकिन जो कहना चाहता हूँ उस पर निर्भीक लोगों का निर्भीक समर्थन चाहता हूँ कबता का अंदॉलन और बड़ा करना चाहता हूँ हम भी ये चाहिंगे की सदभाव हमारा बना रहे हम भी ये चाहिंगे की सदभाव हमारा बना रहे गले लगाती बाँँ का फैलाव हमारा बना रहे सम्विधान का पद्दे करके मान दिया अंसारी को राष्टपती अब्दुलकलाम एटम के प्रबल पुजारी को इन मंचों पर हम हमीद के बलिदानों को गाते हैं अश्वाक उल्ला के चर्णों में अपना शीष चुकाते हैं पर ये प्रेम जाल डाले से याद नहीं तो फिर क्या है पर ये प्रेम जाल डाले इन छे पंक्तियों पर मैं जानता हूं कि क्या होगा इसलिए मुझे कहने की कोई जरूरत नहीं मंच का अश्यरवाद मुझे मिल रहा है आपका मिल रहा है ये छे पंक्तियां पढ़ना चाहता हूं बहुत होसले के साथ सुना रहा हूं सुन लीजिएगा निवेदन करना चाहता हूं संविधान का पदे करके मान दिया अंसारी को इन मंचों पर हम हमीद के बलिदानों को गाते हैं अश्वाक उल्ला के चरनों में अपना शीष चुकाते हैं पर ये प्रेम जाल डाले सयाद नहीं तो फिर क्या है खून सना ये खन्जर मुर्दा बाद नहीं तो फिर क्या है इस्ट सूलियों पर टांगे जलाद नहीं तो फिर क्या है बेटी के टुकडे टुकडे ने चीक चीक कर यही कहा तुम ही बोलो की ये लवजे हाद नहीं तो फिर क्या है कर दो व्यूह का अपने लग जाए अंतिम पंक्तियां सुना रहा हूं बाला जी के दरबार में सुना रहा हूं और अंतिम पंक्तियों में एक फैसला पढ़ना चाहता हूं वो तिहार में बैठा हुआ बिर्यानियां खा रहा है हम यहां पर खड़े होकर कविता पढ़ रहे है अंतिम पंक्तियां कविता कि सुना रहा हूँ 35 टुक्रों में उस बेटी को उसने काट के फैका सुना रहा हूँ सुन लीजिएगा और मैं जानता हूँ मैं फिर निवेदित कर दूँ या तो एक भी ताली ना हो मैदान में या फिर हर एक हाथ हो आसमान में मैं निवेदन करना चाहता हूँ अंतिम पंक्तियां कविता कि फैसला पसंद आये आपको तो समर्थन कीजिएगा अशोक चारण पढ़ रहा है आपके भी सुन लीजिएगा उठो वीर कुछ ऐसा कर दो व्यूह कापने लग जाए निरने सुनकर हत्यारे की रूह कापने लग जाए आहें भरने बालों अपनी सासों में तूफान भरो उसे सौप दो जनता को और खुले आम ऐलान करो जैसे उसने काटा उसको वैसे ही काटा जाए हत्यारे को भी उतने ही टुकडों में बाटा जाए इतनी कमजोर तालिया नहीं पीछे तक समर्थन की तालिया होनी चाहिए चलिए इस कारकरम को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं वैसे दूसरा दोर करा देंगे रुख जाओं बहने कुछ खड़ी हुई है वैसे कुछ लोग खड़े हो कभी आनंद कविता का खड़े होकर नहीं आता मैं निवेतन करना चाहता हूं जो लोग खड़े हुऊं वो बैढ़ जा मैं इस करम को आगे बढ़ाता हूं दादा ने हो सुरेष्ट कविता पड़ी निश्चुत रूप से एक बाद जोड़दार तालियां दादा के संबान में होनी चाहिए दादा ने बेटियों की बात कही निश्चुत रूप से जो अभी पहला कांड हुआ था उसी की सजा नहीं मिल पाई थी कि अभी कल परसों ये को और कांड हो गया कुछ मेरी बेहने बैश्च बैठी हुई है यहां मैंने कभी लिखाता मंच का विश्च ध्यान चाहता हूं कुआ आगे मिला तुमको तो पीछे खाई निकलेगी कुआ आगे मिला तुमको तो पीछे खाई निकलेगी करो संगर्स तो कीमत भी पाई पाई निकलेगी रखो तुम होसला थोड़ा रखो थोड़ी समझदारी तुमी बहिनों में से कोई तो लचमी बाई निकलेगी आईए इस किरम को आगे बढ़ाता हूँ मैं हमारे बीच में एक बहुत अदभुत गीतकार जिन्होंने राम के उपर बहुत अच्छा वयनन किया है राम के उपर बहुत अदभुत गीत हुआ करते हैं उनके निश्चित रूप से आप जब उनको सनेंगे तो आपके हिर्दे में उतर जाएंगे ये कैसे अदभुत कभी हमारे बीच में है माहिल्यवाई की नगरी से हमारे बीच में इंदोर की धरती से डादा अमन अच्छर जी की उपस्ति होती है जो अपनी कभिताओं के अच्छरों की बरसात आज आप सभी के बीच में करेंगे आए हैं तो काटेंगे एक रात तुम्हारी बस्ति में चाहोगे तो कर लेंगे दो बात तुम्हारी बस्ति में मन के सूने आंगन में गर आज घटा पंचाओगे तो कर देंगे हम गीतों की बरसात तुम्हारी बस्ति में एक बाद जोरदार तालियों की गरगरार से आमनतित करें बड़े भाई अमन अक्षर जी इंदौर जै श्री राम आप सभी को बहुत प्रणाम करता हूँ महराज जी की चंड़ों में प्रणाम करता हूँ और हम सब की इच्छा तो ये थी कि महराज जी के सामने कवीदा पाट करते लेकिन उन तक हमारी वानी लाओड स्पिकर के माध्यम से पहुँच रही होगी देखिए एक बात मैं बैठे बैठे सोच रहा था जब हम बागेश और धाम पर आए एक बात अगर आप समर्थन करें तो मुझे बताईएगा अपनी तालियों से कि महराज श्री धिरेन क्रिश्न शास्त्री जी एक व्यक्तित से व्यक्तित तो बनने की यात्रा है जिनका जादू ऐसा चलता है कि पूरे देश इतनी संख्या में लोग बिना किसी रहवास की खान पान की चिंता किये सिर्फ सनातन धर्म और उनके सम्मान में बागेश और धाम में आये हैं एक बार उनके सम्मान में दोड़दार तालिया आप लोगों की होनी चाहिए जो जादू पिछले कुछ सालों कुछ महीनों में महराज जी ने दिखाया है पूरी दुनिया को सनातन की शक्ती की और उसको समर्थन करने वाले लोगों की शक्ती पूरी दुनिया को दिखाई है मैं चार पंक्तियों से शुरू होता हूँ जितने लोग जागरत अवस्ता में है उनकी चेतना को बुलाता हूँ, पुकारता हूँ हम जिस मिट्टी के लोग है यह भारत की मिट्टी पूरी दुनिया में ऐसी मिट्टी कही नहीं है जो जलवाईू, जो मौसम इश्वर ने हमको दिये है, जो शक्ती हमें दिये है, वो पूरी दुनिया में किसी देश में नहीं है मैं चार पंग्तियों से शुरू होता हूँ, चौती पंग्ति अगर आप तक पहुँच जाए, तो मुझे शुरू करिएगा, मैं आपके सामने रखता हूँ कभी व्यवहार अपना ये, कभी रूखा नहीं रखती अगर एक पल भी आपने किसानी करते हुए या खेतों को लहलाते देखा हो, तो मेरी चौती पंग्ति का समर्थन पूरा सदन करेगा कभी व्यवहार अपना ये है, कभी रूखा नहीं रखती भले तन सूखता जाए, ये मन सूखा नहीं रखती यहां दुनिया में कितने है जो रोटी छीनने वाले यहां दुनिया में कितने हैं जो रोटी छीनने वाले ये धरती मां हमें लेकिन कभी भूखा नहीं रखती सब लोग दीरे दीरे विश्राम के स्थिति में जितने लोग हैं जितने तक बात पहुंचे तो ऐसे ही समर्थन बढ़ाईएगा मैं इस धरती की बात कर रहा था इस मिट्टी की बात कर रहा था सनातन की परिवार की और संस्कार की शक्ति ये है कि जिस देश ने पूरी दुनिया में कोरोना को भीजा आज उसी अपनी खोदी हुई खाई में वापस गिर गया है सबसे अधिक कोरोना इस समय चाइना में है और कोरोना के बाद रूस और युक्रेन ने महायुद्ध देखा लेकिन ये परिवार की शक्ति है आप माताओ बहनों की शक्ति है कि हमारा देश सबसे पहले कोरोना पर विजय प्राफ्त कर अपने उस सवों की तरफ लोटा है ये गर्वागर महसूस करें चौथी पंक्ति पर तो मैं चार पंक्तियां हूँ और सौपता हूँ हमारी गीता में कहा गया है कि जिन-जिन चीजों में प्राण है सब का संभान करना चाहिए एक तरफ पुरी दुनिया और एक तरफ हमारा दर्शन और ये चार पंक्ति हमने क्या किया कि हर एक कंद का मान राखा है हर एक कंद का मान राखा है सब को एक ही समान राखा है तुमसे इंसान भी नहीं संभले हमने चीटी का ध्यान राखा है मात्र शक्ति यहाँ पर बैठी हैं माईशर तिवारी कई कहते हैं कि एक तुम्हारा होना क्या से क्या कर देता है बेजुबान छथ दिवारों को घर कर देता है चार पंक्तिया इस परिवार और मात्र शक्ति के नाम पढ़ता हूँ हमने क्या दुनिया को दिखाया मैं एक्षमा चाहता हूँ मेरे अनुज अमन अक्षर बहुत बढ़िया कावेपाट कर रहे हैं लेकिन आप से एक अन्रोध करना चाहता हूँ मैं ये जो बीच में उठने की परंपरा है ये कभी संभेलन की परंपरा नहीं है मुझे लगता है कि जो संचालन जब संचालन कर रहते हैं उस समय अगर कभी बहुत आवश्यक कार है थोड़ी देर और हम आपके बीच हैं हजारों किलोमेटर की दूरी यात्रत तेह करके हम आपके बीच में आए हैं आप भी दूर दूर से आए हैं थोड़ी देर और कभी संभिलन में आप रहेंगे तो अच्छा लगेगा बीच में उट कर नहीं जाएं बहुत बहुत धन्यवाद एक बार जोड़दार तालियों से पुन है आमन्तित कीजिएगा भाई अमर अच्छा सागत भया आप लोग पूरे दिन से हैं यहाँ पर माराज जी के एक दर्चन के लिए आप लोग किलो मीटर की किलो मीटर की यात्रा करके यहाँ आए हैं मैं जो बात कह रहा था उसे और बढ़ाता हूँ आपकी चेतना को बुलाता हूँ सुनिएगा सागत भया के हमने क्या किया दुनिया को क्या दिखाया हमारे रिष्टे क्या बताते हैं के रोज तुलसी को जल चड़ाते हैं रोज तुलसी को जल चड़ाते हैं द्वार पर दीप एक जलाते हैं के हम तो पत्थर के हैं इन मकानों को अपने रिष्टों से घर बनाते हैं और आईए चूंकि समय बहुत कम है बहुत लोग विश्राम के स्थिति में हैं और अब दो महिनी कभी हमारे भी शेष हैं दादा प्रकाश पटिविया भी कावे पाट करेंगे तीन कभी महिनी शेष हैं मैं भगवान राम पर अपनी एक मिशेज रचना के लिए इस जगह पर आया हूँ मैंने पिछले चार-पांच वर्षों में कभी सम्मेरन के जितनी भी यात्राएं की भगवान राम की क्रपा से जो गीत मेरे हिस्से आया है वो सुनाने के लिए आपको आया हूँ महराज श्री तक भी मेरी वार्णी पहुँच रही होगी महराज जी आप सामने बैठे हैं सारे संत प्रवर सामने बैठे हैं अगर आप ये चार पंगतियां सुनकर मुझे अनुमती देंगे बगवान राम के गीत को शुरू करने की तो चार पंगतियां रखता हूँ के ना कोई काम लेने आए हैं ना कोई दाम लेने आए हैं अपके पास हम इतनी दूरी से राम का नाम लेने आए हैं आईए राम का नाम लेते हैं जितने लोग भी इस समय कभी सम्मिलन को ध्यान चे सुन रहे हैं आपको मैं याद नहीं रहूँगा मेरी कोई बात याद नहीं रहेगी लेकिन जो गीत मैं आपके सामने पढ़ना चाहरा हूँ इसकी कुछ पंक्तियां आपके साथ रह जाएंगे ऐसा विश्वास दिलाता हूँ मैं गीत प्रारम करता हूँ सुनिएगा माराज जी अनुमती चाहता हूँ के सारा जग है प्रेरणा पास साथ मिनट अब बाकी चीज़े छोड़ दीजे आप एक बार तालियां बजाईए जितने लोग का ध्यान मेरी तरब है मैं आपको अपना सर्वस्यज दे कर जाता हूँ आप लोग अपना प्रतिसाथ दीजेगा सुनिए के सारा जग है प्रेरणा प्रभाव सिर्फ राम है बागेश्वर धाम से बहतर जगा इस गीत को पढ़ने के लिए मुझे नहीं मिल सकते के सारा जग है प्रेरणा प्रभाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहत है भाव सिर्फ राम है मैं गीत प्रारम करता हूँ पहला बन सौपता हूँ आपकी तालिया समय पर बजाईएगा आपको अपना सरवसेज दे कर जाऊँगा विश्वास दिलाता हूँ हमारे भगवान राम जिनके सामने एक तरब राज सिंगासन था और एक तरब माता कैकई के वचनों में बना हुआ वनवास हमारे भगवान राज सिंगासन को छोड़ देते हैं वनवास को चुन लेते हैं ये चार पंक्तियां सौपता हूँ एक एक पंक्ति पर आपका ध्यान चाहता है सागत भईया सुनिएगा के हमारे भगवान राज सिंगासन को क्यों त्यागते हैं और वनवास क्यों चुनते सुनिएगा के काम ना आत्याग पुन्य काम की तलाश में राम बन क्यों गए के राज पाठ त्याग पुन्य काम की तलाश में तिर्थ खुद बटक रहे थे धाम की तलाश में तिर्थ खुद बटक रहे थे धाम की तलाश में ना तो दाम ना किसी ही नाम की तलाश में राम वन गए थे अपने राम की तलाश में आपकी तानिया अभी में कमजोर है वाह अदुबत पढ़ना दादा वाह राम बन गए थे अपने राम की तलाश में आप में ही आपका माराज जी ने इतनी कम उम्र में पूरी दुनिया में अपना नाम किया बाला जी माराज की क्रपा से राम आपको क्या सिखाते हैं के आप में ही आपका जुनाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहुत है भाव सिर्फ राम है एक बंद और सौबता हूं एक बार फित्र मात्र शक्ति को संबोदित करता हूं अपनी आस्था की शक्ति से हमारी भारती माएं माता कहकई का नाम आया पिछले बंद में आप सबने अभी तक माता कैकई के बारे में सिब लकारात्मक बाते सुनी होगी धर्म के सबसे बड़े मंच पर खड़े होकर हिंदी का सबसे छोटा बेटा माता कैकई का एक सकारात्मक पक्ष पढ़ना चाहता है अगर चौती पंक्ति का समर्थन करें तो मुझे बताईएगा भगवान राम को अब शक्ति के और बल के साथ कोई वनवास नहीं बेश सकता था पूरी दुनिया में उस समय माता कैकई ने क्या उपकार किया अगर एक अच्छी बात माता कैकई की बतादू आपको तो मुझे बताईएगा के कितनी ही पहेलियों को वहीं विराम मिल गए मोह के प्रपंच को वचन के नाम मिल गए एक हासे राम की सो प्रणाम मिल गए कैकई की कामना से जग को राम कि कह कही की कामना से जग को राम मिल गए आपका बहुत आभार जिसमन से आप लोगी जीत को सुन रहे हैं एक दस्य और खीषता हूँ मैं संबोधित करता हूँ अगर यहाँ पर कोई निशाद जाती से हो तो वर्तमान विवस्थाएं कैसी हैं मैं कहना नहीं चाहता लेकिन हमारे भगवान के युग में निशाद राज केवट कैसे हमर हुए कि उनकी महिमा आज तक गाई जा रही है एक द्रश्च आपके सामने खीषता हूँ एक काम किया निशाद राज केवट में चार पंक्तियां और सौपता हूँ आपकी उर्जाब ऐसे ही मांगता हूँ द्रश्च देखिएगा एक काम किया निशाद राज केवट में के राम जी को कर सवार जनम सवार ले गए जब नदी की धार में जगत की धार ले गए जब नदी की धार में जगत की धार ले गए यू निशाद साथ में कथा का सार ले गए उनको पार ले गए जो सब को पार ले गए जो सब को पार ले गए बारा जी महराज की क्रपा इस प्रांगन पर है बागेश्वर राम यहां पर मैं खड़ा हूं मैं हनुमान जी और राम बगवान दोनों को एक साथ याद करता हूं चार पंक्तिया और सुनाता हूं है बगवान राम के लिए कहा जाता है कि उनका जन्मा रावन के संगहार के लिए हुआ था मैं बहुत छोटा हूं ये बात कहने के लिए लेकिन राम जैसे व्यक्तित्व के लिए यह बात बहुत छोटा उनके व्यक्तित्व का अंग है रावन को अगर मारना होता तो हनुमान जी मार देते जामवन जी मार देते इतने सिर्फ इतने छोटे काम के लिए भगवान धर्दी पर नहीं आए चार पंक्ति पढ़ता हूं राम का होना क्यों जरूरी है आपका समर्थन पहले स्याधिक मिलेगा ऐसा विच्वास है भाराजी सौपता हूं सुनिएगा के नयन तक ते थे जो रस्ताहा वहां आना जरूरी था आपका भी ध्यान जाता हूं भया यह बात्चीत बन कर दो यार आप लोग लगातार कुछ सौपताहूं सुनिएगा भगवान राम का प्रयोजन अगर और बड़ा लग जाए मेरी बात पहुच जाए तो बताईए के नयन तक ते थे जो रस्ताहा वहां आना जरूरी था कहीं लंबी प्रतीक्षा काहा सुफल पाना जरूरी था वहां रावन को हनुमत ही अकेले मार सकते थे मगर शबरी के घर तो राम का जाना जरूरी था मगर शबरी जाना जरूरी था मगर शबरी और ऐसा व्यक्तित्व जिसने कई प्रयोजन साधे एक जीवन में राम के जैसा कौन उधारन हुआ दुनिया में पढ़ता हूं चौथी पंक्ति का समर्थन मांगता हूं राम का व्यक्तित्व पढ़ता हूं के ढाल में ढले समय की शष्ट में ढले सदा सूर्य थे मगर वो सरल दीप से जले सदा सूर्य थे मगर वो सरल दीप से जले सदा ताप में तपे स्वयम की स्वर्न से गले सदा राम ऐसा पत थे जिस पे राम ही चले सदा दुख में भी अभाव का बस दो मिनट और मांगता हूं मैं अभी तक अपनी गीत की कलाकारी महराज जी आपके सामने रख रहा था मैं गीत का प्रान पक्षा आपके सामने रखता हूं मैंने कहा कि भगवान राम मनिश योनी में जन्म लेते हैं पूरे जीवन भर क्या करते रहे और माता जानकी का जीवन एक तरफ हमारे भगवान का एक तरफ मैं अपना मन निकाल कर रखता हूं सुनिएगा के रिन थे जो मनुश्यता के वो उतारते रहे जन को तारते रहे तो मन को मारते रहे जन को तारते रहे तो, मन को मारते रहे, एक भरी सदी का दोशे, खुद पे धारते रहे, जान की तो जीत गए, राम हारते रहे और भगवान राम कितने महान, जिनोंने अपनी प्रजा का पूरा ध्यान रखा, लेकिन एक शिकायत, पूरी प्रजा को अपने भगवान से रही जब ताना जी महाराज ने सिंगगड़ का किला जीता, और जब वो वीर गती को प्राप्त हुए, तो छटरपती सिवाजी महाराज ने कहा, कि गड़ आला पर सिंग गेला, कि गड़ तो आगया, लेकिन मेरा शेर चला गया, ये बिड़मना राम राज के साथ जोड़ते हु वो जो आस दे गए थे वो ही सांस ले गए राम राज की ही आस में दिये जले गए राम राज आ गया तो राम ही चले गए माता जानकी की प्रतिनीदी माता यहाँ पर है एक आरोप हमारे भगवान पर लगता है वामपंती लगाते है जिन लोगों ने बागेश और धाम पर सवाल उठाए उन्ही के पूरवज ये बात कहते आए है वो राम का एक तरफ अस्तित्व लकारते हैं और सीता जी के सोशन को इंगित करते हैं दोनों और विरोदाबाद उनके साथ हैं एक आरोप हमारे भगवान पर लगा लेकर इस प्रत्वी से जाते हैं ये दो प्रसंग और उन सारे आरोपों का जवाज आज बागेश और धाम के मंच से देने का प्रयास करता हूँ मेरे जीवन के लिए की सर्वसेश चार पंक्तियां मेरे गीत का मर्म आपके सामने विदाई की तालिया चौती पंक्ति पर मांगता हूँ सुनिये के जग की सब पहेलियों का जब की सब पहेलियों का दे कैसा हल गए लोक के जो प्रश्न थे वो शोक में बदल गए लोक के जो प्रश्न थे वो शोक में बदल गए सिद्ध कुछ हुए ना दोश दोश सारे टल गए सीता आग में न जली राम जल में जल गए किसी ताग में न जली जान की का हर जनम बचाव सिर्फ राम है साथ गाईएगा के भाव सूचियां बहुत है सिर्फ राम है बहुत बहुत धन्यवाद मेरा निवेदन है यहां सुजीत साहनी आस्त वर्स का बच्चा है जो सिर्दार्थ नगर से आया है वो कहीं गूम हो गया है मेरा निवेदन है कि वो अपने माता पिता के पास पहुँचे और एक मिथलेस नाम से हैं मिरजापुर से चलकर यहाँ पर रुपस्तित हुए उनसे भी निवेदन करना चाहता हूँ कि वो अपने परवारी जनों तक पहुंचा है वो आप सभी को ढून रहे हैं मैं बहुत महत्पून कार के लिए खड़ा हुआ हूँ अभी जो एक एक करके हमको कवीता पाट कड़वा रहा था हमारा भाई राणा मुनी परताब सिंग मैं उसकी अगवानी में खड़ा हुआ हूँ और मुझे कहीं पंग्तियाद आती हैं कभी प्रकास पटेरिया जी लिखते हैं कि सरदार पटेल जानते थे दुखदर्द अंधेरी रातों का मैं चार पंग्तियों की भूमिका बना कर राणा मुनी परताब को माई तक लाता हूँ कि सरदार पटेल जानते थे दुखदर्द अंधेरी रातों का पर हमने मोल न समझा उस लोह पुरुस की बातों का तो जिनको तो जिनको इस भारत की पावन गोरो गरिमा से प्यार नहीं इस बीर प्रसौनी वस्था की महिमा जिनको सुईकार नहीं जिनकी आखें अब लोक सकें इस धर्ती का उतकर्ष नहीं वे चाहे किसी धर्म के हो उनका यह भारत वर्स नहीं तो गगन में आज भी उड़ता हमारा वो परिंदा है चारपंतिया राणा मुनि प्रताब सिंग माइक पर कि गगन में आज भी उड़ता हमारा वो परिंदा है समूचीब दुनिया में आज भी उस घटना की निंदा है और हजारों क्या करोडों में बसी है आत्मा उसकी भगत सिंग तब भी जिंदा था भगत सिंग अब भी जिंदा है जोड़दार तालियों के साथ स्वागत कीजिए राणा मुने प्रताप हातरस उत्तर प्रदेश भारत तो रही गया फिर तो प्रित भी भी रह गया सभी कवियों ने सभी वाणी पत्रों ने आपका खून पिया अब इस किरम में मैं हूँ थोड़ा प्रयास करूँगा मैं भी पीलू क्या खूनी पियोगे ना कर दीजे कि आप मुझे भी उसनी ही तनमयता के साथ सुनेंगे स्वागत भाई मंच पर सरद्य दादा ओजस्वी धारा के अध्वो तेवर सरद्य दादा गजन सोलंग जी की उपस्तिती है निश्चित रूप से ये मेरा स्वभाग्या उनके चरड़ों में कविपाट करने का अफसर प्राप्त हुआ है कुछ लोग निद्रा में हैं ये समझ नहीं आ रहा निद्रा है या चिर निद्रा है लेकिन उन्हें आप लोग जगाने का काम करेंगे बागेश्वर धाम सरकार की जैहो अभी उनके कानों तक अवाजी भी नहीं पहुची बागेश्वर धाम सरकार की मैं अपनी बात प्रारंब करना चाहता हूँ मेरे परचे में बहुत कुछ वाई सुसुरत ने कहा जिससे हमारी मात्र भूमी का हो अपमान ऐसा कभी कोई भी में काम करता नहीं जिससे हमारी मात्र भूमी का हो अपमान ऐसा कभी कोई भी में काम करता नहीं जिस नाम में हो उनमाद की जलक मुनी भूलकर भी में ऐसा काम करता नहीं और कटता कलुसता से दूर है हमारा घर अब अधन नबाबों जैसी साम करता नहीं और राणा महराणा का मैं बंसज हूँ इसलिए देश द्रोहियों को मैं प्रडाम करता नहीं बहुत अच्छी करा सुनना निश्चुत्रूप से आप जै जै बहुत आवार अब भारत माता को रहने दो उसके बेटे को सुन लो थोड़ी देर के लिए सुन हामणी इस देश में स्वत耹ता के प्रटीक तरंगे छंडे को जुकाने की बातें की जाती है उस तरंगे छंडे के सम्मान में ये पंग्तिया पढ़ना चाता हूँ और देखना चाता हूँ कितने हिर्द्यों में तरंग्त धर्ड़का है भारत के साभिमान आनबान का प्रतीक मंचपर दादा वल्लाम श्री वास्ताव जी क्यों पस्तिती है पंक्तिया निविदित करना चाहता हूं तरंगे जंडे के सम्मान में देखना चाहता हूं कितने हिर्दों में तरंगा धर्का करता है भारत के साविमान आनबान का प्रतीक रथ अपना कहीं भी रुकने न देंगे हम भारत के साविमान आनबान का प्रतीक रथ अपना कहीं भी रुकने न देंगे हम किनी भी बिदेसी आकर मर कारियों को अब मीर जा भरों के यहां लुकने न देंगे हम लखाने सा अनुराग, मिधिले से साबिराग, त्याग महा भागियों का चुकने ना देंगे हम और चाहे कितना भी कोई कर ले परियास किंतू, अपना तेरंगा कभी चुकने ना देंगे हम बहुत बढ़िया बाई, बहुत बढ़िया अपना तिरंगा कभी जुकने ना देंगे हम, कुछ देश द्रोहियों ने हमको धमकाने की हिम्मत की है, एक ऐसा दानव पुरुस कुछ भी बोल देता है, कुछ देश द्रोहियों ने हमको धमकाने की हिम्मत की है, भारत माता के बेटों को अजमाने की हिम्मत की है, कुछ लोग हमारे लियर नाह में घात लगाए बैठे हैं जो क्रूर कास्मों के जैसा जज़बात जगाए बैठे हैं जो लोग समझना पाई अब तक इस धर्ती की परपाटी को पर सके नहीं जो वास्तरक राना की हल्दी घाटी को रंड कौसल याद नहीं उनको उस जासी वा शावर कर कर जैसे Angrae अनगरे जोसे हम से हिसाब लेने बालो तुमको हिसाब देना होगा हमसे हिसाब लेने वालों तुमको हिसाब देना होगा जो प्रश्ण खड़े उन प्रश्णों का तुमको जवाब देना होगा जिनने अपनापन दिया तुम्हें तुमने जहरी ले दंस दिये जिनने दी तुमने उनको बिद्वस दिये तुम गले लगाते रहे चल चंदों को रंगरेजों को Support को लिए देश तुम्हारा नहीं यह तुम्हें यह काकरमन कारी हो रहे लिए बहुतिस धर्ति पर अभजाने की तैयारी हो रहे लिए बहुतिस धर्ति पर अब जाने की तैयारी हो हम करें नेले सयम आजाद हम कैसे हुए लाखों की संख्या में लोग बैठे हुए है मेरे सामने पुझ महाराजी की उपस्चती है हम करें नेले सयम आजाद हम कैसे हुए हम करें नेले सयम बरबाद हम कैसे हुए हम करें नेने सयम यह देश क्यों बोटा गया नरेने करें क्यों ब्रच की साखाऊं को छाटा गया नरेने करें पंडित निकाले क्यों गए कस्मीर से नेने करें, हम क्यों सदा लड़ते रहे तकदीर से कस्मीर क्यों ना ले सके हम पाक से नेने करें, ड़ते रहे क्यों चाइना की धाग से नेने करें, हम एक्चा दोबा क्यों नहीं तनवा सके नेने करें, क्यों राम का मंदर नहीं बनवा सके जातियों में यदि हम अपने को बांट लेंगे, फिर इस देश को जगाने कौन आईगा, फिर इस देश को जगाने कौन आईगा, मुनी इस देश में जो चाहते हैं, गिरह युद्ट सरयाम उनको नचाने कौन आईगा, सरयाम उनको नचाने कौन आईगा, अब बगिया जो देश की उजगा जाएगी तो फिर बगिया को फिर से सजाने कौन आईगा, और नेतां को भगवान मानने लगेंगे लोग, तो धर्म को अधर्म से बचाने कौन आईगा, क्या बात है पूज सरकार हमारे बीच उपस्तित हो चुके हैं एक बार जोड़ार करतल धहनी के साथ हम महराजी का स्वागत करेंगे बोलिए जैस्री राम सादू जी सादू जी जैस्री राम बागेस ओरधाम बाला जी की पूज सन्यासी बाबा की की सरकारे की साधू जी साधू जी साधू जी जैजै स्रीराम जब तक महराज जी अपने आसन पर विराजमान नहीं हो जाते तब तक आपकी तालियों का महोत सब यहां होता रहना चाहिए आप लोग अपने अपनी स्थान पर बेढ़ जाईए अब यह कारकरम पुने जी भी तो चुका है पुने प्रारम करेंगे हम महराज जी अपने आसन पर बिराजमान हो चुके हैं और उनका जो आदेश है कि आप सभी लोग अपने अपने स्थान पर बेर जाए और इन सभी वानी पुत्रों की कविताओं से आप सभी लोग लावानवित हो एक बार जोड़दार तालियां बजाकर आप मुझे आदेशित करिए मैं इस कारिकम को अपने प्रारम करना चाहता हूँ हम जूज रहे हैं जिस भाई से उस भाई का कारण ग्यात नहीं हम जूज रहे हैं जिस भाई से उस भाई का कारण ग्यात नहीं स्वारत के लिए लोग टुकड़ों में हमें बाटने लगते हैं सच कह दो तो कालिया बनकर हमें काटने लगते हैं भारत में रहते हैं लेकिन भारत को गाली देते हैं जितनी उलादें देते हैं कंबक्त सवाली देते हैं सम्मान चाहते हैं हमसे सम्मान मुलाकन नारी का हर बात बात में करते हैं अपमान संबुत्रप्रारी का हर बात बात में करते हैं अपमान संबुत्रप्रारी का अपमान किया जिन्ने हर दम सिभ संकर का आविनासी का औरंग जेव को कुरूर बताने में नानी मर जाती है, आये इस किरम को थोड़ा परवर्तित करने का काम करता हूँ, महराज जी का जो मुझे आदेस प्राप्त हुआ है, एक बार जोड़दार तालियों के बीच आप सभी लोग आमंतर करें, आदानी बड़े भाईया पार्थ नवीन जी को मैं मन्च पर आमंतर दे रहा हूँ, महराज जी उनको सुनने की इच्छा रखते हैं, आपके तालियों का महाँ समने मन्च तक आमंतर दे, आदानी बड़े पार्थ नवीन पुना आप सभी को प्रणाम, महराश्री आपको प्रणाम करता हूँ, आपने हाथ से सुनने की इच्छा जताई है, और मैं हाथ से पहले बहुत सारा सुना चुका, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ, बात जरूर कहना चाहता हूँ, आप उपस्तित नहीं थे उस समय, इसलिए मैंने कही भी नहीं, मैं ये कहना चाहता हूँ, जो ये जन सहलाव है, जन महदीनी है, लोग कहता है, अभी यात्रा चली, भारत जोडो यात्रा, पैदल पैदल चले लो, भारत को जोडने के लिए पैदल चलने की भी जरुत नहीं पड़ती, केवल द्वागे हम सरकार में आकर कर देख लेना चाहिए, केवल महाराश्री की उपस्थिती बता देती है की भारत को कैसे जोडा जाता है, मैंने कहा था गुदेव की वो, ये जो आरोप लगा रहे हैं, इन पर दो चार चमीटे क्यों नहीं मारते हैं, और उस पे अगर आप एक बार कह दे क तच्छन, तो जवाब ही क्या, मैं आपको डेली सुनता हूँ, यूट्यूब पर, मैं देखता हूँ और मेरे बेटे ने कहा, मैं माता जी को नहीं ला पाया, मेरी पतनी को नहीं ला पाया, लेकिन उसने कहा, बोले कि इन दोनों को बत ले जाओ, लेकिन मुझे जरूर ले तो मैं अगली बार जब भी आओंगा, उसको लेकर के आओंगा, हसने असाने के लिए आपके बीच में पुनाय आया हूँ, कोशिश करते हैं, नेता जी चले गए हमारे, अब अपन खुल के भी बोल सकते हैं, नेताओं का मामला इतना कमाल का है, अभी आके तो फिर भी अच कोथी देखी, बड़ी आलीशान उसने पूछा, कैसे बनाई, बोले चलो छट पे, सामने नदी देख रहे हो, उसके उपर पूल देख रहे हो, उसके दस परसेंट से, हमारे वाले को आइडिया मिल गया, अभी दस साल बाद वो घूमने के लिए लिए लंदन से, तो उनकी क कोथी देखी, और आलीशान बोले कैसे बनाई, बोले चलो छट पे, सामने नदी देख रहे हो, बोले हाँ, उसके उपर पूल देख रहे हो, बोले कहा है पूल, बोले उसके 100% से बनाया है, और आज कल के नेताओं का कुरसी को देखने का नजरिया आप तक पहुचाता तो फिर जितने लोग जागरी तवस्था में, उन सब के आथ हवा में देखना चाहता हूँ तालियों के रूप में, आज कल के नेताओं का निगाह, नजरिया क्या है पुरसी को देखने का। कि कोई दलाल माल देख रहा हो, बड़े नेता जी को छोटा नेता ऐसे देखे जैसे, रुपया डॉलर का उच्छाल देख रहा हो, और हर एक नेता कुरसी को ऐसे देखता है बबीता को जैसे जेठा लाल देख रहा हो। बारे नेता प्यारे गाड़ी है बंगले है बारे न्यारे बारे नेता प्यारे पबलिक के पैसों पे नजरे डारे हमें सब ये पता है की पैसा कहां। कुरसी के नीचे दबाके रखा है उठा दू तो हंगा माहो। कुरसी के नीचे दबाके रखा है। हमारे देश में एक पार्टी है जिसमें जबर्जुस्ती अध्यक्ष बनाया जाता है। एक पार्टी है राउल गांधी की इच्छा ही नहीं कुछ भी उनकी एक इच्छा है एक इच्छा उन्होंने गाई और उसका जवाब जो आप लोग देना चाहते वो शब्दों में ढाल करके मैं आप तक पहुंचाता हूं। सबसे पहले राउल गांधी नहीं क्या इच्छा जता है। उनका कहना है। उनकी मान क्या है। मुझे अध्यक्ष पद पर तुम जराकू बूल कर लो मुझे अध्यक्ष पद पर तुम जराकू बूल कर लो मुझे को फिर खड़ा करने की सारे भूल कर लो मेरा दिल बैचेन है पी एम पद के लिए अब इस देश की जनता का जवाब दा रहा है हाँ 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 इससे आगे की अब दासता मुझ से सुन के तेरी नजर डब डबा जाएगी बात अब तक जो दिल में थी तेरे छूपी मेरा दावा है होटों पे आ जाएगी तू नतीजा चुनावों की हारों का है सब तेरा नाम सुन कर चले जाएंगे एक एहसान कर एक एहसान कर गांधी परिवार पर एक एहसान कर मुझे बहुत दूरी की यात्रा करनी है लेकिन मैं दो पेरोडियां विश्यह रूप से सुनाना चाहता हूं हम एंदुस्तान से बहर जाते हैं हम इंदुस्तान से बहर जाते हैं तो तो हमें देश की याद आती है हम राजस्तान से बाहर जाएंगे तो राजस्तानी कहलाएंगे गुजरात से बाहर जाएंगे गुजराती कहलाएंगे लेकिन जब इस देश के बाहर जाएंगे तो केवल हम इंदुस्तानी कहलाएंगे और देश के बाहर जाते हैं देश की याद आती गुर्देव आपको भी आई थी जब आपको बाल्टी नहीं मिली लंदन में आती है आप देखें मैं आपको सुनता हूं मैं भी जब देश के बार गया मुझे देश की याद आई और देश की याद आती है तो फिर देश में क्या-क्या है हिंदुस्तान के देश देश नहीं है विश्व में मैं पंक्तिया पढ़ना चाहता हूं पेरोडी पढ़ना चाहता हूं एक पेरोडी के माध्यम से इस देश की यात्रा करवाने की कोशिश करता हूं ना तो गंगा मासा पानी कहीं ना शहीदों की कहानी कहीं ना तो धर्मों में अंतर ना वो संत दिगंबर जग घुमे आथारे जैसा ना कोई ना तो धासी वाली रानी कहीं ना ही पन्ना सी मरदानी कहीं बाबा परफानी कहीं भी ना ना ही राना सी कहानी कहीं जितना कहूं कम है लगना जग घुमे आथारे जैसा ना कोई बंद समर्पित करता हूं क्या है विबिन ताम एक तावाला देश इबोध जैन सिख मुस्लिम इसा और हिंदू तू साक्षी मलिक भी तू है और पीवि सिंधू तू सैना का जुनून सैना का जुनून भी है यूवाओं की जान है सारे जहां से अच्छा मेरा हिंदूस्तान है कही ब्रज की तू होली बने महाकाल की सवारी कहीं कभी इंद्रा बनी है तू तो बनी अटल भी हारी कभी जग घूमे आखारे जैसाना कोई जग घूमे आखारे जैसाना गुर्देव में ने एक पिरोडी आप के लिए लिखी थी आप चले गए थे मैं वही सुना दूँ अगर आप लोगों की आग्या हो तो मैंने सुना तो दिये आपको लेकिन आप समाल लेना और आप ही के लिए लिखी है और आज ही लिखी है बगवती ने आज ही लिखवाया है आप तक समर्पित करता हूँ आप लोग समाल लीजेगा आपने वहले ही सुना है तो भी कोई बात नी जब हमारे मुख्य मंत्री जी पुराना बजेट पढ़ सकते हैं तो आप वापीस कविता नहीं सुन सकते हो मैं राजस्तान से आता हूँ तो ऐसा होता है हमारे याप मैं तो कहे के पढ़ रहा हूँ उन्होंने भीना कहे पढ़ा था ऐसा जलवा मचाया है सरकार ने पूरी दुनिया ने माना के जब हो गया पूरी दुनिया ने माना के जब हो गया इक तो मैं फिल तुम्हारी कभी कम न थी इसमें हनुमत का आना के जब हो गया क्या ही परचा बनाया है सरकार ने क्या ही परचा बनाया है सरकार ने मीडिया वाले बैठे हैं दरबार में माइंड रीडर है कहते कुछ नादाईन है उनकी ठटरी बंदाना के जब हो गया राम पर एक आरोप है शाम का क्योंकि सच है वो मानव है बसनाम का क्योंकि सच है गुर्देव आप पर आरोप लगाया क्या आप भाग गए जवाब आपकी तरफ से देता हूं राम पर एक आरोप है शाम का क्योंकि सच है वो मानव है बसनाम का भागने का जो आरोप मड़ता रहा भागने का जो आरोप मड़ता रहा उसका खुद भाग जाना घजब हो गया उसका खुद भाग जाना घजब हो गया उसका खुद भाग जाना घजब हो गया एक अंतिम पेरोडी पढ़के मुझे 900 किलोमेटर की यात्रा करनी है और मुझे जालोर पहुचना है आपके आशिरवात से और मैं अभी बूत हूँ मैं अभी तब इश्वास नहीं कर पा रहा हूँ कि मैं आपके सामने कावेपाट कर पा रहा हूँ एक पेरोडी अभी भाई साब ने भी पढ़ा अशोक चारेंट जी ने उन्होंने श्रद्धा पर एक पेरोडी पढ़ी है JNU की बात भी की थी इन्होंने इतना अच्छा देश है हमारा लेकिन उसके बावजूद अबजल जिन्दाबाद के नारे हमारे देश में देश की रासधानी की युनिवर्सिटी में कभी बैंगलोर युनिवर्सिटी में कभी JNU में कभी पंजाब इन्होंने में एक पेरोडी के माध्यम से आपकी राष्ट भक्ती देख चुका हूँ लेकिन पढ़ना चाहता हूँ एक पेरोडी पढ़ना चाहता हूँ और जवाब पहुंचाता हूँ उसके पहले कहा पमार राजसानी जी ने क्या है हमारा देश पमार राजसानी जी ने कहा कि चाहे जितने धर्म बदल दो पर इमान नहीं बदलेगा बदलेंगे मौसम के तेवर पर दिनमान नहीं बदलेगा बदलेगा हर कपन लाश का पर शम्शान नहीं बदलेगा और हम बदले या तुम बदलो ये हिंदुस्तान नहीं बदले तब एक पेरोडी पढ़ना चाहता हूँ और उन बत्तमी जो तक जवाब पहुचाना चाहता हूँ बहुत छोटी सी पेरोडी एक मिरीट में खतम करता हूँ कौन है वो लोग कि उन लोगों को उन लोगों को समझ सको तो समझो दिल बर जानी जितना भी तुम समझोगे उतनी होगी हैरानी अब जल जिन्दा बात का नारा लगता है शैतानी भारत मा की जय बोलो और कर दो खतम कहानी जिनका तन है हिंदुस्तानी लेकिन मन है पाकिस्तानी इनका तन है हिंदुस्तानी लेकिन मन है पाकिस्तानी देंगे जवाब तुमको एक करारा देश हमारा है नहीं तुम्हारा कश्मीर चाहिए और आजादी भी जिन्ना के जैसी बरबादी भी भारत के टुकडे करने की जिन लोगों ने ठान अगली पंक्ति अगर आपके मन की हो तो फिर एक भी हाथ खामोश नहीं हो सबके हाथ हवा में हो कि भारत के टुकडे करने की जिन लोगों ने ठानी हम उनके टुकडे कर देंगे ऐसी जिन की बानी भारत के टुकडे करने की जिन लोगों ने ठानी हम उनके टुकडे कर देंगे ऐसी जिन की बानी तो वंदे मातरम जनगन मन की चले लहर तूफानी हिंदुस्तान में वही रहेगा जो है हिंदुस्तानी जिसका तन भी हिंदुस्तानी जिसका मन भी हिंदुस्तान जिसका तन बहुत बहुत धन्यवाद बहुत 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 ऐसे नहीं एक बार जोड़दार तालियां बजाकर उन्हें आस्वस्त करिए कि आपने बढ़िया सुनाए हुने एसे नहीं एक बार तरीके से करो बागेशर धाम सरकार की आएए इस किरम को थोड़ा में फिर परवर्तित कर रहा हूं एक ऐसे अदभुद गीतकार माहिल्यावाई की नगरी से हमारे बीच में उपस्तित हुए है जो निश्चित रूप से अभी जिनका आप सभी लोगों ने गीत सुना महराज जी की पूज उपस्तिती हुई है वो भी उनका गीत सुनना चाहते है एक ऐसा अदभुद नाम जो अपनी कविताओं के अक्षरों की आज यहां बरसात करने वाला है वो इंदोर की धर्ती से हमारे बीच में दादा अमन अक्षर जी की उपस्तिती हुई है मैं बिना किसी भूमका के उनको मंच पर आमतित कर रहा हूँ एक बाद जोड़दार तालियों का महोच सब उन्हें आमतित करें बड़े भाई अमन अक्षर जी महराश्ची के जंडों में प्रणाम आप सभी को पुनह प्रणाम करता हूँ देखिए अगर और कोई इच्छा रिदय में सच्चे मन से की जाए तो वो पूरी होती है मैं कावे पाट करके आपके सामने बैट चुका था अपनी जगह पर लेकिन फिर से महराश्ची का आदेश हुआ मैं आपको वो गीत सुनाना चाहता था और साथ में भी महराश्ची पुंडरिक महराश्ची भी आगए है आप दोनों को हम लगातार सुनते हैं यूट्यूब फेस्बुक पर और सारे संच जो लोग यहाँ पर थे वो सुन चुके हैं लेकिन जिस मन और तालियों के साथ आपने सुना था महराश्ची की सामने बिज्जती मत कराईएगा वैसे ही सुनिएगा तो एक बार अच्छे से ताली बजा दो तो मैं वो गीत आपको सापता मैं बिना किसी लंबी भूमिका के वो गीत जो मेरे मन में बसे राम जो आप सब बड़ों से सीखा पढ़ा वो जैसे राम मैंने समझे मैंने उस गीत को रखा है सुनिए कि सारा जग है प्रेरणा जग है सारा प्रेरणा प्रभाव सिर्फ राम है सारा जग है प्रेरणा प्रभाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहुत है भाव सिर्फ राम है पहला बन जिसमें भगवान राज सिंहासन को छोड़ कर माता कह कही कि वचनों से बना राज सिंहासन वनवास और राज सिंहासन एक तरब राज सिंहासन को भगवान छोड़ते हैं वनवास को चुन लेते हैं ये चार पंक्तियां सौपता हूँ एक-एक पंक्ति पर आपका ध्यान के कामनाएं त्याग पुन्यकाम की तलाश में रामबन क्यों गए राजपाथ त्याग पुन्यकाम की तलाश में तिर्थ खुद भटक रहे थे धाम की तलाश में, ना तो दाम ना किसी है, नाम की तलाश में, नाम वन गए थे अपने राम की तलाश में, आप में ही आपका, चुनाव सिर्फ राम है, भाव सूचियां बहुत है माता कईकई का नाम आया, हमने सिर्फ नकारातमक बाते कहीं, माता कईकई के बारे में पूरे इतिहास ने एक सकारातमक पक्ष, पुनी विनमरता के साथ आपके सामने रखना चाहता हूँ एक उपकार माता कईकई ने हम सब पर किया, पुरे भविश्य पर किया, वर्तमान पर किया कि कितनी ही पहेलियों को, वहीं भी राम मिल गए कितनी ही पहेलियों को, वहीं भी राम मिल गए मोह के प्रपंच को, वचन के नाम मिल गए एक हासे राम की हे, सो प्रणाम मिल गए कैकई की कामना से, जग को राम मिल गए महराज जी का आशिर्वाद आप तक पहुंच रहा है, एक बार जोड़दार तालिया होनी चाहिए बहुत स्रेश्ट कवदा पाट कर रहा है वहाँ यह मेरे पूरी कविता और पूरे जीवन का सबसे बड़ा पुरस्कार है अगर महराज जी ने अपना, यह मैं पूरे जीवन पर इसको बड़ी अमूल ने चीज़ा आपने दिए कि कह कही की कामना से जग को राम मिल गए और कैसे राम मिले राम का जैसा उधारन पूरी दुनिया में कौन हुआ यह बाला जी का दरबार है साक्षा थनुमान जी यहां पर उपस्तित होंगे महाराज जी आपने भी उनकी प्रतिशवी दिखती है हमको के ढाल में ढले समय की शश्त्र में ढले सदा सूर्य थे मगर वो सरल दीप से जले सदा ताप में तपे स्वहम की स्वर्ण से गले सदा राम ऐसा पत थे जिस पे राम ही चले सदा दुख में भी अभाव का अभाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहत है भाव सिर्फ राम है मैंने एक प्रसंग सुनाया था बहुत आभार आप लोगों का निशाद राज केवट महराजी एक काम किया निशाद राज केवट ने हमारे भगवान को नदी पार कराई मैंने अपने एक गीत में कही कहा के रगुनंदन के पत्मे सबसे पहले केवट साथ रहे राम बनने के बाद श्री राम बनने की यात्रा में जिसने सबसे पहले हमारे भगवान का साथ दिया वो निशाद राज केवट थे वर्तमान विवस्था में निशाद जाती कहां रखी जाती मैं कहना नहीं चाहता राम के युग में निशाद राज कितने बड़े थे एक दश खीसता हूँ सीधे सीधे बात पहुँचेगी आप तर के राम जी को कर सवार जनम सवार ले गए एक काम किया भगवान ने राम जी को कर सवार जनम सवार ले गए जब नदी की धार में जगत की धार ले गए जब नदी की धार में जगत की धार ले गए यू निशाद साथ में खथा का सार ले गए उनको पार ले गए जो सब को पार वाह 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 जो सब को पार ले गए और सब के पार सब को पार ले जाने वाले बगवान इस प्रत्वी पर आये क्यों मैं एक बार फिर भागेश्वर बालाजी महानाच का सुमिरन करता हूँ बहुत बहुत प्रणाम रहा है महायाच जी yea saabag बहुत आम तोर पर बहुत आम तोर पर यह बात कही जाती है भाइया यह चाय थोड़ी देर के लिए आप थोड़ा सा नहीं महाराच जी आप मैं आपके लिए नहीं कहना था इंसे कहना था कि चायवालों से कुछ कहे भी नहीं सकते पता नहीं कप प्रदान मंतरी बन जाएं नहीं वो तो बन गए जिनको बनना था और देज इतना बढ़िया स्वागत वईया मैं कह रहा था कि भगवान राम इस प्रद्वी पर आये क्यों बहुत आम तोर पर एक बात कही जाती है कि रावन के संगहार के लिए आये रावन का संगहार इतना छोटा काम था कि रावन का संगहार करना होता तो हनुमान जी महराज कर देते जामवन जी कर देते राम किन बड़े उद्देशों के लिए जन्म लेते हैं ये चार पंक्ति अलग सोपता हूं फिदीद को आगे बढ़ाता हूं किनयन तकते थे जो रस्ता हा वहां आना जरूरी था कहीं लंबी प्रतीक्षा काहा सुफल पाना जरूरी था वहां रावन को हनुमत ही अकेले मार सकते थे मगर शबरी के घर तो राम का जाना जरूरी वह जन्दावाद वह मगर शबरी के घर तो राम का जाना जरूरी था और ऐसे ही राम आए इस गीत का प्राण बंद आपके सामने रखता हूँ मनुष्यों नी में बगवान जन्म लेते हैं पूरे जीवन बर क्या करते रहे आप राम कथा में राम का पूरा जीवन सुनते हैं केरिण थे जो मनुष्यता के वो उतारते रहे जन को तारते रहे तो मन को मारते रहे एक भरी सदी का दोशे खुद पे धारते रहे जन की तो जीत गहीं राम हारते रहे जन की तो जीत गहीं राम हारते रहे सारे दुख कहानिया है दुख की सब कहानिया है गाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहुत है भाव सिर्फ राम है ऐसे ही जब भाव का इस्तर ये है एक द्रश्य और पढ़ने का दुस्ताज करता हूँ स्वागत भईया अयोध्या वासी अपने भगवान को अयोध्या के बाहर छोड़ने गए मेरे जीवन के लिए कि सबसे मार्मिक चार पंक्तियां पढ़ता हूँ आप सब के चट्डनों में रखता हूं, हम जैसे योध्या वासी, अपने भगवान को विदा होते देख रहे हैं, आयोध्या के बहार सब खड़े हैं, राम ये कहते हैं कि यह मेरा धर्म है, मेरा कर्दव है, या मेरे साथ मेरे परिवार का कर्दव है, आप सब लोग ऐध्या अपने अपने परिवारों और कर्तवों की तरफ लौट जाईए हम जैसे आज सनातन की शक्ति और शद्दा वागेश और धाम पर लाखों की भीड उमरती है जिस युग ने अपने नायक के तोर पर सोयम स्री राम को देखा हो उनसे बिछडते हुए आयोध्यावासी क्या कहते हैं कि हम आपके साथ नहीं जाते हैं लेकिन क्या करना चाहते हैं मैं अपना मन निकाल कर रखता हूँ आपकी कोर गीली कर दूँगा विश्वास दिलाता हाँ स्वागत वह वह कहते हैं हम आपके साथ नहीं जाते लेकिन के धूल भी चरण किये संजोए ना तो क्या करें हम आपके साथ नहीं जाते हैं के धूल भी चरण किये, संजोए ना तो क्या करें, छाव जा रही थी, धूप ढोए ना तो क्या करें, छुट रही थी सास, आस खोए ना तो क्या करें, जिन के राम जा रहे हो, रोए ना तो क्या करें, जिन राम को, जिन राम को आयोध्या वासियों ने रोते हुए विदा किया, राम जब लोटते हैं, तो फिर समय ने ऐसी ऐसी घटनाए देखी, कि राम आए, उसके बाद हमारी माता की अगनी परिक्षा भी हुई, और कैसे कैसे दुर्भाग ये देखे, इतना संगर जिन के लिए किया, उनके साथ रहने का नायोध्या वासियों का अफसर मिल सका, ताना जी माराज वीर गती को जब प्राप्त हुए थे, तो छट्रेपती चिवा जी माराज ने एकी बात कही थे, एक गड़ आला पर सिंग गेला, के गड़ तो आगया, लेकिन मेरा शेर चला गया, ये विड़ंबना राम राज से जोड़कर एक हिंदी का सबसे छोटा कभी आपके सामने रखता है, सागत भी या, के सब के अपने दुख थे सब के, सारे दुख चले गए, के राम राज की ही आस में दिये जले गए, राम राज आ गया तो राम ही चले गए, राम राज आ गया तो राम ही चले गए, अन्तिम बन पढ़ता हूँ विशे, उससे पहले यहाँ पर जो प्रेम और इसने मुझे महराज जी आप लोगों से मिला, वो मैं पुरे जीवन वहर कभी भूल निक सकता, मंच भी जानता है, यह कितना महत्पुर्ण समय है जिसको मैं जी रहा हूँ या हम कभी लोग जी रहे हैं, लेकिन यह सारे महिमा भगवान राम के नाम की है, इस से अतिरिक कुछ नहीं है, मैं सिर्फ एक मेरी भूमी का, उस पत्थर के जैसे है, जिसके उपर राम का नाम लिखाता और एक सेतु का निर्मान हो गया था, मैं बस आपके और अपने बीच एक सेतु का निर्मान कर रहा हूँ, और जो करोणों वर्ष से नेपाल से जो शिला राम मंदिर तक आई, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि रामाएंड सहकारिता का सबसे बड़ा गरंथ है, इतनी बड़ी पिठीका पर छोटा विक्ति हूँ मैं, लेकिन सहकारिता भगवान राम ने सिखाई कि पूरी रामाएंड में सब को थोड़ा थोड़ा श्रेय है, समुद्र तक को श्रेय है, पत्थरों तक को श्रेय है, निर्जीव चीजों तक को श्रेय है, मैं अपनी भूमी का और भगवान राम की महानता को चार पंक्तियों में पढ़ता हूँ पूरा सदन मुझे आशिरवाद देगा उसके बाद अंतिम चार पंक्तियां और के नाम जिसने सागरों को रूठने नहीं दिया पत्थरों को भी तो पीछे छूटने नहीं दिया सागरों ने आस्था को तूटने नहीं दिया पत्थरों ने राम नाम डूबने नहीं दिया पत्थरों ने राम नाम तूबने नहीं दिया पत्थरों ने नहीं दिया पत्थरों को रूठने नहीं दिया सबसे विशेज बन आपके प्रेम को बहुत प्रणाम है अन्तिम बन और सबसे विशेज बन सौपता हूँ आपका दो सेकंड अतिरिक और ध्यान चाहता हूँ दिया पत्थरों कि अगवान डाम पर इतना बड़ा व्यक्तित्व जिन पर एक आरोप लगाया खास करके वाम पंथी लोगों ने एक तरफ तो माता जानकी के अगनी परिक्षा उन्हें सत्य लगती है और एक तरफ राम का अस्तित्व पर प्रश्न उठाते हैं अगर माता जानकी के अगनी परिक्षा सत्य थी तो राम का अस्तित्व भी था अगर आप ये दोनों कॉंट्रा लिक्षी बाते कैसे कह सकते हैं लेकिन ये सारे आरोप जो पूरी दुनिया ने भगवान पर लगाए के माता जानकी के अगनी परिक्षा क्यों ली गई माता जानकी अगनी परिक्षा से सुलक्षित लोटती हैं और हमारे भगवान सरीयों में जलसमादी लेकर इस प्रत्वी से जाते हैं मेरे जीवन के लिके सर्वसेश चार पंक्तियां इस गीत की अंतिम पढ़ता हूं सुनि कैसा हल गए लोक के जो प्रश्ण थे वो शोक में बदल गए के जग की सब पहेलियों का देखे कैसा हल गए लोक के जो प्रश्ण थे वो शोक में बदल गए सिद्ध कुछ हुए ना दोश दोश सारे तल गए सीता आग में न जली राम जल में जल गए किसी ताग में न जली राम जल में जल गए जान की का हर जनम बचाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहुत है भाव सिर्फ राम बहुत बहुत धन्यवाज बहुत बहुत धन्यवाज आपकी तालियां तो आई नहीं है एक बाद जोड़दार तालियां बजाएए आप सभी लोग क्या अधबुत गीत पड़ा भाई साब में बहुत स्रेश्ट गीत महराजी का विशेश आशिरवाद उनको प्राप्त हु हाला कि उनका ये किरम नहीं है लेकिन मैं आज इस किरम को भंग करना चाहता हूँ महराजी का विशेश आशिरवाद अमन भाई को प्राप्त हुआ एक बाद जोड़दार तालें आप जाईए अमन भाई के लिए बहुत स्रेश्ट गीत पड़कर उन्होंने आशिरवाद प्राप्त किया है आए हमारे बीच में देश की राजधानी से एक ऐसे अध्वुत तेवर के कभी यहां पर उपस्थित हुए हैं जिनको ये पूरा देश आदनिय दादा जगजी सोलंकी जी के नाम से जानता है आदर्णी दादा गजएंदर सोलंकी जी के नाम से जानता है, वह छमा चाहता हूं मैं, लेकिन जहां महाराट जी की उपस्चति हो वहां हर एक आदमी भावळ खोई जाता है एक अद्भूत गीतकार हमारी बीच में आदनी दादा बलराम स्रीवास्तव जी की उपस्चती होती है निश्चित रूप से आप जब उनको सुनेंगे तो आपके हिर्दे में उतर जाने का वो काम करेंगे ऐसे अद्भूर मधूर कंठि के धनी आदने दादा बलराम स्रीवास्तव जी जो की मैंपुरी की धर्ती से हमारे बीच में उपस्चत हुए है एक वाद जोड़ दार तालियक की कर्टब धनिया से आमंदित करें आदने दादा बलराम स्रीवास्तव जी साहित्तिक और सनातनी संसकार देने वाले इस पवित्र मंच को प्रडाम करता हूँ कविता के इस सारसोत अनुस्थान में उपस्तित परम पूज श्रद्धे गुर्द्यो भगवान सभी संतों को भक्तों को सबको प्रडाम करता हूँ और विशी साभार हम कभियों के असरदार शरदार भाई प्रकास पटेरिया जी का एक बार आप मुझे ताली बजा करके आदेशित करियेगा मैं कुछ पंक्तियां सोनाता हूँ स्वागत दादा स्वागत बहुत देर से अपने करम की प्रतिक्छा कर रहा था लेकिन बृत करम हुआ पहला करम पूरा नहीं हो पाया और अगला करम शुरू हो गया जीवन में तीस वरस की अनवों में साहिद पहली बार ऐसा हुआ है मंच पर हूँ सुनेगा चलिए बगे स्वरुधाम परमाथा जुकाने हम चले आए तुम्हारे रिण का कुछ हिस्सा चुकाने हम चले आए हमारा क्या है जो कुछ है हमारे देश का ही है मिली जो प्यार की दौलत लुटाने हम चले आए लुटाने हम चले आए महाराश्री का दर्शन रोज मोबाईल पे करता था अचानक मन में ये आशा जगी कि मैं कब और कैसे आपके पास पहुँचूंगा और कब अरजी सुता ही लग गई मुझे पता नहीं चला और आज महाराश्री के दर्शन हो गए मैं प्रडाम करता हूँ मुझे उन्हें किताब समर्फित करने का सौभा की मिला उनके निकर जाने का सौभा की मिला वो अपने पैर के अंगूठे को खीच रहे थे लेकिन मैं कहां मानने वाला था मैंने उनके अंगूठे को इश्परश करके ही बना मैं उन्हें प्रडाम करता हूँ चार पंक्तियां और देता है सागा दादा अबध से राम की इतनी अगर दूरी नहीं होती अबध से राम की इतनी अगर दूरी नहीं होती अहिल्या और शवरी की भक्त नूरी नहीं होती जगत कल्याण करने को सहा अपमान जीवन भर अगर होती न कैकेई कथा पूरी नहीं होती चार पंग्तियां और महराजी को देता हूँ कि मैं मरोथल कराई हूँ मुझे मधो मास लिख देना मैंने पहली बार जीवन में इतनी कम उम्र का शन्यासी जिसने सनातन धर्म की दोजा को पूरे विश्व में फैराया हो मैं प्रडाम करता हूँ उनको पंग्तियां देता हूँ सुनेगा मुझे तुम प्यास लिख देना तुम्हारी द्रैष्ट के भूगोल को अभिव्यक्त दे दूँगा तुम अपने नर्म हाथों से मेरा यते हास लिख देना जहां परशानती होती है वहां बेस्राम होता है सदासत पथ प्रगामी के रदे में राम होता है सदासत पथ प्रगामी के रदे में राम होता है जहां पर मान मर्यादा की धारा बहर ही होती जहां परमान मर्यादा की धारा बह रही होती वो के बल घर नहीं होता अयोध्या धाम होता है और यहां नारेश शक्ति उपस्थित है मैं चार पंक्या देना चाहता हूं सुनीगा वो के बल घर नहीं होता अयोध्या धाम होता है हर एक पाशान सालिगराम की बटिया नहीं होती हर एक पाशान सालिगराम की बटिया नहीं होती फकीरी जिंदगानी में महल कुटिया नहीं होती कभी भी गर्भु मैं कन्या पेचाकू कोचलाना मत वो घर भी घर नहीं होता जहां बिटिया नहीं होती जहां बिटिया नहीं होता जहां बिटिया नहीं होती समस्टी यद नहीं होगी तो फिर द्रैस्टी का क्या होगा समस्टी यद नहीं होगी तो फिर द्रैस्टी का क्या होगा समय के बाद यद नहीं होगी तो जल ब्रैस्टी का क्या होगा समय के बाद यदि होगी तो जल ब्रेस्टी का क्या होगा इन्हें दो प्यार पावन तुम पेखित मत कभी करना अगर बेटी नहीं होगी तो फिर इस रेस्टी का क्या होगा अगर बेटी नहीं होगी तो फिर इस रेस्टी का क्या होगा और कुछ मुक्तक आपके परिवार से उठाता हूँ और उसके बाद अपना इस्थान लोगा सुनिये गाए कि जिनके घरों में प्यार बाली बेल नहीं है यह बात साफ है कि बहां मेल नहीं है माबाप को जीवन में कभी दर्द ना देना रोज महराजी कहा करते हैं कि माबाप को जीवन में कभी दर्द ना देना इनकी दुआ दुआ है कोई खेल नहीं है इनकी दुआ दुआ है कोई खेल नहीं है चार पंक्तियां और देता हूं कि बस जिन्दगी है याद मरन भूल गए है हमारी नई पिड़ी क्या क्या भूली कि बस जिन्दगी है याद मरन भूल गए है मूल्यों का हो रहा है छरन भूल गए है घर से चले तो प्रिय के मुख को चूम लिया है घर से चले तो प्रिय के मुख को चूम लिया पर छूने को अपनी मा के चरन भूल गए है घर से चले तो प्रिय के मुख को चूम लिया पर छूने को अपनी मा के चरन भूल गए है कि जीवन रहस क्या है गीता से जाके पूँचो मिलती है कैसे मंजिल सरिता से जाके पूँचो साक्षी है जिसके लक्षमन रिषबाल मीक लवकुस। परित्याग दर्द क्या है सीता से जाके पूँचो चाहे ठके ये तन पर यह मन नहीं ठकेगा बन कर खड़ा जो साया यह घन नहीं ठकेगा जीवन की स्वास स्वास श्री राम साधना में जीवन की स्वास स्वास श्री राम साधना में चाहे ठके ये दुनिया लक्षमन नहीं ठकेगा बस राम नामी चंदन माथे पे धारती है आँखों में प्यास लेकर पथ को बुहारती है होती है क्या प्रती च्छा यह जानना जो चाहो देखो यहीं कहीं पर शवरी पुकारती है मेरे मुक्तकों को आपने बहुत मन से सुना एक बार तालियां बजाते हुए मैं शिर्फ चार पंक्तियां और महराजी को देता हूँ आज जब मेरा उनसे इश्पर्श हुआ उनके श्री च्रणों में मेरा हाथ लगा मेरा मस्तक जुगा तो मुझे कैसा लगा चार पंक्तियां देता हुआ अपना इस्थान लेता हूँ सुनेगा आपने ऐसे छुआ मुझे को जाने क्या हुआ मुझे को जाने क्या हुआ देखते ही द्रश्ट सावन हो गई यह अपावन देह पावन हो गई यह अपावन देह पावन हो गई घर से जब चला था तो मिरी सहधर उनी ने कहा था चाहे कुछ भी हो इसपर्श करके आना उनको इसपर्श करने के बाद जब तुम मुझे मेरे सर पे हाथ रखो गए तो मुझे लगेगा कि मुझे महराजी ने आशिरवात देती यह अपावन देह पावन हो गई कैसे कहदू कैसे कहदू मेहरदैसे संत हूँ कैसे कह दूं मैं हृदय से संत हूँ प्यास का पर्याय हूँ दुशयन्त हूँ मन तुम्हारा वेद की पावन रिचाए मन तुम्हारा वेद सी पावन रिचाए और मैं अध्यात्म का श्रीमन्त हूँ जब बजी बैराग वनशी भक्त मधुवन हो गई यह पावन देह पावन हो गई आपने ऐसे छुआ मुझे को जाने क्या हुआ देखते ही द्रश्ट सावन हो गई यह पावन देह पावन हो आपने उनके गीतों को बड़े ही मनो भाव से सुना एक बार जोड़दार तालिया उनके सम्मान में होनी चाहिए इतनी कमजों और तालियों से काम चलने वाला नहीं है कार क्रम तो अब सुरू हुआ है स्रद्य महराजी की उपस्ति है अम मैं जिनके किरम मैं हूँ महराजी विसेज ध्यान चाहता हूँ कुछ पंक्तियां आपके लिए बचा के रखी थी मैंने विसेज ध्यान चाहता हूँ आपका अंजनी लला के परम भक्त को जिसने भी ललका रहा है अंजनी लला के परम भक्त को जिसने भी ललका रहा है उसने अपने पेरों पर खुद आपको लड़ा मारा है अन्याई पंत पर चलते जो खुद को पहचान नहीं सकते वे पवन पुत्र की गौर भी ये गर्मा को जान नहीं सकते हम धन्य हुए है मठा दीस जो ऐसा सनमुख आया है अपने धर्म सनातन का जिसने परचम फेराया है खलवली मचादी दुनिया में मच रहा सोर जैकारों का बज उठा कृष्ण का पांच जन सर गूज रहा है नारों का ये देश बनेगा हिंदु राष्ट कोई अब रोक नहीं सकता बागेसवर पीठा धीसवर को कोई अब तोक नहीं सकता बागेसवर सरकार सनातन धर्म बचाने निकले है जो हिंदु कल तक सोय थे वे उन्हें जगाने निकले है उनके मन में सिव सत्यम के अर्मान दिखाई देते है मुझको तो उनके रोम रोम हनुमान दिखाई देते हैं जो अन दिखाई देती थी वो धर्ती आज अनन्य हुई धीरंद कश्न को पाकर के भारत की धर्ती धन्य हुई बहुत आभार आपका मैं जिनके क्रम में था अब यह उनकी अगवानी का समय है आदनी दादा देश की राजधानी से हमारे बीच में पस्चित हुए है यह अब उनका क्रम है हम बहुत जल्दी कारिकरम के सिखर कलस को रखेंगे आदनी दादा गजिन जोलंकी जी की उपस्चिती होती है मंचपर इनके किस तेवर के कभी हैं आप पंक्तियां सुनना विकल जी लिखते हैं उबलेन अगर अन्याई देख हम उसको पानी कहते हैं जो चरण मौत से धलवाए हम उसे जवानी कहते हैं सिंगहसन ठेर नहीं पाते आखों के कायर पानी पर धरती न्योचावर होती है लपटोसी खिली जवानी पर पसुबल का होता है रास नहीं धनकी मनमानी चलती है इतिहास सुधर चल देता है जिस ओर जवानी चलती है एक बाद दोना हाथ उठाकर तालियों की गडगड़ा हर्चे आमत उत करें आदने दादा गजेंद सोलं कीजी आंदोलन समाप्त पुझे महराश्री की पावन उपस्थिती और यहाँ सोए जागते सभी लोगों का पुन है अविनन्दन जो निद्रा की देवी की गोद में चले गए है उन में से कर कुछ जागेंगे सुनेंगे तो अच्छा लगेगा मेरा क्रम है मैं पुन्हे आभार विक्त करता हूँ अपने बड़े भाई हमारे अग्रच श्रिपकास पटेरिया जी का कि उनके आशिरवाद से उनके प्रेम से मुझे यहाँ बागेश रधाम सरकार का आशिरवाद प्राप्त हो रहा है मैं अब सोच रहा हूँ कि इतना सब कुछ पढ़ा जा चुका है मैं क्या पढ़ू लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक बार आप मेरे साथ जुड़ेंगे तो कुछ सोरे लहरियां आपके मन तक पहुँचे तो आप मेरे साथ जुड़िएगा हमारे लोक तंत्र की आनबान शान ये तिरंगा है वहाँ से बार शुरू करना चाहता हूँ कि जनगन मन के अमर सरों का गान तिरंगा है भारत के सर्णिम सपनों की शान तिरंगा है बलिदानी पवनों के जोकों से जो लहराया भारत मा का गौरव और समान तिरंगा है मैं जानता हूँ आप तालियां बजाते थक चुके होंगे सभी कवियों ने इतना आप से तालियां बजवाली है बहुत शेश नहीं बचाओगा लेकिन फिर भी मेरे हिस्से की कुछ तो बची होंगी एक बार बता दीजेगा युगों युगों तक इस धरती पे भारत मा की शान रहे ये सामान ने घटना नहीं है इतिहास की ये कैसी घटना है अगर हम अतीत के पन्नों में मुड़कर देखते हैं आर्या वर्त को देखते हैं महराश्री ये अगर देखते हैं हम अतीत के पन्नों में आर्या वर्त का जो विस्तार था वहाँ कैस्पियंस आगर से लेके इरान, इराक, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, वर्तमान में हमारा लोक, तांत्रिक देश, भारत, वर्ष और कहीं पीछे इधर चले जाएगा बंगलादेश, मियामार, थाइलेंड, उधर इंडोनेशिया, बालीदी पर इधर हमारे आपके महान पूर्वजों की अभी तक जो उनकी शौरे प्राक्रम, धर्म, संस्कृति का प्रवाह था उसके अवशे सब तक नजर आते हैं तो मैं यों कहना चाहता हूँ कि युगों युगों तक इस धरती पे भारत मा की शान रहे रामु कृष्न गौतम के वंशजवाली ये पहचान रहे रामायन गीता पुरान गुरु गरंत साहिब हों होटों पर लेकिन सबसे पहले हर एक दिल में हिंदोस्तान रहे लेकिन सबसे पहले हर एक दिल में हिंदोस्तान रहे जुग जुग से कल कल कहता गंगा जमना का पानी है भरत भूमी में जनम लिया बस अपनी यही कहानी है इस धरती पे जनम लिया बस अपनी यही निशानी है एक सब्बिता एक संस्कृती अपना इतिहास बताता है जाती पंथ सब भले अलग पर खून तो हिंदोस्तानी है भूल न जाना सतंत्रता के अमर क्रांति बलिदानों को आजादी की लोपर जलने वाले उन परवानों को दाग गुलामी वाला धोने खातर जूल गए पासी आओ मिलके नमन करें आजादी के दीवानों को और आजादी के दीवानों की बात चलती है इतिहास बहुत लंबा है लेकिन दो-तीन छंद मैं आपके मन तक पहुचाना चाहता हूँ ऐसा पावन मंच क्योंकि कोई भी सब्वेता संस्कृती का प्रवाह शक्ती और भक्ती के किनारों के बीच में ही सुरक्षित रह सकता है और शक्ती का संधान भक्ती से ही होता है आपने जो शक्ती का आहवान किया है पुरे देश में, पुरी दुनिया में जब हमारे प्रवासी भारतियों से बात चलती है तो आपके बारे में जो चर्चा करते हैं मुझे उनको याद करता हूँ कि भले हो दूरिया कितनी मगरमन पास रहता है कभी यादे वतन में कोई जजबा खास रहता है और समंदर पार भी मा की दुआएं साथ रहती है प्रवासी हर हिर्दे में हिंद का एहसास रहता है प्रवासी हर हिर्दे में हिंद का एहसास रहता है और परिंदे भूल कर भी कभ गगन को भूल पाते हैं सभी पूरी दुनिया में दो करोड से जादे भारत वंशी प्रवासी भारती नाराई जो रहते हैं उनको मैं याद करता हूँ कि परिंदे भूल कर भी कब गगन को भूल पाते हैं भला गुल भी कभी अपने चमन को भूल पाते हैं और भले ही स्वर्ग सी सुविधाएं हों परिवेश में लेकिन वतन से दूर रहकर कब वतन को भूल पाते हैं वतन से दूर रहकर कब वतन को भूल पाते हैं और जमी होती है अपनी और गगन अपना ही होता है हवाए, फूल, खुश्बू और चमन अपना ही होता है बसालें घर कहीं और किसी मिट्टी के हो जाएं मगर है सच यही अपना वतन मगर है सच यही अपना वतन अपना ही होता है तो भारत मा की कहीं आरती कहीं सब के मन में यहीं भजती रहे एक गीत पढ़ना चाहता हूँ और इसलिए पढ़ रहा हूँ अभी मैं कुछ और सुनाने का मेरा मन था लेकिन आपका सौर मेरे सौर के साथ मिलना चाहिए इसलिए मैं एक जिजगीत को पढ़ रहा हूँ मैंने परिंदे कहा है हम सब परिंदे है चाहे भागालिक रूप से हो या ध्यात्मिक रूप से एक लोग से दूसरी लोग की यातर करते है एक जन्म से दूसरा जन्म इस तरीके से चलता रहता प्रवाह तो मैं कहना चाहता हूँ मेरे साथ सौर में सौर मिलाईगा कि भारत के परिंदों की भारत के परिंदों की जग में पहचान तो जिन्दा है भारत के परिंदों की जग में पहचान तो जिन्दा है रहे कहीं भी दिल में हिंदोस्तान तो जिन्दा है भारत के परिंदों की जग में पहँचान तो जिन्दा है रहे कहीं भी दिल में रहे कहीं भी दिल में इस वतन की खातिर जीने का भारत की खातिर जीने का अर्मान तो जिन्दा है रहे कहीं भी दिल में भारत की माटी की खुश्बू जिनके मन को महकाती है जिनके दिल की धड़कन धड़कन भारत के नगमे गाती है तन भले प्रवासी हो जाए मन तो भारत की थाती है दामन में हो लाखों खुशियां अपनों की याद सताती है बचपन की मीठी यादों का बचपन की मधुरिम यादों का कुछ ध्यान तो जिन्दा है रहे कहीं भी दिल में रहे कहीं भी दिल में हिंदोस्तान तो जिन्दा है और पंग्तियां देखिएगा कि भारत मा की संतानों ने सारे जग को सम्मान दिया हमारे कहीं भी प्रवासी रहते हैं उनका सरवाधिक सम्मान पूरी दुनिया में होता है और हम भी कहीं न कहीं इस बात से गारवानवित होते हैं कि हमारे देश के लोग जहां भी रहते हैं भारत का मान सम्मान बढ़ाते हैं तब कहता हूँ कि भारत मा की संतानों ने सारे जग को सम्मान दिया हम बने प्रवासी रहे जहां उस कर्म भूम को मान दिया सारी वसुधा है घर अपना सबसे पहले ये ग्यान दिया शिवशंकर बन विश्पान किया मानवता को वरदान दिया शुबसत्य सनातन संस्कृति का दिनमान तो जिन्दा है रहे कहीं भी दिल में रहे कहीं भी दिल में हिंदोस्थान तो जिन्दा है भारत के परिंदों की जग में पहचान तो जिन्दा है रहे कहीं भी दिल में हिंदोस्थान तो जिन्दा है एक बार बोलेंगे बोलो भारत माता की बहुत आनंद के साथ सुन रहे हैं एक बात कहना चाहता हूँ कि वीर भोगते हैं वस उधा के वैभवों को सदा शक्ति हीन दीन हीन जीवन बिताते हैं ये जो शक्ति का अहवान किया जा रहा है बागेश और धाम सरकार के कहीं आशिरवास से तम मैं कहना चाहता हूँ कि वीर भोगते हैं वसुधा के वैभवों को सदा आप जानते हैं कि जहां जहां से सनातन मिटा वहां से भारत मिटता चला गया और अगर इसको बचाना है इसका पुने विस्तार करना है समझना चाहिए कि भारत को किस तरीके जह भारत की सभ्यता संस्कृति को कैसे बचाना है कि वीर भोगते हैं वसुधा के वैभवों को सदा शक्ति हीन दीन हीन जीवन बिताते हैं और शस्त्र का संधान शक्ति का सदाराहविधान प्रिष्ट इतिहासों वाले यही बतलाते हैं दानव दलन हे तू शस्त्र देवियों निधारे देवताओं के भी कर शस्त्र ही सुहाते हैं और आ गया समय तो शाम छोड़ अश्र की लगाम युद्ध हे तू ललकार चक्र भी उठाते हैं युद्ध हे तू ललकार चक्र भी उठाते हैं और कितने दधिचियों ने अस्तियों का दियादान साधना की जिनका ये मिला वरदान है कितने दधिचियों ने अस्तियों का दियादान साधना की जिनका ये मिला वरदान है कितने ही दिन कर उदित हुए ही यहां अंधेरों पे जिन का ये विजे अभियान है तो जीत रहा घंगोर तिमिर से उजियार नवी यूगी दिवाकरों की ये दिवे शान है राश्टवादी शक्तियों के दिवे कर कमलों में मातु भारती की आनबान और शान है मातु भारती की आनबान और शान है वो आनबान शान बची रहे एक छोटा सा गीत पढ़के फिर मैं अपना इस्थान लोगा हाला कि मेरा मन बहुत कुछ अलग पढ़ने का था लेकिन मुझे लगता है कि इस मंच के लिए वो सबरवाधिक उप्युक्त हो सकता है कि जगे नहीं तो खो जाएगी भारत की पहचान सरदार जी बैठे है शक्ति का अगर जो देखे शक्ति और भक्ति का प्रतीक अगर इनको माना जाए तो गुरुओं की बलदानी परंप्रा को हम याद करते हैं पंच प्यारे और बंदा बैरागी की शहादत गुरु ग्रंत साहिब की बानी को नमन है और कंधार की रणभूमी में जो देश हित लड़े नौजवान बेटों की जवानी को नमन है और सरहिंद की दीवारों में जो जिन्दा चिने गए उन शूर पुत्रों की निशानी को नमन है और एक को लड़ाओं सवा लाग सिता उदगोस गुरु जी की पावन कहानी को नमन है गोविंद की पावन कहानी को नमन है और कहीं उनी महापुर्शों की श्रिणी में आते हैं हमारे शिवाजी महराज तब मैंने कहा कि नारियों को जन्नी के जैसा मान देने वाले जीजबाई वाले संसकार को प्रणाम है कि गोहर को जननी के जैसा मान देने वाले जीजबाई वाले संसकार को प्रणाम है और गोरु राम दास वाली चेतना से चका चौन्द पंत नेरे पेक्ष दरबार को प्रणाम है और शत्रूओं को मिली ललकार को प्रणाम मुगलों को मिली ललकार को प्रणाम और माता भवानी की तलवार को प्रणाम है और शूरता के दीवे पारवार को प्रणाम मेरा श्रिवा जी माराथा महराज को प्रणाम है श्रिवा जी माराथा महराज को प्रणाम है और कहीं उसी शंकला में कहीं हमारे राजस्तान के दोनों भाई अभी चले गए है मैंने बहुत सारा कुछ लिखा उसमें से एक छंदी आता है कि पन्नाधाय पदमिनी और हाडारानी वाले नारियों के पुन्ने सौभिमान को प्रणाम है कि पन्ना धाय पदमिनी और हाडा रानी वाले नारियों के पुन्ने स्वाभिमान को प्रणाम है और मात्री भूमी के हितार्त जो दिया गया था भामा शाह वाले उस दीवेदान को प्रणाम है घास वाली रोटियों को खाके भूमी पर सोये प्रभु एक लिंग के दिवान को परणाम है और शूर्त अवीर्त पराकरम के परयाये आनबान वाले राजस्थान को परणाम है आनबान वाले राजस्थान को प्रणाम है ये कहीं उनको इसलिए नमन करना जरूरी है कि ये सभ्यता संस्कृति का प्रवाह अब तक बचा हुआ है तो ऐसे स्वाभिमानी महापुर्शों के कारण जिन्होंने उस समय धर्म संस्कृति की रक्षा में हिंदुत की रक्षा में अपना सर्वस्न चावर किया संघर्ष किया एक चोटा सा गीत वर्तमान के लिए पढ़ना चाहता हूँ आप सब के लिए है कि जगे नहीं तो खो जाएगी भारत की पहचान गौगंगा गाये त्री गीता वेदों का वर्दान बचालो अपना हिंदोस्तान एक बार हाथ उठा के मेरे साथ आ लिए बचालो अपना हिंदोस्तान बचालो रामकृष्ण गोतम के वन्शजवाली ये पहचान भगत सिंग सुकुदेव राजगुरु शेखर का अर्मान बचालो बचालो और सागरों के पारवाली संसकृति मन बसितन तो सदेशी मन पश्यम का दास है महाराशे आपने तो बहुत इसपश्ट रूप से एक चनोती दे दी है लोगों को लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं यहां इस देश में जिनके हार्डवेर तो हिंदुस्तानिय सोफ्टवेर विदेशी लग गए है गलब तो नहीं कह रहा है बहुत सारे त्योहार ऐसे हम पर थोप दिये गए हैं जो हमारे युवाओं की जेव के पीछे लगए हैं सौने के हिरन छोड़ दिये गए है युवाओं के पीछे एक अभी तोहार गया है प्रेम 14 का वैलन्टाइन डेज हाँ वैलन्टाइन डेज कहते हैं शाहिद उसको ओ कनाट प्लेस में भिकारी मिल गया फटे हाल बाल बिकरे डाड़ी बड़ी वी सामने से आके बोला बाभो जी प्लीज गिव मी 500 रुपीज मैं चोंग गया भिकारी आज कल अंगरे जी मैं भीक मांगने लगे मैंने डाटा भई चक्कर के आया बोला जी अपनी गल्फरेंड को गिफ्ट देना चाहता हूँ मैंने डाटा दू भिकारी होगे गल्फरेंड रखता है बोले जी उसी न दू भिकारी बनाया है तो मैं जो कहना चाहता हूँ उसकी मारमिकता को समझेगा पंक्तियों की कि सागरों के पारवाली संस्कृति मन बसितन तो सोदेशी मन पशिम कदास है और गाउं और शेहरों की दूरिया हुई जो कम पन घट भी अतीम अंगना उदास है तो भारत को भूल रहे भावी उवा करणधार भारती के उरसालता ये संत्रा से मूले संस्कृति वाले नगनता की भेट चड़े वेलेंटाइन डे प्रसन दुखी मधुमा से तो पशिम की आधी में खोना जाए निज पहचान बचालो बचालो जगे नहीं तो खो जाएगी भारत की पहचान बचालो नगपति के विशाल हिम शिक्रों के भाल मान सरवर पे भी ड्रेगन का साया है तिबत किया अधीन नेपाल में लाल चीन अरुण प्रदेश देख देख लल चाया है नियत में खोट जाली नीतियां विस्तार वाली साजिशों का खूनी खेल सीमा पे रचाया है और हिंदी चीनी भाई भाई की देते दो हाई पर चाल बाज चीन चोखट पे चड़ आया है तो भारत को ललकार रहा फिर से ड्रेगन शैतान बचालो बचालो अपना हिंदोस्तान और एक चंद और इसमें बंद पढ़ना चाहता हूँ गौमाता की रच्छा का अभियान चल रहा है इस देश में और बहुत सारे लोग लगे हुए हैं उनको नमन करता हूँ वन्दन करता हूँ गौमाता की रच्छा के लिए तो मैंने कुछ यूं कहा कि देशधर्म संसकृति की जो रच्छा चाहते हो शास्त्र संग शास्त्र का संधान होना चाहिए कि देश धर्म संस्कृति की जो रक्षा चाहते हो शास्त्र संग शास्त्र का संधान होना चाहिए और गौमाता है काम धेनू कोटी देवों का निवास गौरक्षा का महा अभियान होना चाहिए तो गौमाता के संग संग पशुधन रच्छा है तो भारत में कानूनी विधान होना चाहिए और अगली पंक्ति आपका समर्थन मांगती है भारत में कानूनी विधान होना चाहिए और जिन पापियों के हाथ गोहत्या के लिए उठें उन्हें मृत्युदंड का विधान होना चाहिए उन्हें मृत्युदंड का विधान होना चाहिए तो गौमाता के रक्त से ना हो भारत लहू लुवान बचालो बचालो अपना हिंदोस्तान जगे नहीं तो खो जाएगी भारत की पहचान बचा लो और शत्रूओं के होसलों को पस्त करने के लिए शूर सैनिकों के होसले बुलंद कीजिए कि शत्रूओं के होसलों को पस्त करने के लिए शूर सैनिकों के होसले बुलंद कीजिए और पाकिस्तानी चीनी लोगों ने बनाया गठ जोड खूनी गठ जोड तूटे ये प्रबंद कीजिये तो चाइनीज गंदगी से भरे हैं बजार सारे देश में ये फैली दूर गंद दूर कीजिये और ड्रेगन को सबक सिखाने के लिए प्रतम चाइनीज माल का प्रियोग बंद कीजिये तो भारत वालो भूल न जाना भारत वासी भूल न जाना बासट का अपमान बचा लो हाथ उठा के एक बार बचा लो अपना हिंदोस्तान जगे नहीं तो खो जाएगी भारत की पहचान बचा लो बचा लो अपना हिंदोस्तान और आप जैसे लोग हैं तो हिंदोस्तान बचेगा क्या हिंदोस्तान आगे बढ़ेगा सनातन धर्म संस्कृति का प्रवाह ऐसे ही आगे बढ़ता रहेगा इनी भावनाओं के साथ मैं पुन्हे महाराश्री के चर्णों में वंदन करता हूँ आप सभी का अभिनन्दन करता हूँ और मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ एक बार मेरे साथ उद्गोष कर दिजिए कि बोलो भारत माता की बोलो बागे शर्भाम सरकार की बहुत स्रेश्ट आदेनी दादा ने काबे पाठ किया एक बार जोड़दार तालियों का महोत सब उनके सम्मान में होना चाहिए कुछ लोग लेट कर कविता सुन रहे हैं ऐसा लग रहा है कि वो खुद को गबर और हमको बसंती समझ रहे हूँ लेकिन आए इस किरम को मैं थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ हमारे बीच में मुझे आदेशित किया गया है दो मिनट के लिए कमल आगने भाई साव हमारे बीच में उपस्चित है एक बाद जोड़दार तालियां बजाकर उनके सम्मान में आप सभी लोग उनको आमंतित करें बड़े भाई कमल आगने जी देखिए एक जन्मे मेरा कल्यार नहीं हुआ तो मुझे दूसरा जन्म इसमंच पर लेना पड़ा मैं एक बात पूछना चाहता हूँ आप से दो मिनट में केवल मैगी बन सकती है दो मिनट में धर्म की बात नहीं हो सकती अगर सहिमात हो तो जड़ा तालियां बजाओ फिर मैं कुछ कहूँ गुरू जी एक आदमी की ठटरी बन गई अब उसको लोग लेके जा रहे थे चार आदमी पीछे से एक मोटर साइकल वाला हॉर्न बजा रहा था तो उससे चार आदमी ने पूछा कर तुमको जादा जल्दी है तो इनको उतार के तुम ही कुलाद ले तो आप ज़रा हाथ उठाकर के बताओ बहुत जल्दी है क्या बहुत जल्दी ने तो ज़रा बढ़ी हाथ से हाथ उठाकर के जोरदार तालियां बजाओ बहुत महत्पूर काम के लिए आया हूँ गुरु जी मैं नो वर्सों से कविसम्मेलन के मंचों पर हूँ दादा प्रकाश पटेरिया, गजेन सुलंकी दादा और बलराम श्रिवास्तो दादा जैसे बड़े कवियों का बहुत आशिरवात प्राथ किया है लेकिन जीवन में किसी को कविसम्मेलन के लिए कविए फोन नहीं किया और किसी मंच पर मैंने अपने करम के लिए कभी आजीवन जिद नहीं की लेकिन आपकी अनुपस्तिती में पहली बार ये मोह मेरा बागयश्वर धाम में जागा है कि मैंने कविता पढ़ने के बाद में, आपके अनुपस्तिती के बाद में मैंने दादा से कहा कि एक कविता मैंने छोड़ी है और मैंने गुरु जी को बताया था कि मैं राम चरित मानस पर एक विशेश कविता सुनाऊंगा जो इस समय कि मुझे लगता है सरवाधिक जरूरी कविताओं में से आए अगर आज सुनना चाहते हैं तो जरा बढ़िया सी तालियां बजा करके मुझे आजशित कीजिए और उससे पहले डादा ने कहा ड्रैगन की बात कही बहुत जरूरी बात थी लेकिन ये देश ड्रैगन से डरने वाला देश नहीं है ये शेशनाक का देश है और ऐसे कई ड्राइगन शेशनाक के आगे पूछ इलाते पाए जाएंगे अगर आप लोगों ने गुरू जी का साथ नहीं छोड़ा और इस देश भक्ती को नहीं छोड़ा तो अब पहली इक पंक्तिया पर नहीं जा रहा हूँ एक बार जड़ा भरपूर आशिरवात दीजेगा और अगर आप लोगों कहिए तो वो क्या मानों का भी नाम आया गुरू जी आपके बासा में नगट्टा याई है ना गुरू अच्छा एक बात और बताजिए मैं कविता शुरू करने से पहले अमन भीया ने बहुत अच्छा पढ़ा मैं आज इस पीट पर हूँ राम जी का शिकनक स्रिंगार गुर्णन का एक चंद पर लेता हूँ ताकि कविता की बात हो जाए और उसके बात थोड़ा सा मैं कुछ और भी करना चाहता हूँ आज इस मंच पर किसीश तो आशीश है तु माता पिता गुरूओं के राम काम कैसे आ रहे है इस देश के यहां से लेकर यहां तक किसीश तो आशीश है तु माता पिता गुरूओं के आँखें भक्तों के उतरने के काम आगई बेर चकनेक मुख गरजनेक उकंथ वक्ष की शिराएं शोर भरने के काम आ गई खीच के सारंग बाल छोड़ती हुई भुजाएं रावर के प्राण हरने में काम आ गई और चरड अहिल्या मा को तारने में आए काम पादुकाएं राज करने में काम आ गई अच्छा जहां तक आवाज पहुंच रही है गुरु जी ने अपने जीवन में हजारों पर्चे बनाए हैं आज मैं यहां पर आया हूं तो आज मैंने गुरु जी का पर्चा बनाया है अगर बढ़ी हां से तालिया सारे लोग हाथ में उठा करके बजाओ और पर्चा सुनना चाहते हो और देखना मैं एक चीज़ कह रहा हूं और अगर गुरु जी ने किसी भी एक चीज़ में इसने मना किया कि गुरु जी ये बात नहीं ठीक है तो मैं पढ़ना छोड़ दूँगा कविता गुरु जी पर्चा खोल रहा हूं मेरे पांच पढ़ू पर्चा पांच प्रस्नाए हैं गुरु जी आईए देखिये जब तानसेन कविता सुनाते थे तब हिरन चले आते थे और जब कमल आगने कविता पढ़ रहा है तो संतों का आगवन हो रहा है मेरे लिए बहुत हर्ष की बात है जिनका गुरु जी भी आशिरवात ले रहे हैं मैं इस मंच पर उनका बहुत बहुत अबिनंदन स्वागत करता हूं इस संतों की भूम की वज़े से लोगों ने कहा कि क्या ये भारत राम भरोसे है तो मैंने कहा ये राम भरोसे था है और रहेगा अगर किसी और के भरोसे ये देश होता तो अब तक रसातल में चला गया होता गुड़ू जैसे बेठेंगे मैं अपना काम शुरू कर दूगा गुरू जी पांच आए हैं गुरू जी पहला और गुरू जी इसको तय करेंगे कि मैं सही बोल रहा हूं गुरू जी भारत को हिंदुरास्ट गोसित करवाना चाहते हैं सही है गुरू जी भटके हुए मानो जिसमें श्याम मानो शामिल नहीं है दूसरा भटके हुए मानो की घर वापसी करवाएंगे गुरू जी तीसरा आया है हिंदू बेटियों को लव जिहाद से बचाना चाहते हैं चौथा हिंदू विरोधी तत्वों की ठटरी वानने का उत्तम प्रवंध है और पांचुआ आत्म रक्षा के लिए बुल्डोजर खरीदना चाहते हैं और मैं अपने छोटे मूँ से कहता हूँ कि आपके उपर बागेश्च्वर बाला जी का आशिरुआद है ये सारे काम सिद्ध होने वाले हैं और कहिए तो अब वो विशेश कविता सुना दूँ जिस कविता के लिए इस मंच पर आया हूँ हमारे धर्म के उपर बहुत अटेक हुए बिहार से एक चंदशेकर नामत प्राडी ने रामचरित मानस पर प्रस्ट उठाए हमारे यहाँ वो मैंने गुरू जी अभी कहा था कि ये बाबा जी दुस्मन के सारे शडियन तर जानते हैं साप और बिच्छू क्या ये नेवले का भी मंतर जानते हैं अब उन नेवले हमारे लखनाओ में रहता है अच्छा मजे की बात ये है कि अब उन तीसरा एक और आया अखिलेश यादो उन्होंने जिस तरीके से किया ये समर्तन जब रामचरित मानस के विरोध में हुआ तब एक जरूरी कविता पढ़ने की कोशिश करता हूँ ये वो रामचरित मानस है जब हमारे कवी फलाइट में बैठते हैं तो पोस्ट जालते हैं चलत विमान कुलाहल होई जै रगवीर कहे सब कोई ये वो रामचरित मानस है जब हमारे पास कोई उपाय नहीं हमारी वस्तु में खो जाती है तो हम कहते हैं गई बहुर गरीब निवाजू सरल सबल साहिब रगराजू ये वो रामचरित मानस है जब हम संकट में फस्ते हैं तो कहते हैं दीन दयाल विरदु संभारी हरवन आत्मम संकटवारी मंगल बवन अमंगल हारी द्रववन सुदसरत अजिर भिहारी अब ये कविता शुरू हो रही और आपका साथ इसके साथ सुरू होगा मुझे पता है कि राम चरित मानस जिसको हम 24 घंटे गाते हैं राम चरित मानस जिसको हम 24 घंटे गाते हैं राम चरित मानस जिसको श्रद्धा से सीज जुकाते हैं राम चरित मानस मानवता का जीवन दर्शन है राम चरित मानस सामाजिक समरस्ता का दरपड है छोटे वानर भाल उसे परवत हिल जाता मानस में, चोटे वानर भालू से परवत हिल जाता मानस में, जीवन की हरकटनाई का हल मिल जाता मानस में, नारी के सम्मान के खातिर गिद यहां मर जाते हैं, वानर भालू मिल करके सागर पर सेतु बनाते हैं, और जैसे राम चरित मानस का पार्ट करते है जड़ा आपकी तालिया और जैगोज इस संपुट में समली तो वो आने जा रहा है कि नारी के सम्मान के खातिर गिद यहां मर जाते हैं बंदर भालू मिलकर के सागर पर सेत बनाते हैं और विष्व का पहला आश्चर पूरी दुनिया में कववा बस काउं काउं चिलाता है पूरी दुनिया में कववा बस काउं काउं चिलाता है राम चरित मानस का कववा मीठी कथा सुनाता है मदूर वचन बोले उतब कागा राम चरित मानस का कववा मीठी कथा सुनाता है तो सरियू जल की जै बोलो वा अवद धाम की जै बोलो राम चरित मानस के नायक प्रभू राम की ये संपुठ है राम चरित मानस के नायक मैं बोलूँगा और आप बोलेंगे प्रभू राम कीज़े बोलो दूसरा बन शुरू कर रहा हूँ कि कर्म सही तो मानस में राचिसी विमा कहलाती है तृजिता नाम राचिसी एका राम चरन रत निपुन विवेका कर्म सही तो मानस में राचिसी विमा कहलाती है इसकी 24 सिद्ध करो तो महामंत्र बन जाती है धर्म ज्यान विज्यान कला साहित लिखा है मानस में मानव जीवन के तनका उचित लिखा है मानस में ऐसे वैसे नहीं शारदा होती सदा सहाई है राम चरित मानस तुलसी को शंकर ने लिखवाई है रामचरित मानस तुलसी को खुद शिवने लिखवाई है जो करते हैं चंद्रमा सूर नक्षत धरा सभी जिनके अनुगामी है रामचरित मानस के नायक पूर्ण विश्व के स्वामी है जो करते हैं सभी जगत के पूर्ण काम कीज़े बोलो रामचरित मानस के नायक रामचरित मानस के नायक और अंत के दोट बंद पढ़कर के अपना इस्थान लेता हूँ यहां नयन उर्मिला के ही उत्तील परिक्षा करते हैं एक एक बिंदु पर टिक लगाएंगे गुरु जी यहां नयन उर्मिला के ही उत्तील परिक्षा करते हैं सबरी मा के युगों सबरी मा के बेर युगों तक यहीं परिक्षा करते हैं राम से सम्मानित वन्वासी राम चरित मानस में हैं वानर भालूबी सन्यासी राम चरित मानस में हैं निशाद राज के मित्र रमया राम चरित मानस में हैं केवट की नया गंगा मया राम चरित मानस में हैं लक्षमर के जैसी परचाई राम चरित मानस में है जग दंबा सीता सी माई राम चरित मानस में है बजरंगी जैसी चतुराई राम चरित मानस में है और भरसा त्यागी भाई राम चरित मानस में है और एक पंती और सुना और भरसा स्यागी भाई राम चरित मानस में है कृपा लुटाते हैं रहुराई राम चरित मानस में है प्राण जाई पर वचन नजाई राम चरित मानस में है और कहना चाहता हूँ कि संसकार परिवार धरा शोभा ललाम कीज़े बोलो राम चरित मानस के नायक राम चरित मानस के नायक और अंतिम बंद हाद जोल करके पढ़ रहा हूँ रावड जैसे हर पापी की ये संगहार सहिता है रावड जैसे हर पापी की ये संगहार सहिता है राम चरित मानस हर मानव की आचार सहिता है राम शरण में जो भी जाता उसका भई हर लेते हैं जीत के लंका स्कूयम विभीशन को वापस कर देते हैं और याद रखना जिन लोगों ने इस देश में कहा कि हर गर से अफजल निकलेगा उनको एक जवाब यहां से देना चाहता हूं जिन लोगों ने कहा हर घर से अफजल निकलेगा रहे मूर्खो केवल एक बागेश्वर बाला जी से दीरेंकर से शास्त्री निकले तो तुम्हारी नानी बर गई है तुम्हें एक के पीछे पड़े हुए हो हर घर से अफजल निकलेगा कि जीत के लंका सोयम विभीशल को वापस कर देते है राम चरित जाने बिन मानस सुद्ध नहीं हो सकता है इसे पढ़ो तो परिवारों में युद्ध नहीं हो सकता है पतित पावनी मा सीता के मधूर नाम कीज़े बोलो पतित पावनी मा सीता के मधूर नाम की जै बोलो राम चरित मानस के नायक राम चरित मानस के नायक राम चरित मानस के नायक बहुत बहुत अभार जै सिया राम ऐसे काम नहीं चलेगा वाईसा जोड़दार तालिया होने चाहिए अगले ने बहुत उर्जा खर्च किये बाई साब ने बहुत ओजस्वी धारा के साथ कावेपाट किया आदेने दादा कमाल आगने जी ने अब मैं जिनके क्रम में हूँ वो क्रम निश्चित रूप से हम कार क्रम का आप सिखर कलस रखने जा रहे हैं जिन्होंने बड़ी ही खूब सूर्थी के साथ इस पूरी टीम को सजाने का काम किया है एक माला में पिरोकर ये जो माला तैयार की गई है अब ये उनका क्रम है मैं निवेदन करना चाहता हूँ और उनकी अगवानी में खड़ा हुआ हूँ कभी लोग महराज जी से आशिरवाद ले रहे हैं तब तक आप लोग जैकारा लगा सकते हैं बागेश्वर धाम सरकार की स्री साथू जी आये मैं अब जिनके करम में हूँ हमारे पुझ महराज जी मंच पर विराजमान है अरे वावाई से नीचे भी कभी लोग बैठे हुए हम तो सोच रहे हमी लोग कभी है तो एक बार अपने लिए जोड़दार आप सभी लोग तालिया बजा लीजिए बहुत अदबुत सुनाएं आपने कारिक्रम को जीवंतिता प्रदान किये निश्चित रूप से आई अविये जिनका करम है महा कभी डादा स्री प्रकाश पटेरिया जी अविस करम में है हम लोग कारिक्रम का सिखर कलस रखने जा रहे हैं महराज जी विसेश द्यान चाहता हूँ आपका आप बागेश्वत धाम के पीठा धीश्वर हैं लेकिन ये साहित जगत इस बात से गौरवानवित है कि हमारे काभ जगत के पीठा धीश्वर काभ चक्रवर्ती महा कभी डादा स्री प्रकाश पटेरिया जी की यहाँ पर उपस्तिती हुआ करती है मिश्चित रूप से अभी है उनके इस किरम में है साहित के एक ऐसे बटवरक्ष जिनकी चाओं तले हम जैसे तमाम छोटे छोटे पौदे अंकुरित हो रहे हैं साहित के वो चानक जिन्होंने तमाम अपने छोटे छोटे चंद्रगुपतों को तैयार करने का काम किया है वो निश्चित रूप से अब इस किरम में है वो उनकी अगवानी में खड़ा हुआ हूँ दानियों में दानवीर मेरे देश भारत में दिखते लुटे रे कोई दानी नहीं दिखता पानीदार अपने को मानते हैं सब किंतु उनमें चरितरता का पानी नहीं दिखता अभिमानियों की भीड दिखती है चारों और सच्चा नेक दिल स्वाभिमानी नहीं दिखता सच्चा नेक दिल स्वाभिमानी नहीं दिखता ग्यानियों के नाम पर मिलते हैं मतमंद दद्दू जैसा स्रेष्ट कभी ग्यानी नहीं दिखता एक बात दोनों हाथ उठाकर तालियों की गर्गलार से आमन्तित करें काप्य जगत के पिठा दिश्वर, काप्य चक्रवर्ती, महा कभी, दादा स्री प्रकास पटे रिया जी बागेश्वर धाम सरकार की स्री साधू जी स्री साधू जी अब आप लोग कविता का आनंद लेंगे निश्चित रूप से मैं महाद बहुत कम पड़ूँगा आपने मुझे जवाबदारी दी दी लोगों को भुलाने की, पढ़ने की नहीं लेकिन ये ये सिर जुकता है आपके चरणों में लोग जब बागे सुरधाम पर कुछ कहते हैं लोग कहते हैं जो भीश्म पिता मैं समझते हैं अपने आपको हमारे बागे सुरधाम सरकार के लिए लोग कहते हैं कि ये अरजुन क्या भीश्म पिता मैं का उबध कर पाएगा मैं कहता हूँ भ्रमों के गाउं में भ्रमों के गाउं में कोई भी भ्रम को धार सकता है कोई भ्रमों के गाउं में कोई भी भ्रम को धार सकता है कोई रण जीत सकता है कोई रण जीत सकता है और हमारे अरजुन के सामने जो अपने आपको भीश्म पिता मैं समझते हैं पिता मैं भीश्म के जैसा जो खुज को मानते सुन लें भीश में को पार सक्या रण में सिखंडी मार सक्ता बागे सुर्ध हम सरकार बागे सुर्ध हम सरकार के संकेत पाकर उनके ये पागल मर मिटने को तयार बैठें आप इसारा तो करें लोग मुझसे कहते हैं कि हम जीतेंगे कैसे ये चक्र भी उतोड़ेंगे कैसे अन्ते मुट तक पढ़ता हूँ स्वागत तब मैं कहता हूँ किसी भी मोड पर मैं रथ तुम्हारा मोड सकता हूँ किसी भी मोड पर किसी भी मोड पर मैं रथ तुम्हारा मोड सकता हूँ भरे उनमाद से सारे घटों को फोड़ सकता हूँ, मुझे अभमन्यू के जैसा अधूरा मत समझ लेना, मैं अर्जन हूँ, तुम्हारा वियू हुपल में तोड़ सकता हूँ, मुझे अभमन्यू के जैसा, अधूरा मत समझ लेना, मैं अर्जन हूँ, मैं अर्जन हूँ, तुम्हारा वियू, पल में तोड़ सकता हूँ, मराजी बस दो मुक्तक मैंने आप से, और पढ़ू, मैं एक घंटा पढ़ूँगा, चलिए, एक छंद पढ़ता हूँ, जसे दिन होगा, जसे दिन होगा महायुधवर्न मादियों से, उस दिन सोच स्वावी मानी जाग जाएगी, जिस दिन होगा माहा युद्धों नमादियों से उस दिन सोच सौभ हिमानी जाग जाएगी जिस दिन कोई डल होजी लूटता दिखेगा उस दिन जहासी वाली रानी जाग जाएगी जिन्दा वाद जिस दिन होगा माहा युद्धों नमादियों से उस दिन सोच सौभ हिमानी जागे जाएगी जिस दिन कोई डल होजी लूटता दिखेगा उस दिन जहांसी वाली रानी जागे जाएगी यह पंक्तिया सुने जिस दिन राना कोई ताना देगा हर्द ये उस दिन मीरा राज रानी जागे जाएगी उस दिन मीरा राज रानी जाग जाएगी और जिस दिन जिस दिन दैस पे घरेंगे संकटों के मेग सेखर शुवास सी जवानी जाग जाएगी सेखर महराज जी आपके आशिरवाद से आपके कुछ एक महा का भी लिखा भारत पर रामा नुच प्रकाशिक भी हुआ उसका इच्छन परटने चाहता हूँ बस आपकी कथा इस देश की सारी प्रथाओं को बदल देगी जिस प्रथा की हम प्रतिच्छा कर रहे हैं जिस सनातन धर्म की हम प्रतिच्छा कर रहे हैं वो सनातन धर्म कहीं गया नहीं सोया है हमें उसे जगाना है जग्या जग्या तो भजा भी एक वार जोड़ार तालिया बागेश्वार धाम सरकार की महरा जी अभी आप जिस दिन प्रियाग राज गए उसके एक दिन पहले मैं प्रियाग राज में था मैं उनके बस शिवर में था चर्चाव हो रही थी महरा जी बस करपा करके ये पंक्तियां सुन लें बस लोग मुझे वहां पूंच रहे थे ये मुराणा मुनी प्रताब सिंग्व वहां भी संचालन कर रहा था और जहां जहां राणा मुनी प्रताब सिंग्व संचालन करता है महरा अधूर कभी सब मिलने होता है लोगों ने मुझे कहा प्रकाश भईया सुबही दब गंगे में नहाओ गेगी तो गंगे तो आपको मेली दिखाई देगी मैं ने कहा हजारों साल भीतेंगे मगर वो खो नहीं सकती हजारों साल भीतेंगे मगर वो खो नहीं सकती हमेशा जागने वाली मेरी माँ सो नहीं सकती हमेशा जागने वाली मेरी माँ सो नहीं सकती तुम्हारा मैला मन चाहे भले मैला कहे उसको जो सबके पाप धोती हो वो मैली हो नहीं जो सबके पाप धोती हो जो सब के पाप्द होती हो वो महली हो नहीं सकती अन्ते मुक्त पढ़ता हूँ मदन मोगन जशोदा माँ आप ब्रन्लावन से आया मेरा सौभाग यह है कि 2022 के मेरा जन्म दिन जब मलुक पीठा दिश्वट ने अपनी मलुक पीठ में मनाया मेरे जीवन का सब से सुखत्षन था 118 कभी थे उस मंचवर सारे कभियों का काब्ड़ पाथ सारे कभियों की विवस्था लाइड माइड तेम मने मलुक पीठा दिश्वजी ने केवल यह कहा कि पठेरे जी आप आजाई सारी विवस्था पीठ करेगा और मलुक पीठे ही सारी विवस्था कि मैं अपनी काब्ड़ खेला पहुंचा था यह मेरा सौखा क्या है तब कहता हूँ कि मदन मोहन ये सोदा मा के च्छैया की जरूरत है मदन मोहन ये सोदा मा के च्छैया की जरूरत है ललन बसुदेव के हल्धर के भाईया की जरूरत है हजारों काल यवनों के मिटाया वंस को जिनने हमारे देश को फिर उस कनहिया की जरूरत है हजारों काल यवनों के मिटाया वंस को जिनने चलिए इस बाणी को ब्राम देता हूँ महराजी को आराम करना है हाँ ये आश्वासन जरूर आपके आज्या लेकर दे रहा हूँ ये कभी सम्मेलन तीन जुलाई को फिर होगा इसी मंच पर गुरू पूर्मय के दिन हम गुरू पूर्मय मनाएंगे और कभी सम्मेलन करेंगे बस आपके चरणों मैं परणाम करके अपनी माणी को ब्राम देता हूँ बहुत बहुत आभारी हूँ बागी सुर धाम का आपका क्या कहूँ कहा आसुओं की ये सौगात होगी इन आखों से दिनरात बरसात होगी मैं हर हाल में मुस्कुराता रहूँगा तो महारी महबत अगर साथ होगी चरागों को आखों में महफूज रखना बड़ी दूर तक राथ ही रात होगी मुसाफिर हो तुम भी मुसाफिर हैं हम भी फिर किसी मोड़ पर मुलाकात होगी बहुत बहुत धन्यवाद आयोध्या का मामरा निपड़ चुका है हम मत्रा में मुलाकात होगी चलो बगे स्वर्धाम प्यारे चलो बगे स्वर्धाम बोलो सीताराम प्यारे बोलो सीताराम चलो बगे स्वरधाम, प्यारे चलो बगे स्वरधाम, बोलो सिता राम, संत सनातन के जिसने किया है अपमान, उसकी तो ऐसी की तैसी कर देंगे राम चलो बगे स्वरधाम प्यारे चलो बगे स्वरधाम बोलो सीताराम बढ़ती मैं मा देख कृष्ण की मचीती हाँ कार खाने चित्त हुए बिरोधी दिया है जंडा गड़ चलो बगे स्वरधाम प्यारे चलो बगे स्वरधाम जोड से बोल ये बगे स्वरधाम की सन्याशी बाबा की सत्गुरु देव महराज की शीताराम शीताराम जैसराम जैसराम